कैश करले में आज हम बात करने वाले हैं लंका प्रीमियर लीग के फर्स्ट T20 मैच के बारे में तो अगर आपने अभी तक कैश करले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कैश करले को फटाफट से कैश करले को सब्सक्राइब कर लीजी और बने रही हमारे साथ सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं तो आपको कहीं नहीं जाना है इस वीडियो के आखिर तक बने रहना है और अगर आपने अभी तक कैश करले को सब्सक्राइब नहीं किया है स्टेडियम की अगर हम बात करें तो महिंदा राजापक्ष इंटरनाशनल स्टेडियम श्री लंका में ये लीग चल रही है और यहाँ पर ये मैच खेला जाएगा तो कहीं न कहीं दोनों ही टीम्स जो है वो बैलेंस है अगर हम इनके रीसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग देखें अब हम आपको इनके जो टीम फॉर्म है उनके बारे में डीटील में बता देते हैं तो यहाँ पर पहला मैच जेके का जीजी से हुआ था जिसमें जे एफ चफ से सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि हम यहाँ पर आपको देते हैं A to Z क्रिकेट के सारे अपडेट्स जो आपको कहीं और नहीं मिलते हैं तो यहाँ पर सेकेंट जो मैच हुआ इसमें भी जफना किंग्स ने 23 रन से जीत हासल की थर्ड मैच में गल्ले ग्लाडियेटर्स ने 64 रन से जीत हासल की थी और उसके बाद 4 मैच की बात करें तो यह भी JK वसेज जीजी का हुआ और इसमें जीजी ने 20 रन से चीत हासल की पाचवे मैच की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर यह पाचवे मैच इसमें भी जफना किंग्स ने अपनी जीत दर्ज की थी 102 रन से यह तो हमने आपको बताए जफना किंग की परफोर्मेंस और यहाँ पर अगर हम गल्ले ग्लाडियेटर्स की परफोर्मेंस देखे तो आप देख सकते हैं 5 में से 2 मैच हा रहे हैं जो पहला मैच हुआ JK का जीजी के साथ इसमें JK 23 रन से यह मैच जीत गई थी और इसी के इसमें आप देख सकते हैं 3 मैच मैं आपको बता रही हूँ 3 मैच जो हुआ इसमें जीजी ने 20 रन से जीत को हासल किया था यह हमने आपको बताए दोनों ही टीम के टीम फॉर्म्स और अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर head to head की तो यहाँ पर अगर हम head to head देखें तो last 10 मैच इसमें से 10 मैच किंग ने जीते हैं और यहाँ पर 3 मैच गले ग्लाडियेटर्स ने जीते हैं इस तरह से इनका head to head रहा है और इसके बाद हम बढ़ते हैं points टेबल में तो points टेबल आप साफ तोर से देख सकते हैं यहाँ पर अभी तक पहली प्रीमियर पहला T20 होने जा रहा ह है तो अभी तक किसी भी टीम को कोई भी points नहीं दिये गए हैं और अब देखते हैं यह वाली जो series है यह किस तरह से चलती है यहाँ पर आपको लगातार हमारे साथ बने रहना है साथ ही आपको हमारे साथ live prediction करने का मौका भी मिलने वाला है तो आपको कही नहीं जाना है सिर् इसमें जफना किंग्स ने 23 रन से जीत को हासिल किया था सेकरण मैच की बात करें तो यह भी JK का हुआ और इसमें गल्राडिेटर थे फॉर रन से जीत हासिल की थेर्ड मैच की तरफ बरते हैं तो थेर्ड मैच में भी जी जी जो है वो 20 रन से जीत कही थी साफतर से आप सकते हैं टीम कंपारिजन की तो यहां पर टीम कंपारिजन आप देख सकते हैं ओवरॉल ओवरॉल जेके ने 10 मैच्च खेले हैं 80% मैच्च में जीत हासिल की है एवरेज स्कूर इनका 10,500 रहा है तो यहां पर उनोंने 10 मैच्च खेले हैं जिसमें से 50% मैच्च जीते हैं अबरेज स्कूर इनका 143 रहा है तो यहां पर बात करते हैं तो यहां पर ऑन वेन्यू जो है वह जो है जीत हासल की है 171 average score रहा है 210 इनका highest रहा है और 124 इनका lowest रहा है वहीं gladiators की बात करें हम तो यहाँ पर gladiators में 10 match खेले हैं 40% match जीते हैं 152 average score है highest score 188 है lowest score 62 है यह तो हुआ team comparison जो हमने आपको बताया और इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर weather reports की तो यह match जो है वो 6 December को खेला जाएगा और यहाँ पे जो temperature है वो रहने वाला है 28.8 degree Celsius partly sunny यहाँ पे temperature होगा और बारिश के 100% chances हैं इस match में और उसके बाद अगर हम humidity की बात करें तो 88% humidity रहेगी तो देखने वाली बात होगी कि यहाँ पे बारिश किस तरह से अपना रोल निभाती है क्योंकि यहाँ पर इस match में 100% chances हैं बारिश के होने के उसके बाद हम Pacers vs Spinner पे आते हैं तो यह जो Pacers को support कर रही है 59% support कर रही है और उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे Spinner की तो Spinner को support करती है 41% और यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं recent matches की तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो recent matches खेले गए हैं यहाँ पर फिनाले लंका प्रीमेर लीग का खेला गया था जिसमें जेके ने जीत दर्ज की थी qualify 2 यहाँ पर खेला गया उसमें भी जेके ने दर्ज की जीत और जो जीजी ने चीत को दर्ज किया था अब हम इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पर आ जाते हैं जो है टॉफ फेंटेसी पिक्स तो आप टॉफ फेंटेसी पिक्स हम आपको स्क्रीन पर साफ तौर से दिखा रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको कौन से प्लेयर्स को चूज करना है तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहां पर विकेट कीपर की तो यहां पर विकेट कीपर आप रहमनुला गुडबास को कर सकते हैं बैटर्स की बात करें तो यहां पर आप टॉम कॉलर को कर सकते हैं आजम खा को कर सकते हैं सुहेब मलिक को कर सकते हैं आल र विखिरम को एज़वल्र पिक कर सकते हैं, विजयकंत को आप एज़वल्र pick कर सकते हैं लक्षन को आप as a bowler pick कर सकते हैं और सचंदू को आप as a bowler pick कर सकते हैं अपने top fantasy picks में ये तो हमने आपको पूरी top fantasy picks बताई कि आपको wicket keepers में कौन ले सकते हैं आप batters कौन से choose कर सकते हैं उसके बाद हमने आपको बताया आप all rounders कौन से रहने वाला है तो सबसे पहले यहां पर जफना किंग्स का स्कॉर्ड देखते हैं तो यहां पर धनंजे, दिनोशन, बिनुरा, असिस्ता फर्नैंडो, अविश्का फर्नैंडो, जेम्स फुलर, प्रवीन, टॉम कोहलर, लक्षन, दिलशान, जिमी नीशम, निपून, तिसरा, रह्मन उल्ला गुर्बाज, यहां पर रहने वाले हैं, अशान रहने वाले हैं, यहां पर सदीरा, यहां पर एज़ा बैटर टीम में रह सकते हैं, सोहेब मलिक, आल राउंडर की भूमिका निभाएंगे, महीश्ट इक्षना, यहां पर एज़ा बोलर रहेंगे, तीशम रह सकते हैं, ऐज़ा बोलर यहां पर, विजयकंत हैं यहां पर जो की बोलर है, फिर उसके बाद वकार बोलर है, हमारे दुनित बोलर है, हमारे स्कॉर्ड में शामिल है, जो एवन लुइस यहां पर हमारे साथ है, तृष्टन और शेहनवाज और हार्दोस, इस तरीके का जो ज नुवानेडू, लक्षन गैमेज, इफ्तिकार एहमद, इमाद वसी, तरिंडू, निपून मालिंगा, कुसुल मैंडेस, मुहम्मद हसनेन, यहां पर स्कॉर्ड रहने वाला है, कुशल पीरा यहां पर, पेररा यहां पर शामिल है, लक्षन, शर्फराज, मुविन, पुलिन नुवान, निमेश, मुहमद, हफीज, यहां पर स्कॉर्ड में शामिल है, तो यह तो हमने आपको दोनों ही टीम के स्कॉर्ड बता दिये हैं, और अब हम बात कर लेते हैं, हर प्लेयर की डीटेल इन्फॉर्मेशन पर, तो सबसे पहले यहां पर धननजय की बात कर लेते हैं धननजय का आप रीसेंट फॉर्म देख सकते हैं, यह एक ओल राउंडर हैं, 11-5, 16-16, 11-9, 42-66 रन्स, 3 बोल्स में एक भी रन नहीं, इस तरह से इनका रीसेंट फॉर्म रहा है, और उसके बाद हम नेक्स्ट प्लेयर की बात कर लेते हैं, तो यहां पे दिनोशान की अगर ह अगर हम बात करें, यह एक ओल राउंडर हैं, और यह एक नए खिलाडी हैं, तो देखना होगा इनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है, और उसके बाद हम नेक्स्ट प्लेयर की बात कर लेते हैं, फर्नांडो यहां पे, तो यहां पे उनके अगर हम मैचस देखें, तो तीन रन आम फास्ट मीडियम बोलर हैं, और इनका आम देख सकते हैं, 64 पर वन विकेट, 28 पर एक विकेट नहीं, 34 पर वन विकेट, 51 पर एक विकेट, 31 पर टू विकेट, 25 पर टू विकेट, इस तरह से इनका रिसेंट फॉर्म रहा है, और उसके बाद असिथा की बात कर लेते हैं, सिता की हमने अभी आपकी बात की और अब हम बात कर लेते हैं, अविश्का की, तो यहाँ पर अविश्का जो रिसेंट फॉर्म है, इनका 6 पर 5 रन, 3 बोल में 6 रन, 41 में 63 रन, 64 में 100 रन, 2 बोल में 6 रन, इनका रिसेंट फॉर्म रहा है, जेम्स फुलर की बात करें, तो हम यहाँ पर जेम्स फुलर ने 2 बोल में 2 रन, 7 बोल में 16 रन, 12 बोल में 14 रन, 16 बोल में 36 रन इस तरह से इनका recent form रहा है जेम्स फुलर के बाद प्रवीन की बात कर लेते हैं तो प्रवीन का जो recent form रहा है वो आप देख सकते हैं यह एक left arm orthodox spin bowler है और इनका अगर हम recent form देखें तो इन्होंने 34 पर 2 wickets, 44 पर 1 wicket नहीं, 13 पर 3 wickets, 16 पर 2 wickets, 43 पर 1 wicket इन्होंने लिया है प्रवीन के बाद हम next player पर बढ़ते हैं तो यहाँ पर tom caller की बात कर लेते हैं tom caller right hand batsman है और इनका अगर हम recent form देखें तो इन्होंने 7 पर 11 रन, 11 पर 14 रन, 9 पर 6 रन, 26 पर 41 रन इन्होंने बनाई है सुमिंदा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सुमिंदा का आप recent form देख सकते हैं चार बॉल में 5 रन, 8 बॉल में 5 रन, 14 बॉल में 10 रन इन्होंने बनाई हैं लक्षन के बाद हम बात कर लेते हैं दिल्शन की तो यहाँ पर दिल्शन का आप recent form देख सकते हैं यह एक left arm fast medium bowler है इनका recent form आप देख सकते हैं 24 पर एक भी विकेट नहीं, 25 पर एक भी विकेट नहीं, 24 पर तीन विकेट इस तरह से इनका recent form रहा है दिल्शन के बाद जिम्मी नीशम की बात कर लेते हैं जिम्मी नीशम जो है वो एक काफी अच्छे New Zealand के player है जिम्मी नीशम जो है वो एक all rounder है तीन पर एक भी रन नहीं, तीन पर एक भी रन नहीं, 12 पर 16 रन एक भी रन नहीं तीन में 6 रन इन्होंने बनाए हैं जिम्मी नीशम के बाद निपुन की बात करते हैं तो निपुन जो है वो एक left hand batch man है और इनका अगर हम recent form देखें तो यहाँ पर 10 पर 8 पर 10 रन इन्होंने बनाए हैं 16 पर 13 रन, 6 पर 7 रन, 14 पर 14 रन, 4 बोलों में 4 रन इस थरह से इनका recent form रहा है निपुन के बाद हम next player की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर तिसरा की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर इनका recent form जो रहा है एक पर एक भी रन नहीं, 11 पर 11 बोल में 19 रन, 6 बोल में 11 रन, 5 बोल में 5 रन इन्होंने बनाए हैं और अब हम next player रह्मन उल्ला गुर्बास के बार में बात कर लेते हैं और यहाँ पर इनका recent form जो है वो 6 पर 12 रन, 3 बोल में 2 रन, 12 बोल में 5 रन, 73 बोल में 68 रन्स इस तरह से इनका recent form रहा है उसके बाद अब हमारे next player जो है वो है अशान, अशान की अगर हम बात करें तो यहाँ पर left and batsman है ज़्यादा matches इन्होंने recent form इन्होंने खेले नहीं है अभी ज़्यादा नहीं है तो 9 पर 3 रन्स, 23 बोल में 24 रन्स, 9 बोल में 16 रन्स इन्होंने बनाए हैं उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं सदीरा की तो यहाँ पर विकेट कीपर batsman है यह 6 बोल में 10 रन, 38 बोल में 40 रन्स, 9 बोल में 9 रन, 11 बोल में 1 रन्स इन्होंने सिर्फ बनाया है और बढ़ते हैं next player की तरफ सोहेब के बारे में बात कर लेते हैं सोहेब मलिक का recent form 10 बोल मे 62 रन्स इन्होंने बनाए हैं 8 बोल में 8 रन, 6 बोल में 6 रन इस तरह से इनका recent form रहा है सोहेब मलिक के बाद महीश तिक्षना की बात कर लेते हैं यह काफी अच्छे player है अफगानिस्तान के और यहाँ पर इनकी अगर हम recent form देखें तो इन्होंने 2 रन देकर एक भी विकेट नहीं लिया है 25 पर एक भी विकेट नहीं 12 पर तीन विकेट 11 में एक विकेट इन होने लिया है महीश के बाद हम बात कर लेते हैं तीशान की तो यहाँ पर तीशान का recent form अभी तक यह नए प्लेयर है तो इनका कोई भी recent form नहीं है और उसके बाद विजयक अंत की बारे में ब बात करते हैं तो यहाँ पर यह एक left arm China man bowler है और यहाँ पर इनका अगर हम recent form देखें तो आप देख सकते हैं 26 पर एक भी विकेट नहीं 7 पर एक विकेट 16 पर तीन विकेट 38 पर एक भी विकेट नहीं 40 पर एक विकेट इन्होंने लिया है यह इनका recent form है और हम बढ़ते हैं next player की तरफ इवन लुइस के बारे में बात करेंगे इवन लुइस जो है वो एक left hand batsman है और अगर हम इनका recent form देखें तो दो पर एक run 15 बोलों में 38 रन 2 बोल्स में 4 रन 9 बोल्स में 14 रन 22 बोल्स में 58 रन्स इन्होंने बनाए हैं इवन लुइस के बाद बढ़ते हैं next player की ही मिलती है सिर्फ और सिर्फ आपको cash कर ले पर मिलती है साथ ही यहां पर आपको live matches में live prediction करने का मौका दिया जाता है जिसमें आपको बताना होता है कि 6 over 10 over 15 over 20 over में betting करने वाली team कितने रन्स बनाएगी साथ ही साथ आपको बहुत सारी चीज़े cash कर ले पर मिलती हैं जैसे क अब हम बढ़ते हैं यहां पर gladiators के squad की तरफ और यहां पर अब हम आपको बताने वाले हैं हर player के बारे में recent form तो सबसे पहले हमारे अनवर अली अनवर अली का अगर हम recent form देखें तो यह right arm fast medium bowler है और इनका recent form आप देख सकते हैं 20 पर एक विकेट नहीं 37 पर एक विकेट न नहीं लिया है next player next player जो है वो हमारे सम्मू सम्मू का अगर हम recent form देखें तो इनका recent form सिर्फ 5 पर एक भी विकेट नहीं लिया है और next player आजम खान के बारे में विकेट कीपर बैट्समैन है 18 पर 16 रन 9 पर 12 रन 6 पर 3 रन इन्होंने बनाए हैं इस तरह से इनका recent form रहा है आजम के बाद बढ़ते हैं हमारे next player की तरफ तो यहां पर जो next player है सचंदू सचंदू के अगर हम बात करें यह एक right arm lag spinner है बॉलर है और यहां पर अगर हम इनका recent form देखें तो 17 पर 1 विकेट 34 पर 1 विकेट 16 पर 1 विकेट 20 पर 1 विकेट नहीं इस तरह से इनका recent form रहा है सचंदू के बाद बढ़ते हैं नुवन प्रदीप पर तो यहां पर प्रदीप का आप recent form screen पर देख सकते हैं यह right arm fast medium बोलर है 74 पर 2 विकेट 54 पर 2 विकेट 30 पर 1 विकेट नहीं 23 पर 2 विकेट इस तरह से इनका recent form रहा है और उसके बाद नुवांडू फरनेंडो की बात कर लेते हैं तो यहां पर right hand batman है यह और साथ ही आप इनका recent form देख सकते हैं तीन बोल में दो रन, दो बोल में एक रन, तीन बोल में एक भी रन नहीं साथ बोल में दो रन, 25 बोलों में 23 रन इन्होंने बनाए हैं next player की तरफ बढ़ते हैं लक्षन गैमेज के बारे में बात करते हैं इनका recent form आप देख सकते हैं 18 पर एक भी विकेट इन्होंने नहीं लिया है इफ्तिकार एहमद, इफ्तिकार एहमद all rounder है आप इनका recent form देख सकते हैं इमाद वसीम के बारे में थरिंडू कोशल के बारे में बात करते हैं थरिंडू कोशल लाइफ टाम राइट आम ओफ ब्रेक बॉलर है और इनका recent form देखें तो 32 पर एक भी विकेट नहीं 18 पर एक भी विकेट नहीं, 16 पर एक भी विकेट नहीं, 12 पर एक भी विकेट नहीं, 22 पर एक विकेट इस तरह से इनका recent form रहा है नेक्स्ट प्लेयर कोशल के बाद यहां पर आते हैं मलिंगा, मलिंगा के बारे में बात करेंगे तो इन्होंने अभी तक कोई भी माच नहीं खेला है नई प्लेयर है यह, कुशल मैंडिस के बारे में बात कर लेते हैं विकेट कीपर बैट्समैन है, इनकर recent form आप देख सकते हैं 61 पर 67 रंस, 8 बॉल में 2 रंस, 5 बॉल में 1 रं, 14 बॉलों में 18 रंग, 27 पर 25 रं कुसल मेंडिस के बाद बात कर लेते हैं मुहमद हसनान मुहमद हसनान के बार में बात करें राइट आम फास्ट मीडियम बोलर है और यहाँ पर 14 रन में 2 विकेट लिये हैं 23 रन देके एक भी विकेट नहीं और 12 रन देके 2 विकेट मुहमद हसनेन के बाद बात करेंगे यहाँ पर कुशल की तो यहाँ पर कुशल का आप देख सकते हैं विकेट कीपर बैट्समेन है 6 बोल में 3 रन 38 बोल में 58 रन 4 बोल में 2 रन इन्होंने बनाया है बढ़ते हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ तो लक्षन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर लक्षन जो है वो एक लेफ्ट आम चाइना मैन बोलर है और इनका अगर हम रिसेंट फॉर्म देखें तो 14 पर 2 विकेट 25 पर 1 विकेट 26 पर 1 विकेट 14 पर 2 विकेट 29 पर 1 विकेट इन्होंने नहीं लिया है एलक्षन के बाद नेक्स्ट प्लेयर पर हम जाएंगे और वो है सरफराज एहमद सरफराज एहमद जो है विकेट कीपर बैट्स मैन है और यहाँ पर अगर हम इनका रिसेंट फॉर्म देखें तो 131 बोल्स में 102 रन इन्होंने बनाए हैं 31 में 15 रन इन्होंने बनाए हैं नेक्स्ट प्लेयर जो है वो हमारे मूविन मूविन के बारे में बात करें तो यहाँ पर रिसेंट फॉर्म इनका ओल राउंडर है चार पर चार रन तीम पर एक भी रन नहीं 24 पर 32 रन इन्होंने बनाए हैं 9-1 की बात कर लेते हैं 9-1 की अगर हम यहाँ पर स्टाट्स देखे तो यहाँ पर रिसेंट फॉर्म जो रहा है वो 34 पर एक भी विकेट नहीं 32 पर एक विकेट 26 पर एक विकेट इस तरह से इनका रिसेंट फॉर्म रहा है निमेश के बारे में बात करेंगे ओल राउंडर है 3 बोल्स में 1 रन, 8 बोल्स में 12 रन इन्होंने बनाए है निमेश के बाद बढ़ते हैं नेक्स प्लेयर की तरफ मोहमद हफीज के बारे में बात करेंगे मोहमद हफीज जो है वो एक आल राउंडर है और यहाँ पर इनका रिसेंट फॉर्म देखें तो 46 बोल्स में 69 रन, 28 ब टीम के टीम फॉर्म्स बताए हैं सब कुछ आपको कैश कर ले पर मिलता है और बिल्कुल इस मैच में हमारे साथ लाइफ जुरना बिल्कुल भी मत भूलिएगा साथ ही लाइफ प्रिडिक्शन का मौका जो आपको मिल रहा है वो भी बिल्कुल मत जाने दीजिएगा और बि अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कैश कर ले को फटाफट से कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रही हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक क्यूंकि ये जो फर्स्ट में टी-20 होने जा रहा है इस वीडियो मे हम आपको इस मैच के बारे में हर डीटेल आपको देने वाले हैं चाहें वो head to head हो या फिर pitch report हो, recent form हो players के सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं तो आपको कहीं नहीं जाना है, इस वीडियो के आखिर तक बने रहना है और अगर आपने अभी तक कैश करले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल भी देरी मत कीजिए, कैश करले को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर यह जो मैच है, यह होने वाला है जफना किंग्स वर्सेज गले ग्लाडियेटर्स के बीच में और यह मैच 6 दिसंबर 3 बजे खेला जाएगा स्टेडियम की अगर हम बात करें तो महिंदा राजापक्ष इंटरनाशनल स्टेडियम श्री लंका में यह लीग चल रही है और यहाँ पर यह मैच खेला जाएगा अगर हम दोनों ही टीम के रीसिंट फॉर्म्स को देखे तो यहाँ पर जफना किंग्स ने पाँच मैच जीते हैं दो मैच हारे हैं और अगर हम यहाँ पर गल्लाडियेटर्स की बात करें तो पाँच में से तीन मैच जीते हैं दो मैच हारे हैं कहीं न कहीं दोनों ही टीम्स जो है वो बैलेंस है अगर हम इनके रीसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग देखें अब हम आपको इनके जो टीम फॉर्म है उनके बारे में डीटेल में बता देते हैं तो यहां पर पहला मैच जेके का जीजी से हुआ था जिसमें जे एफ चफना कि जो है वो 23 रन से जीते थे सेकेंड मैच की अगर हम बात कर लेते हैं यहां पर और अगर मैं आपको बता दू अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल भी देरी मत कीजे कैश कर ले को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजे क्यूंकि हम यहां पर आपको देते हैं A2Z क्रिकेट के सारे अपडेट्स जो आपको कहीं और नहीं मिलते हैं तो यहां पर सेकेंड जो मैच हुआ इसमें भी जफना किंग्स ने 23 रन से जीत हासल की थर्ड मैच में गल्ले ग्लाडियेटर्स ने 64 रन से जीत हासल की थी और उसके बाद इसमें भी जफना किंग्स ने अपनी जीत दर्ज की थी 102 रन से यह तो हमने आपको बताए जफना किंग की परफोर्मेंस और यहां पर अगर हम गल्ले ग्लाडियेटर्स की परफोर्मेंस देखे तो आप देख सकते हैं 5 में से 2 मैच हा रहे हैं जो पहला मैच हुआ जेके का रन से जीता था 3 मैच की तरफ बढ़ते हैं तो यहां पर यह जो मैच था इसमें आप देख सकते हैं 3 मैच मैं आपको बता रही हूं 3 मैच जो हुआ इसमें जीजी ने 20 रन से जीत को हासल किया था यह हमने आपको बताए दोनों ही टीम के टीम फॉर्म्स और अब हम बात कर दीजे लिजए लते हैं यहां पर head to head की तो यहां पर अगर हम head to head देखें तो last 10 मैचज्म Engineering दैनों 10 मैच में जीते हैं और 3 मैच गले सकते हैं इस से इनका head to head रहा है और इसके बाद हम ऑठते हैं pointsved tym तो points stable आप साफ तोर से देख सकते हैं यहाँ पर अभी तक पहली प्रीमियर पहला T20 होने जा रहा है तो अभी तक किसी भी टीम को कोई भी points नहीं दिये गए हैं और अब देखते हैं यह वाली जो series है यह किस तरह से चलती है यहाँ पर आपको लगातार हमारे साथ बने रहना ह साथ ही आपको हमारे साथ live prediction करने का मौका भी मिलने वाला है तो आपको कहीं नहीं जाना है सिर्फ cash कर लेके साथ जुड़े रहना है बने रहना है और अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर head to head की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर GG का हुआ था जेके के साथ जिसमें जफना Kings ने 23 रन से जीत को हासिल किया था सेकंड मैच की बात करें तो यह भी जेके का हुआ और इसमें गल्ले ग्लाडियेटर्स ने 64 रन से जीत हासिल की थर्ड मैच की तरफ बढ़ते हैं तो थर्ड मैच में भी GG जो है वो 20 रन से जीत कई थी साफ तोर से आप देख सकते हैं यहा यहां पर टीम कंपैरिजन आप देख सकते हैं ओवरॉल ओवरॉल जेके ने 10 मैच केले हैं 80% मैच में जीत हासिल की है एवरेज स्कूर इनका देड सो रहा है हाई स्कूर इनका 210 रहा है और लोग स्कूर रहा है 71 वहीं अगर हम ग्लेडियेटर्स की बात करें तो यहां पर उ ओवरॉल हम बात करते हैं ओन वेन्यू की तो यहां पर ओन वेन्यू जो है वो किंग की अगर हम बात करें तो 10 मैच इस खेले हैं जिसमें से 60% जीत हासिल की है 171 एवरेज स्कूर रहा है 210 इनका हाइस रहा है और 124 इनका लोग स्कूर रहा है वहीं ग्लेडियेटर्स की बात बताया और इसके बाद बात कर लेते हैं यहां पर वेदर रिपोर्ट की तो यह माज जो है वो 6 दिसंबर को खेला जाएगा और यहां पर जो टेंपरेचर है वो रहने वाला है 28.8 डिग्री सेल्शियस पार्ली सनी यहां पर टेंपरेचर होगा और बारिश के 100% चांसे हैं और उसके बाद अगर हम यूमिडिटी की बात करें तो 88% यूमिडिटी रहेगी तो देखने वाली बात होगी कि यहां पर बारिश किस तरह से अपना रोल निभाती है क्योंकि यहां पर इस मैच में 100% चांसे हैं बारिश के होने के उसके बाद हम पेसर्स वरसे स्पिनर्स पर आते हैं तो यह जो पेसर्स को सपोर्ट कर रही है 59% सपोर्ट कर रही है और उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर स्पिनर्स की तो स्पिनर्स को सपोर्ट करती है 41% और यहां पर अब बात कर लेते हैं recent matches की तो आप देख सकते हैं यहां पर जो recent matches खेले गए हैं यहां यहाँ पर फिनाले लंका प्रीमेर लीग कर एक जब गया था जिसमें जीत दर्ज की थी, क्वालिफायर 2 यहाँ पर खेला गया, जो थर्ड क्वालिफाइर खेला गया, इसमें जीजी ने जीत को दर्ज किया था, अब हम इस वीडियो के सबसे इंक्वांत पार्ट पर आँजा विकेट कीपर की तो यहाँ पे विकेट कीपर आप रहमनुला गुडबास को कर सकते हैं बैटर्स की बात करें तो यहाँ पे आप टॉम कॉलर को कर सकते हैं आजम खा को कर सकते हैं सुहेब मलिक को कर सकते हैं आल राउंडर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप जेम्स फुल draw refreshed सकते हैं लक्षन शिर्ट को कर सकते हैं तो घाल राउंड पीक्र सकते हैं उसके बा Hawk ऑल रांडर कौन장 कर सकते हैं पेस स्वर्व mira pessoas अपने आर्ज नजर डाल लेते हैं यहां पर टीम के स्कॉड परडो टीम का स्कॉड है वह पता देती हूं कि किस तरह से रहने वाला है तो सबसे पहले यहां पर जफना किंग्स का स्कॉर्ड देखते हैं तो यहां पर धनंजे दिनोशन बिनुरा असिस्ता फर्नैंडो अविश्का फर्नैंडो जेम्स फुलर प्रवीन टॉम कोहलर लक्षन दिल्शान जिमी नीशम निपू तीफून तिसरा रहमन उल्लक गुर्बाज रहमन उल्ला गुर्बाज यहां पर रहने वाले हैं अशान रहने वाले हैं यहां पर सदीरा यहां पर एज़ा बैटर टीम में रह सकते हैं सोहेब मलिक औल राउंडर की भूमिका निभाएंगे महीश तिक्षना यहाँ पर एज़ा बोलर रहेंगे तीशम रह सकते हैं एज़ा बोलर यहाँ पर विजय कंथ है यहाँ पर जो की बोलर है फिर उसके बाद वकार बोलर है हमारे दुनित बोलर है हमारे squad में शामिल है जो एवन लुइस यहाँ पर हमारे साथ है तृष्टन और शेहनवाज और हार्दोस इस तरीके का जो जेखे का squad है वो रहने वाला है और अब हम बात कर लेते हैं लेडियेटर्स के squad की तो यहाँ पर अनवर अली समु आशन आजम खां सचिंदू नुवन प्रदीप नुवानेडू लक्षन गैमेच इफ्तिकार एहमद इमाद वसी तरिंडू निपून मालिंगा कुसुल मैंडेस मुहमद हसनें यहाँ पर squad रहने वाला है कुशल पीरा यह यहाँ पर squad में शामिल है लक्षन, शर्फराज, मुवन, पुलिनना, नुवान, निमेश, मुहमद, हफीज यहाँ पर squad में शामिल है तो यह तो हमने आपको दोनों ही team के squad बता दिये हैं और अब हम बात कर लेते हैं हर player की detail information पर तो सबसे पहले यहाँ पर धननजय की बात क सकते हैं यह एक all-rounder है 11-5, 16-16, 11-9, 42-66 runs, 3 balls में एक भी run नहीं इस तरह से इनका recent form रहा है और उसके बाद हम next player की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे दिनोशान की अगर हम बात करें यह एक all-rounder है और यह एक नए खिलाडी है तो देखना होगा इनका performance कैसा रहता है और उसके बाद हम next player की बात कर लेते हैं Fernando यहाँ पे तो यहाँ पे उनके अगर हम matches देखें तो तीन run इनोंने बनाए हैं दो winning में 42.86 के strike rate से यह खेलते हैं second player की यहाँ पर बात कर लेते हैं next player है हमारे असिता, असिता की अगर हम बात करें तो यह एक right arm fast medium bowler है और इनका आम देख सकत 64 पर 1 wicket, 28 पर एक भी wicket नहीं, 34 पर 1 wicket, 51 पर एक wicket, 31 पर 2 wickets, 25 पर 2 wickets इस तरह से इनका recent form रहा है और उसके बाद असिता की बात कर लेते हैं, असिता की हमने अभी आपकी बात की और अब हम बात कर लेते हैं अविश्का की, तो यहाँ पर अविश्का जो recent form है यह इनका 6 ιश्का की, 35 पर 5 run, 3 bowl में 6 run, 41 में 63 run, 64 में 100 run, 2 bowl में 6 run, इनका recent form रहा है, James Fuller की बात करें, तो हम यहाँ पर James Fuller ने 2 bowl में 2 run, 7 bowl में 16 run, 12 bowl में 14 run, 16 bowl में 36 run, इस तरह से इनका recent form रहा है James Fuller के बाद प्रवीन की बात कर लेते हैं तो प्रवीन का जो recent form रहा है वो आप देख सकते हैं ये एक left arm orthodox spin bowler है और इनका अगर हम recent form देखें तो इन्होंने 34 पर 2 wickets 44 पर एक भी wicket नहीं 13 पर 3 wickets, 16 पर 2 wickets 43 पर 1 wicket इन्होंने लिया है प्रवीन के बाद हम next player पर बढ़ते हैं तो यहाँ पर Tom caller की बात कर लेते हैं Tom caller right hand batsman है और इनका अगर हम recent form देखें तो इन्होंने 7 पर 11 run 11 पर 14 run, 9 पर 6 run 26 पर 41 runs इन्होंने बनाई हैं सुमिन्दा की अगर हम बात करें दिल्शन की तो यहाँ पर दिल्शन का आप recent form देख सकते हैं यह एक left arm fast medium bowler है इनका recent form आप देख सकते हैं 25 पर एक भी wicket नहीं 24 पर एक भी wicket नहीं 35 पर एक भी wicket नहीं 24 पर 3 wicket इस तरह से इनका recent form रहा है दिल्शन के बाद जिम्मी नीशम की बात कर लेते हैं जिम्मी नीशम जो है वो एक काफी अच्छे न्यूजिलेंड के प्लेयर है जिम्मी नीशम जो है वो एक all rounder है तीन पर एक भी रन नहीं तीन पर एक भी रन नहीं 12 पर 16 रन एक भी रन नहीं तीन में 6 रन इन्होंने बनाए हैं जिमी नीशम के बाद निपुन की बात करते हैं तो निपुन जो है वो एक left hand batch man है और इनका अगर हम recent form देखें तो यहाँ पे 10 पे 8 पे 10 रन इन्होंने बनाए है 16 पर 13 रन 6 पे 7 रन 14 पर 14 रन 4 बोलों में 4 रन इस थरह से इनका recent form रहा है निपुन के बाद हम next player की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पे तिसरा की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर इनका recent form जो रहा है एक पर एक भी रन नहीं 11 पर 11 बोल में 19 रन 6 बोल में 11 रन 5 बोल में 5 रन इन्होंने बनाए हैं और अब हम next player रह्मन उल्ला गुर्बास के बार में बात कर लेते हैं और यहाँ पर इनका recent form जो है वो 6 पर 12 रन 3 बोल में 2 रन 12 बोल में 5 रन 73 बोल्स में 68 रन इस तरह से इनका recent form रहा है उसके बाद अब हमारे next player जो है वो है अशान अशान की अगर हम बात करें तो यहाँ पर left hand batsman है ज्यादा matches इन्होंने recent form इन्होंने खेले नहीं है अभी ज्यादा नहीं है तो 9 पर 3 रन 23 बोल्स में 24 रन 9 बोल्स में 16 रन इन्होंने बनाए हैं उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं सदीरा की तो यहाँ पर विकेट कीपर batsman है यह 6 बोल्स में 10 रन 38 बोल्स में 40 रन 9 बोल्स में 9 रन 11 बोल्स में 1 रन इन्होंने सिर्फ बनाया है और बढ़ते हैं next player की तरफ सोहेब के बारे में बात कर लेते हैं सोहेब मलिक का recent form 10 बोल्स में 9 रन 39 बोल्स में 62 रन इन्होंने बनाए हैं 8 बोल्स में 8 रन 6 बोल्स में 6 रन इस तरह से इनका recent form रहा है सोहेब मलिक के बाद महीश तिक्षना की बात कर लेते हैं काफी अच्छे player है अफगानिस्तान के और यहां पर इनकी अगर हम recent form देखे तो इन्होंने 2 रन देकर एक भी विकेट नहीं लिया है 25 पर एक भी विकेट नहीं 12 पर 3 विकेट 11 में एक विकेट इन्होंने लिया है महीश के बाद अब हम बात कर लेते हैं तीशान की तो यहां पर तीशान का recent form अभी तक यह नए प्लेयर है तो इनका कोई भी recent form नहीं है और उसके बाद विजेक अंथ की बारे में बात करते हैं recent form आप देख सकते हैं इस पर 21 पर 2 विकेट 32 पर 3 विकेट 18 पर एक भी विकेट नहीं पांच पर एक भी विकेट नहीं है नेक्स्ट प्लेयर वकार के बारे में बात करते हैं तो यहां पर यह एक left arm चाइना मैंक बोलर हैं और यहां पर इनका अगर हम recent form देखें तो आप देख सकते हैं 16 पर एक भी विकेट नहीं, 7 पर एक विकेट, 16 पर 3 विकेट, 38 पर एक भी विकेट नहीं, 40 पर एक विकेट इन्होंने लिया है यह इनका recent form है और हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ इवन लुइस के बारे में बात करेंगे इवन लुइस जो है वो एक left hand batsman है और अगर हम इनका recent form देखें तो 2 पर 1 run, 15 बोलों में 38 रन, 2 बोल्स में 4 रन, 9 बोल्स में 14 रन, 22 बोल्स में 58 रन्स इन्होंने बनाए हैं इवन लुइस के बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ तो यहाँ पर त्रिस्टन जो है इनका हम स्टब्स के बारे में बात करते हैं स्टब्स जो है वो एक विकेट कीपर बेट्समैन है 70 पर 63 रन, 85 बोल्स में 81 रन, 18 बोल्स में 18 रन, 6 बोल्स में 6 रन इन्होंने बनाए है नेक्स्ट प्लेयर जो हैं हमारे हार्डस हार्डस के अगर हम बात करें तो यहाँ पर इन्हों इनका recent form आप देख सकते हैं 42 पे 1 wicket इन्होंने लिया है 26 पर 1 wicket नहीं 13 पर 1 wicket 24 पर 1 wicket नहीं 35 पर 2 wicket इस तरह से इनका recent form रहा है हर player की हम आपको recent form बता रहे हैं जो आपको कहीं और नहीं मिलती है सिर्फ और सिर्फ आपको cash कर ले पर मिलती है साथ ही यहाँ पर आपको live matches में live prediction करने का मौका दिया जाता है जिसमें आपको बताना होता है कि 6 over 10 over 15 over 20 over में betting करने वाली team कितने runs बनाएगी साथ ही साथ आपको बहुत सारी चीज़े cash कर ले पर मिलती है जैसे कि toss prediction, pitch report और भी बहुत सारी चीज़े तो अगर आपने अभी तरग cash कर ले को subscribe नहीं किया है तो बिल्कुल भी देरी मत कीजिए cash कर ले को subscribe कर लीजिए अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर gladiators के squad की तरफ और यहाँ पर अब हम आपको बताने वाले हैं हर player के बारे में recent form तो सबसे पहले हमारे अनवर अली अनवर अली का अगर हम recent form देखें तो यह right arm fast medium bowler है और इनका recent form आप देख सकते हैं 20 पर एक विकेट नहीं, 37 पर एक विकेट नहीं, 33 पर एक विकेट 32 पर 1 विकेट, 30 पर 1 विकेट इन्होंने लिया है नेक्स्ट प्लेयर, नेक्स्ट प्लेयर जो है वो हमारे सम्मू, सम्मू का अगर हम recent form देखें तो इनका recent form सिर्फ 5 पर एक विकेट नहीं लिया है और नेक्स्ट प्लेयर आजम खान, आजम खान के बारे में विकेट कीपर बैट्समैन है 18-8 पर 16 रन, 9 पर 12 रन, 6 पर 3 रन इन्होंने बनाए है इस तरह से इनका recent form रहा है आजम खा के बाद बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट प्लेयर की तरफ तो यहाँ पर जो नेक्स्ट प्लेयर है सचंदू सचंदू की अगर हम बात करें यह एक right arm leg spinner है, बॉलर है और यहाँ पर अगर हम इनका recent form देखें तो 17 पर 1 wicket, 34 पर 1 wicket, 16 पर 1 wicket, 20 पर 1 wicket नहीं इस तरह से इनका recent form रहा है सचंदू के बाद बढ़ते हैं 9 प्रदीप पर, तो यहाँ पर प्रदीप का आप recent form स्क्रीन पर देख सकते हैं यह right arm fast medium बोलर है 74 पर 2 wickets, 54 पर 2 wickets, 30 पर 1 wicket नहीं, 23 पर 2 wickets इस तरह से इनका recent form रहा है और उसके बाद नुवांडू फर्नेंडो की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर right hand batsman है यह और साथ ही आप इनका recent form देख सकते हैं 3 बोल में 2 run, 2 बोल में 1 run, 3 बोल में 1 बी run नहीं 7 बोल में 2 run, 25 बोलो में 23 run इन्होंने बनाए हैं next player की तरफ बढ़ते हैं लक्षन गैमेज के बारे में बात करते हैं इनका recent form आप देख सकते हैं 18 पर 1 भी wicket इन्होंने नहीं लिया है इफ्तिकार एहमद, इफ्तिकार एहमद all rounder है आप इनका recent form देख सकते हैं 4 पर 2 run, 21 में 54 runs 30 बोल्स में 83 runs, 3 बोल्स में 3 runs 20 बोल्स में 49 runs इस तरह से इन्होंने बनाए हैं इमदाद वसीम के बारे में बात कर लेते हैं इमदाद वसीम का आप recent form देख सकते हैं और इनका अगर हम recent form देखें तो 9 पे 14 run, 9 पे 21 run, 9 बोलों में 17 रन, 15 बोलों में 41 runs इन्होंने बनाए हैं इमदाद वसीम के बारे में थरिंडू कोशल के बारे में बात करते हैं थरिंडू कोशल लाइफ टाम, राइट आम ओफ ब्रेक बॉलर हैं और इनका recent form देखें तो 32 पर एक भी विकेट नहीं, 18 पर एक भी विकेट नहीं, 16 पर एक भी विकेट नहीं, 12 पर एक भी विकेट नहीं, 22 पर एक विकेट इस तरह से इनका recent form रहा है next player कॉशल के बाद यहाँ पे आते हैं मलिंगा मलिंगा के बारे में बात करेंगे तो इन्होंने अभी तक कोई भी माच नहीं खेला है नई प्लेयर है यह कुशल मेंडिस के बारे में बात कर लेते हैं कुशल मेंडिस के बारे में बात करें राइट आम फास्ट मीडियम बोलर है और यहाँ पर 14 रन में दो विकेट लिये हैं उन्होंने 23 रन देके एक विकेट नहीं और 12 रन देके दो विकेट मुहमद हसनैन के बाद बात करेंगे यहाँ पर कुशल की तो यहाँ पर कुशल का आप देख सकते हैं विकेट की पर बैट्समेन है 6 बोल में 3 रन 38 बोल में 58 रन 4 बोल में 2 रन इन्होंने बनाया है बढ़ते हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ तो लक्षन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर लक्षन जो है वो एक लेफ्ट आम चाइना मैन बोलर है और इनका अगर हम रीसेंट फॉर्म देखें तो 14 पर 2 विकेट 25 पर 1 विकेट 26 पर 1 विकेट 14 पर 2 विकेट 29 पर 1 विकेट इन्होंने नहीं लिया है एलक्षन के बाद नेक्स्ट प्लेयर पर हम जाएंगे और वो है सरफराज एहमद सरफराज एहमद जो है विकेट कीपर वैट्स मैन है और यहाँ पर अगर हम इनका रीसेंट फॉर्म देखें तो 131 बोल्स में 102 रन इन्होंने बनाए है 31 में 15 रन इन्होंने बनाए है नेक्स्ट प्लेयर जो है वो हमारे मूविन मूविन के बारे में बात करें तो यहाँ पर रीसेंट फॉर्म इनका ओल राउंडर है चार पर चार रन तीन पर एक भी रन नहीं 24 पर 32 रन इन्होंने बनाए है पुलिनत की बात करें तो यहाँ पर राइट हैंड बैट्समैन है यह रीसिंट फॉर्म आप देख सकते हैं दो पर एक भी रन नहीं बारा पर साथ रन चौदा पर सोला रन चार पर छेर बोलों में चार रन इन्होंने बनाए है नुवन की बात कर लेते हैं इन्होंबन की अगर हम यहाँ पर स्टाट्स देखें तो यहाँ पर रीसिंट फॉर्म जो रहा है वो 34 पर एक भी विकेट नहीं 32 पर एक विकेट 26 पर एक विकेट इस तरह से इनका रीसिंट फॉर्म रहा है निमेश के बारे में बात करेंगे ओल राउंडर है और यहाँ पर रीसिंट फॉर्म देखें तो 46 बोल में 69 रंस 28 बोल में 28 रंस इन्होंने बनाए हैं इस तरह से आप देख सकते हैं यह हमने आपको बताई सारे प्लेयर्स का रीसिंट फॉर्म हमने आपको बताई पिच रिपोर्ट हमने आपको दोनों ही टीम के टीम फॉर्म बताई हैं सब बिल्कुल आपको देखते रहना है सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले। बिल्कुल भी देखते रहना है सिर्फ कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजे और यहां पर यह जो मैच है यह हुने वाला है जफना किंग्स वर्सेज गले ग्लाडियेटर्स के बीच में और यह मैच 6 दिसंबर 3 बजे खेला जाएगा स्टेडियम की अगर हम बात करें तो महिंदा राजापक्ष इंटरनाशनल स्टेडियम श्री लंका में यह लीग चल रही है और यहां पर यह मैच खेला जाएगा अगर हम दोनों ही टीम के रीसिंट फॉर्म्स को देखे तो यहां पर जफना किंग्स ने पाँच मैच जीते हैं दो मैच हारे हैं और अगर हम यहां पर गलाडियेटर्स की बात करें तो पाँच में से तीन मैच जीते हैं दो मैच हारे हैं तो कहीं न कहीं दोनों ही टीम्स जो है वो बैलेंस है अगर हम इनके रीसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग देखें अब हम आपको इनके जो टीम फॉर्म है उनके बारे में डीटील में बता देते हैं तो यहां पर पहला मैच जेके का जीजी से हुआ था जिसमें जे एफ जफना किंग्स जो हैं वो 23 रन से जीत देते हैं A to Z cricket के सारे अपडेट्स जो आपको कहीं और नहीं मिलते हैं तो यहां पर सेकेंट जो मैच हुआ इसमें भी जफना किंग्स ने 23 रन से जीत हासल की थर्ड मैच में गल्ले ग्लाडियेटर्स ने 64 रन से जीत हासल की थी और उसके बाद 4 मैच की बात करें तो यह भ अपनी जीत दर्ज की थी 102 रन से यह तो हमने आपको बताए जफना किंग की परफॉर्मेंस और यहां पर अगर हम गल्ले ग्लाडियेटर्स की परफॉर्मेंस देखे तो आप देख सकते हैं 5 में से 2 मैच हा रहे हैं जो पहला मैच हुआ जेके का जीजी के साथ इसमें जेके 23 रन से यह मैच जीत गई थी और इसी के साथ हम नेक्स्ट मैच की बात करें तो नेक्स्ट मैच भी जीजी ने 64 रन से जीता था 3 मैच की तरफ बढ़ते हैं तो यहां पर यह जो मैच था इसमें आप देख सकते हैं 3 मैच में आपको बता रही हूँ थर्ड मैच जो हुआ इसमें जीजी ने 20 रन से जीत को हासल किया था यह हमने आपको बताए दोनों ही टीम के टीम फर्म्स और अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर हेड टू हेड की तो यहाँ पर अगर हम head to head देखें तो last 10 matches में से 10 match king ने जीते हैं और यहाँ पर 3 match गले gladiators ने जीते हैं इस तरह से इनका head to head रहा है और इसके बाद हम बढ़ते हैं points table में तो points table आप साफ तोर से देख सकते हैं यहाँ पर अभी तक पहली premiere पहला T20 होने जा रहा है तो अभी तक किसी भी team को कोई भी points नहीं दिये गए हैं और अब देखते हैं यह वाली जो series है यह किस तरह से चलती है यहाँ पर आपको लगातार हमारे साथ बने रहना है साथ ही आपको हमारे साथ live prediction करने का मौका भी मिलने वाला है तो आपको कही नहीं जाना है सिर्फ cash कर लेके साथ जुड़े रहना है बने रहना है और अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर two head की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर GG का हुआ था JK के साथ जिसमें जफना Kings ने 23 रन से जीत को हासिल किया था सेकंड मैच की बात करें तो यह भी JK का हुआ और इसमें गले ग्लाडियेटर ने 64 रन से जीत हासिल की थर्ड मैच की तरफ बढ़ते हैं तो थर्ड मैच में भी GG जो है वो 20 रन से जीत कई थी साफ तोर से आप देख सकते हैं यहाँ पर हम आपको head to head दिखा रहे हैं इसमें गल जोवराल जेके ने टैन मैच खेले है 80 परसंट मैचश में जीत हासिल की है एवरेज स्कोर इनका तैर्सो रहा है हाई स्कोर रहा है ओर एकठों इसमें बात करें घक कम यहाने आपको बताया ऑगहां बात करतें करते हैं ओन्मफनी निओ की तो यहां पर और उन्वें आस जो है वो किंग की अगर हम बात करें तो 10 matches खेले हैं जिसमें से 60% जीत हासल की है 171 average score रहा है 210 इनका highest रहा है और 124 इनका lowest रहा है वहीं gladiators की बात करें हम तो यहां पे gladiators में 10 match खेले हैं 40% match जीते हैं 152 average score है highest score 188 है lowest score 62 है यह तो हुआ team comparison जो हमने आपको बताया और इसके ब weather reports की तो यह match जो है वो 6 December को खेला जाएगा और यहां पे जो temperature है वो रहने वाला है 28.8 degrees Celsius partly sunny यहां पे temperature होगा और बारिश के 100% chances हैं इस match में और उसके बाद अगर हम humidity की बात करें तो 88% humidity रहेगी तो देखने वाली बात होगी कि यहां पे बारिश के इस तरह से अपना रोल बाती है क्योंकि यहां पर इस match में 100% chances हैं वारिश के होने के उसके बाद हम Pacers vs Spinner पर आते हैं तो यह जो Pacers को support कर रही है 59% support कर रही है और उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर Spinners की तो Spinners को support करती है 41% और यहां पर अब हम बात कर लेते हैं recent matches की तो आप देख सकते हैं यहां पर जो recent matches खेले गए हैं यहां पर फिनाले लंका प्रीमेर लीग का खेला गया था जिसमें JK ने जीत तरज की थी Qualifier 2 यहां पर खेला गया उसमें भी JK ने दरज की जीत और जो 3rd Qualifier खेला गया इसमें भी GG ने जीत को दरज किया था अब हम इस वीडियो के सबसे important part पर आ जाते हैं जो है top fantasy picks तो आप top fantasy picks हम आपको screen पर साफ तोर से दिखा रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको कौन से players को choose करना है तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहां पर wicket keeper की तो यहां पर wicket keeper आप रह्मनुला गुडबास को कर सकते हैं batters की बात करें तो यहां पर आप tom caller को कर सकते हैं आजम खा को कर सकते हैं सुहेब मलिक को कर सकते हैं All rounders की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे आप James Fuller, Imaad Wasi, और Dhananjay को आप as a all rounder pick कर सकते हैं, और अब हम बात कर लेते हैं bowlers की, तो यहाँ पे आप Jay Vikram को as a bowler pick कर सकते हैं, Vijayakant को आप as a bowler pick कर सकते हैं, Lakshan को आप as a bowler pick कर सकते हैं, और Sachindu को आप as a bowler pick कर सकते हैं अपने top fantasy picks यह तो हमने आपको पूरी टॉप टैसी पिक्स बताई कि आपको विकेट कीपर में कौन ले सकते हैं आप बैटर्स कौन से चूज कर सकते हैं उसके बाद हमने आपको बताया आप आल राउंडर्स कौन से चूज कर सकते हैं पेसर्स वर्सेस पिनर्स हमने आपको बताया है और हम नज़र डाल लेते हैं यहां पे टीम के squad पर तो टीम का स्कॉर्ड है वो आपको बता देती हूं कि किस तरह से रहने वाला है तो सबसे पहले यहां पर जफना किंग्स का squad देखते हैं तो यहां पर धननजे, दिनोशन, बिनुरा, असिस्ता फर्नैंडो, अवश्का यहाँ पर रहने वाले हैं अशान रहने वाले हैं यहाँ पर सदीरा यहाँ पर एज़ा बैटर टीम में रह सकते हैं सोहेब मलिक आल राउंडर की भूमिका निभाएंगे महीश तिक्षना यहाँ पर एज़ा बोलर रहेंगे तीशम रह सकते हैं एज़ा बोलर यहाँ पर जेखे का स्कॉर्ड है वो रहने वाला है और हम बात कर लेते हैं ग्लैडियेटर्स के स्कॉर्ड की तो यहाँ पर अन्वर अली समु आशन आजम खां सचिंदू नुवन प्रदीप नुवानेडू लक्षन गैमेज इफ्तिकार एहमद इमाद वसी तरिंडू निपून कुसल मैंडेश मुहमद हसनेन यहाँ पर स्कॉर्ड रहने वाला है कुशल पीरा यहाँ पर यहाँ पर शामिल है लक्षन शर्फराज मुवन पुलिन्ना नुवान निमेश मुहमद हफीज यहाँ पर स्कॉर्ड में शामिल है तो यह तो हमने आपको दोनों ही टीम के स्कॉर और बता दिये हैं और अब हम बात कर लेते हैं हर प्लेयर की डीटेल इंफॉर्मेशन पे तो सबसे पहले यहां पे धनंजय की बात कर लेते हैं धनंजय का आप रीसेंट फॉर्म देख सकते हैं यह एक आल राउंडर हैं 11 पर 5, 16 पर 16, 11 पर 9, 42 पर 66 रंस, 3 बोल्स में एक भी नहीं इस तरह से इनका रीसेंट फॉर्म रहा है और उसके बाद हम नेक्स्ट प्लेयर की बात कर लेते हैं तो यहां पे दिनो शान की अगर हम बात करें एक अल राउंडर हैं और यह एक नए खिलाड़ी हैं तो देखना होगा इनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है और उसके बाद हम next player की बात कर लेते हैं Fernando यहाँ पे तो यहाँ पे उनके अगर हम matches देखें तो तीन रन इननों ने बनाए हैं दो इनिंग में 42.86 के strike rate से ये खेलते हैं second player की यहाँ पर बात कर लेते हैं next player है हमारे Asitha Asita की अगर हम बात करें तो ये एक right arm fast medium bowler है और इनका हम देख सकते है 64 पर 1 विकेट 28 पर एक भी विकेट नहीं 34 पर 1 विकेट 51 पर एक भी विकेट 31 पर 2 विकेट 25 पर 2 विकेट इस तरह से इनका recent form रहा है और उसके बाद असिथा की बात कर लेते हैं असिथा की हमने अभी आपकी बात की और अब हम बात कर लेते हैं अविश्का की तो यहाँ पर अविश्का जो recent form है इनका 6 पे 5 रन 3 बोल में 6 रन, 41 में 63 रन, 64 में 100 रन, 2 बोल में 6 रन इनका recent form रहा है James Fuller की बात करें तो हम यहाँ पर James Fuller ने 2 बोल में 2 रन, 7 बोल में 16 रन, 12 बोल में 14 रन, 16 बोल में 36 रन इस तरह से इनका recent form रहा है James Fuller की बात प्रवीन की बात कर लेते हैं तो प्रवीन का जो recent form रहा है वो आप देख सकते हैं एक left arm orthodox spin bowler है और इनका अगर हम recent form देखें तो इन्होंने 34 पर 2 wickets, 44 पर एक भी wicket नहीं, 13 पर 3 wickets, 16 पर 2 wickets, 43 पर 1 wicket इन्होंने लिया है प्रवीन के बाद हम next player पर बढ़ते हैं तो यहाँ पर tom caller की बात कर लेते हैं tom caller right hand batsman है और इनका अगर हम recent form देखें तो इन्होंने 7 पर 11 रन, 11 पर 14 रन, 9 पर 6 रन, 26 पर 41 रन्स इन्होंने बनाई है सुमिंदा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सुमिंदा का आप recent form देख सकते हैं चार बॉल में 5 रन, 8 बॉल में 5 रन, 14 बॉल में 10 रन इन्होंने बनाई हैं लक्षन के बाद हम बात कर लेते हैं दिल्शन की तो यहाँ पर दिल्शन का आप recent form देख सकते हैं यह एक left arm fast medium बोलर है इनका recent form आप देख सकते हैं 25 पर एक भी विकेट नहीं, 24 पर एक भी विकेट नहीं, 30 पर एक भी विकेट नहीं, 24 पर तीन विकेट इस तरह से इनका recent form रहा है दिल्शन के बाद जिम्मी नीशम की बाद कर लेते हैं जिम्मी नीशम जो है वो एक काफी अच्छे निउजिलेंड के प्लेएर हैं जिम्मी नीशम जो है वो एक all rounder हैं तीन पर एक भी रन नहीं, तीन पर एक भी रन नहीं, बारा पर सोला रन एक भी रन नहीं, तीन में छे रन इन्हों ने बनाए हैं, जिमी नीशम के बाद निपुन की बात करते हैं, तो निपुन जो हैं वो एक लेफ्ट हेंड बैट्च मैन हैं, और इनका अगर हम रीसेंट फ बात कर लेते हैं तो यहां पर इनका recent form जो रहा है एक पर एक भी रन नहीं 11 पर 11 बॉल में 19 रन 6 बोल में 11 रन 5 बॉल में पाच रन इन्होंने बनाए हैं और अब हम next player रहमन उल्ला गुर्बास के बारे में बात कर लेते हैं और यहां पर इनका recent form जो है वो छे पर 12 रन 3 बॉल में 2 रन, 12 बॉल में 5 रन, 73 बॉल्स में 68 रन्स इस तरह से इनका recent form रहा है, उसके बाद अब हमारे next player जो है वो है अशान, अशान की अगर हम बात करें तो यहाँ पर left hand batsman है, ज्यादा matches इन्होंने, recent form इन्होंने खेले नहीं है, अभी ज्यादा नहीं है, तो 9 पे 3 रन्स, 23 बॉल्स में 24 रन्स, 9 बॉल्स में 16 रन्स इन्होंने बनाए हैं, उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं सदीरा की, तो यहाँ पर wicket keeper बैट्समैन है यह, 6 बॉल्स में 10 रन, 38 बॉल्स में 40 रन्स, 9 बॉल्स में 9 रन, 11 बॉल्स में 1 रन्स इन्होंने सिर्फ बनाया है, और बढ़ते हैं next player की तरफ सोहेब के बारे में बात कर लेते हैं सोहेब मलिक का recent form 10 ball में 9 run 39 balls में 62 runs इन्होंने बनाए है 8 ball में 8 run 6 ball में 6 run इस तरह से इनका recent form रहा है सोहेब मलिक के बाद महीश तिक्षना की बात कर लेते हैं ये काफी अच्छे player है अफगानिस्तान के और यहां पर इनकी अगर हम recent form देखें तो इन्होंने 2 run देकर एक भी विकेट नहीं लिया है 25 पर एक भी विकेट नहीं 12 पर तीन विकेट 11 में एक विकेट इन्होंने लिया है महीश के अब हम बात कर लेते हैं तीशान की तो यहां पर तीशान का recent form अभी तक यह नए प्लेयर है तो इनका कोई भी recent form नहीं है और उसके बाद विजेक अंध की बारे में बात करते हैं आप देख सकते हैं किस पर दो विकेट 32 पर 3 विकेट 18 पर एक भी विकेट नहीं पांच पर एक भी विकेट नहीं है नेक्स्ट प्लेयर वकार के बारे में बात करते हैं तो यहां पर यह एक लेफ्ट आम चाइना मान बोलर है और यहां पर इनका अगर हम recent form देखें तो आप देख सकते हैं 26 पर एक भी विकेट नहीं साथ पर एक विकेट 16 पर 3 विकेट 38 पर एक भी विकेट नहीं 40 पर एक विकेट नहीं ने लिया है यह इनका recent form है और हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ इवन लुइस के बारे में बात करेंगे इवन लुइस जो है वो एक लेफ्ट हंड बैट्समैन है और अगर हम इनका recent form देखें तो दो पर एक रन, 15 बोलों में 38 रन, 2 बोल्स में 4 रन, 9 बोल्स में 14 रन, 22 बोल्स में 58 रन इन्होंने बनाए हैं इवन लुइस के बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ तो यहां पे तरस्टन जो है इनका हम स्टब्स के बारे में बात करते हैं स्टब्स जो है वो एक विकेट कीपर बैट्समेन है 70 पे 63 रंस 85 बोल में 81 रंस 18 बोल में 18 रंस 6 बोल में 6 रं इन्होंने बनाई हैं next player जो है हमारे देख लेते हैं next player जो है हमारे hardest hardest के अगर 우리atures की अगर हम बात करें तो यह पर इनका recent form आप देख सकते हैं 42 पर एक wicket इनोने लिया है 26 पर एक भी wicket नहीं 13 पर एक wicket 27 पर एक wicket 25 पर 2 wicket इस तरह से इनका recent form रहा है हर player की हम आपको recent form बता रहे हैं जो आपको कहीं और नहीं मिलती है सिर्फ और सिर्फ आपको कैश कर ले पर मिलती है साथ ही यहां पर आपको लाइव मैच्छेज में लाइफ प्रेडिक्शन करने का मौका दिया जाता है जिसमें आपको बताना होता है कि 6 ओवर, 10 ओवर, 15 ओवर, 20 ओवर में इसकुल भी देरी मत कीजिए कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए अब हम बढ़ते हैं यहां पर Gladiators के squad की तरफ और यहां पर अब हम आपको बताने वाले हैं हर प्लेयर के बारे में recent form तो सबसे पहले हमारे अनवर अली अनवर अली का अगर हम recent form देखें तो यह राइ नेक्स्ट प्लेयर जो है वो हमारे सम्मू सम्मू का अगर हम recent form देखें तो इनका recent form सिर्फ 5 पर एक भी विकेट नहीं लिया है और नेक्स्ट प्लेयर आजम खान के बारे में विकेट कीपर बेट्समैन है 18-8 पर 16 रन 9 पर 12 रन 6 पर 3 रन इन्होंने बनाए हैं इस तरह से इ बरते हैं हमारे नेक्स्ट प्लेयर की तरफ तो यहां पे जो नेक्स्ट प्लेयर है सचंदू सचंदू की अगर हम बात करें यह एक राइट आम लैग स्पिनर है बॉलर है और यहां पर अगर हम इनका recent form देखें तो 17 पर 1 विकेट 34 पर 1 विकेट 16 पर 1 विकेट 20 पर 1 हम बोलर है 74 पर 2 विकेट 54 पर 2 विकेट 30 पर 1 विकेट नहीं 23 पर 2 विकेट इस तरह से इनका recent form रहा है और उसके बाद नुवांडु फर्नांडो की बात कर लेते हैं तो यहां पे राइट हैंड बैट्ट मैं है यह और साथ ही आप इनका recent form देख सकते हैं तीन बोल में दो दो बॉल में एक रन, तीन बॉल में एक भी रन नहीं, साथ बॉल में दो रन, 25 बॉलों में 23 रन इन्होंने बनाए हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ बढ़ते हैं लक्षन गैमेज के बारे में बात करते हैं इनका recent form आप देख सकते हैं, 18 पर एक भी विकेट इन्होंने नहीं लिया है इफ्तिकार एहमद, इफ्तिकार एहमद ओल राउंडर है, आप इनका recent form देख सकते हैं इमाद वसीम के बारे में थरिंडू कोशल के बारे में मैच को जाए हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का कैश कर ले में आज हम इस मैच में बात करने वाले हैं जफना केंग्स वर्सिस गले ग्लाडियेटर्स और ये मैच में हम आपके साथ पूरे लाइव मैच में लाइव मैच के दौरान बने रहने वाले हैं तो आपको वही नहीं जाना है सिर्फ कैश कर ले के साथ जुड़े रहना है और मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल भी देरी मत कीजिए कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहां से आपको बता दें कि यहां पर हम आपको कैश कर ले पर life predictions करने के मौके देते हैं यानि कि आप predict कर सकते हैं कि 6 ओवर, 10 ओवर, 15 ओवर, 20 ओवर में कितना स्कोर बनेगा हमारे साथ जुड़कर, हम भी आपके साथ लाइफ प्रेडिक्शन करेंगे, तो इस मैच में बहुत ज्यादा मज़ा आने वाला है, आपको बने रहना है, हमारे साथ कहीं नहीं जाना है, सिर्फ और सिर्फ कैश कर के साथ जुड़े रहना है, और मेरे साथ हैं आशीश जी, तो बिल्कुल सर आज आज आप इस मैच के लिए कितना ज्यादा एक्साइटेड है, क्या गयना चाहिए, बिल्कुल एक्साइटेड है, क्योंकि पहला मैच है, IPL की तरस पर जिस तरीके का मैच हो रहा है, लंका प क्शिश तुम बताया आपका क्या गया बिल्कुल मैं बहुत जादा एक्साइटेड हूँ, अभी हमने वर्ल्ड कुप किया है, और उसके बाद अब ये श्रे लंका प्र लीग शुरू हो गई है, तो बिल्कुल आप सभी को हमारे साथ जुड़े रहना है, कैश कर लेके यहाँ पर हमारे साथ व्यूवर्स जुड़े हूए है, टी-म, हेलो सर, कैसे हैं आप, आपका क्या नाम है, मेरा नाम तो कशिश है, आप भी अपना नाम हमारे साथ लाइव चाट में शेयर कर सकते हैं, पोलिंग कर सकते हैं, और यहाँ पर कशिश दिस, नोर टी-म, हम और अगर आपने अभी तक कैश करले को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो बिल्कुल कैश करले को सब्सक्राइब कर लीजिए, चुड़े रहिए, चिपके रहिए, सिर्फ और सिर्फ कैश करले के साथ यहाँ पर, अगर मैं आपसे टीम फॉर्म की बात करूँ, तो दोनों ही टीम के क्या फॉर्म रहे हैं, दोनों ही टीम के शामदार फॉर्म रहे हैं, लेकिन जो पलड़ा है, वो पूरी तरीके से भारी है जेके का, क्योंकि जिस तरीके से जेके ने पिछली मैचेस की बात करें, तो चार मैचेस जेके ने जीते हैं, और पिछली के तीन मैचेस जो ह वो जी जी ने जीते हैं यालि कि पलड़ा पूरी तरीके से भारी जो है वो कहीं न कहीं जेके का साफ तोर पर यहां पर दिखाए दे रहा है लेकिन बड़ी बात इसमें ये हैं कि यहां पर बारिश के चांसिस की भी संभावना दिखाए दे रही है 60 प्रतिशत जो बारिश की पहली गैंद यहाँ पर डाल दी है और पहली गैंद पर यहाँ पर डॉट बॉल यहाँ पर आई है और लंका प्रीमियम लीग का रोमेंच भी इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि एक खूबसूरत जगे हैं श्री लंका और बहुत ही शांदर व्यू यहाँ से दिखाए देते हैं कहीं मौसम खलल न पर जाए इस सीरीज पर क्योंकि तमाम जो मैचेज भी हम अपडेट्स देख रहा हैं उसमें यही देखने को मिल रहा है कि बारिश की संभावनाए वहाँ पर जादा है मैच होनी की संभावनाए कम है लेकिन क्रिकेट के तमाम अपडेट्स हम लगातार आ और एक रण अभी तक बनाए है जिस तरीके से अभी हम बात करते हैं यहाँ पर बल्लेवाजों की तो यहाँ पर गुर्बेज यहाँ पर बल्लेवाजी कर रहे हैं दूसरी हैंड पर है अविश्का यहाँ पर बल्लेवाजी करते हुए यहाँ पर दिखाए दे रहे हैं गैन करें तो यहां पर बारिश की जो chances हैं वो कई जादा हैं तो देखते हैं यहां पर 65% chances जो चुके हैं बारिश के तो देखतें बारिश आज के match में किस तरहसे role निभाती है बिलकुल आप लोग हमारे साते जुड़े रहेए सारे update हम आपको देते रहेंगे और आपको कहीं नहीं जाना है सिर्फ cash करले के साथ जुड़े रहना है चिपके रहना है और अगर आपने अभी तक cash करले को subscribe नहीं किया है दोस्तों तो बिल्कुल cash करले को subscribe कर लीजे फुल इंफोरमेशन हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे है किस तरह से players अगर हम बात करें यहां पर तो आप देख सकते हैं players का बिल्कुल जिस तरीके से बात करें playing matches की तो यहां पर 60 फीज़ी जो है प्लेंग मैचे जो है वो JK ने जीते हैं और GG के हम बात करते हैं तो 40 प्रतिशत जो match जो है वो GG ने जीते हैं और अभी तक मात्र एक रन आया है यानि कि काफी बच बच कर खेल रहे हैं लेकिन डक्वर्ड लुइस हुआ तो कहीं न कहीं जो संभावना है वो रन्स पर ज़्यादा बन जाती है ऐसे में तमाम जो प्लेयर से उनको ये ध्यान में रखना होगा कि शुरुआ से ही चौके चक की बरसाथ यहाँ पर कर रही होगी क्योंकि जिस तरह का रोमाइन जो टी-20 मुकाबले में देखा जाता है और डक्वर्ड लुइस जो है काफी इंपॉर्टेंट होता है क्रिकेट में इसलिए तमाम जो टीमें हैं उनको इस सीरीज में कहीं न कहीं जो है उनको ये ध्यान मे रखना होगा और जिस तरह के से हम बात करते हैं यहाँ पर टीमों की तो टीम पेस वर्सेस इस्पिन की बात करते हैं तो पेसेस की यहाँ पर संभावना है ज्यादा बढ़ जाती है यानि कि फास्ट पिचेस है श्रीलंका की एकदम फास्ट पिचेस है और पेसेस इस्पिन क और शांदार यहाँ पर गैनबाजी करते हुए दिखाई दे रहा है जिस तरीके से यहाँ पर गैनबाजी का जो प्रदेशन हो रहा है बहुत ही शांदार प्रदेशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है और IPL की तर्स पर हो रहा है तो जिस तरीके से यह ग्राउंड है वो भी जिस तरीके से चारो तरफ जो है यहाँ पर हरियाली है और श्री लंका में जिस तरीके से खूपसूर्ती दिखाई देती है तो उसी खूपसूर्ती के साथ ही यह मैचेज यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं यह देखिए एक ओवर के यहाँ पर समापती हो चुकी है श्री लंका प्रिमियम लीग के पहला ओवर यहां पर इस वक्त हो चुका है जिस तरी से के कशिश हम बात करते हैं यहां पर पिचेस की बात हमने कर ली ग्राउंड की बात कर ली रोमाइंच किस तरह का रहने वाला है क्योंकि T20 के मुकावने में अक्सर देखा जाता है कि बहुत ही प्रशाद जीले की जरूरत है और यहां पर हमारे साथ राम प्रसाद जी जुड़ चुके हैं हेलो राम प्रसाद जी और यहां पर टी-म जो है आंसर किस चीज का मुझे आंसर देना है मुझे समझ में नहीं आया जी देखिए और जिस तरीके से हम बता रहे हैं कि जाफना किंस यहाँ पर एक ओवर की समाप्ती हो चुकी है और दूसरे ओवर में भी मातर अभी तक एक ही रन यहाँ पर आये है यानि कि जिस तह़े से यहाँ पर जाफना किंस है वो काफी धीरे-धीरे खेल रहे है और बहुत ही धीरी तरीके से आगे बढ़ रहे हैं संभल कर खेल रहे हैं हो सकता है कि एक दो ओवर के बाद में अच्छे शॉट्स यहाँ पर देखने को मिले और लेकिन यहाँ पर बॉलिंग जो हो रही है जीजी की तरब से वो शांदर प्रदशन यहाँ पर देखने को मिल और बात करते हैं हम लंका प्रीमियम लीग के दूसरे मैच भी यहाँ पर होगा तो कैश करने में आप लगातार हमारे साथ जुड़े रहेगा क्योंकि शाम साड़े साथ बज़े दूसरा मैच यहाँ पर होने वाला है जिसकी भी हम तमाम अपडेट्स यहाँ पर देते रहे क्योंकि श्रिलंका प्रीमियम लीग शुरू हो चुकी है और इसमें हम आपके साथ यानि की कैश कर ले आपको लाइफ प्रेडिक्शन वीडियो लाइफ मैचेस के दौरान आपके साथ लगातार बने रहेगा और इससे पहले अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्रा क्रिकेट लवर्स के लिए एक और शामदार खबर हम आपको बताने वाले हैं कि लंका प्रीमियम लीग के हर मैचेस आपको देखने को मिलेंगे हमारे कैश कर ले चैनल पर क्योंकि जिस तरीके से ये रोमांच रहता है काफी दिल्चस्ट रोमांच यहां पर इन मुकाबलों रहेंगे तो फिल्हाल आज के मैच की में बात करूँ तो यहां पर दो ओवर की यहां पर समापती होने वाली और महज अभी तक चार रन ही आए हैं तो कुल मिला कर कि अभी तक चार रन आए हैं जेके के और देखना होगा कि आखरी बोल पर आखिरकार क्या बाउंडरी मिलत करता हूँ तो लेकिन जिस तरही से कहा जाए कि पिछले मैचेस के वे मैं बात करूँ तो पिछले मैचेस में शांदार यहां पर जेके का प्रदेशन रहा है चार मैचेस में उन्होंने जीत दर्च की है पिछले 10 मैचेस की बात करे और तीन मैचेस जो है वो जीजी ने जीत तो कुल मिलाकर के जो शांदार प्रदेशन रहा है वो जेके का रहा है जिस तरीके से और बात करते हैं दूसरा ओवर यहाँ पर समाप तो हो चुका है और महत चार रनाए है और तीसरे ओवर के यहाँ पर तैयारी की जा रही है कशीश क्या लगता है गैनबाज काफी अच्छ इसकी तारीफ करनी पड़ेगी यहाँ पर गल्ले ग्लाडियेटर्स की विलकुल निश्य तोर पर तारीफ की काबिल है और काबिल तारीफ बंती भी है और यहाँ पर देखिए ग्राउंड पर जो मौजूद है बल्लेवाद वो मैं बताना चाहूंगा कि फैर्नाल्डो जो ह है आठ रंग एक भी विकेट यहाँ पर नहीं हुआ है और हमारे साथ विवास जोड़े हुए हैं मैं आपको बता दू सर यहाँ पर आनवी गुपता कह रहे हैं हेलो सर कैसे हो आप दोनों बहुत अच्छे हम लोग आप कैसे हैं आनवी गुपता जी बिलकुल हमें और यहाँ पर All In Video हाँ हेलो हेलो जी हेलो हेलो कर्शिछ टीएम जी आप कर्शिछ के आगे कुछ बोलेंगे तो मुझे समझ में आएगा कर्शिछ के आगे भी कुछ बोलिए संजु जी जो अभी अगर हम अपने परफॉर्मेंस और स्टार्ट के बेस पर बताएं तो आज का जो मैच है वो जपना किंग्स जीतने के काफी ज़्यादा चांसे हैं तो अभी हमारे साथ बने रहे हैं क्योंकि पावर प्ले अभी तो टीम फॉर्म में नहीं आई है दो ओवर में सिर्फ महज यहाँ पर 9 रन बने हैं तो देखते हैं बिल्कुल आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे हैं देखते रहे हैं सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले कहीं नहीं जाना हैं सिर्फ हमारे साथ जुड़े रहना हैं और इसी के साथ अगर हम स्कोर की बात करें तो 2.2 में स्कोर जा पहुंचा है 9 रन और यहाँ पर T.A. हम लोग मैं UP से हूँ और सर हमारे साथ राजस्थान से जुड़े हुए हैं आप हमें बताईए आप कहां से जुड़े हुए हैं कहां से देख रहे हैं आप कैश कर ले को औ और इसी के साथ 2.2 में स्कोर जा पहुंचा है 9 रन एक भी विकेट यहाँ नहीं गया है और यहाँ पर अगर हम बात करें फर्नांडो की तो 6 बोलों में 8 रन बना चुके हैं और उसी के साथ गुरबाज जो हैं वो 8 बोलों में 1 रन नो ने अभी तक बनाया है और अगर आप आपने अभी तक कैश करले को सबस्क्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कैश करले को सबस्क्राइब कर लीजे क्योंकि यहाँ पर हम आपके साथ विमिन बिग बैश लीग और यह जो लंका प्रीमेर लीग चल रही है इसके सारे माच्चेज में मिलने वाले हैं तो चाहें रात हो या फिर दिन कैश कर ले आपके साथ लगातार बना रहेगा तो आपको भी कैश कर ले के साथ जुड़े रहना है कहीं नहीं जाना और यहाँ पर सबसे बड़ा विकेट लग चुका है गुर्बास का यहाँ पर गुर्बास जो है सिर्फ एक रन बना कर कॉट आउट हो बहुत बड़ा विकेट यहाँ पर देखने को मिल रहा है और कैच आउट यहाँ पर हुआ है जिस तरीके से मैं बात करूँ कि यहाँ पर हवा में गैन थी और बहुत ही शांदार कैश यहाँ पर लपका है और पहला विकेट यहाँ पर जेके का यहाँ पर गिरा है जिस तरी ठीके से हम बात कर रहे थे लगातार boundaries नहीं आ रहे थी सिंगर्स ले रहे थे एक boundary जरूर आई थी बीच में और boundaries के बीच में पहला विकेट यहाँ पर बिलाया यहीं कि बड़ी काम्याभी गुर्बाज जो हैं वो कॉट आउट हुए हैं वसीम से और इनको बोल्ड आउट किया है रियाज ने तो बिल्कुल आप हमारे साथ जुड़े रहे हैं पलपल की अपडेट क्रिकेट से जुड़के हम आपको देते रहेंगे लाइव मैच में हम आपके साथ जुड़े लोग इना हैं और उसके बाद रियाज यहां पर नाई थे रियाज यहां पर खेल रहे हैं जो भी आप टी हम आप दूनों के दिल से जुड़े हुए हैं ताझले हैं थैज सेंदे रहे हैं तो छो क्लप्ताु थे खाप्र लेके साथ यहां context एंडेगे डिखते रहें second और सिर्फ कैश कर ले और इसी के साथ यहां पर गुर्बास जो है वो कॉट आउट हो चुके हैं और यहां पर मुकेश जैपुर राजस्थान से ओके आप जैपुर राजस्तान से हमें जुड़े हुए हैं और यहाँ पर सर भी हमारे साथ जैपुर राजस्तान से जुड़े हुए हैं तो बहुत अच्छी बात है यहाँ पे अब यहाँ पे नेक्स्ट प्लेयर जो है वो धनन जय आया है तो देखते हैं यह किस तरह का स्कोर बना पाते हैं और यहाँ पर अगर हम स्कोर की बात करें तो 2.3 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 9 रन एक विकेट के नुकसान से अग करेंट रन रेट है 3.34 का महज इतने का करेंट रेट काफी ज्यादा मुश्किल होने वाली है टीम के लिए जीतना आप लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए और यहाँ पर आपको मैं बता दूं अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले के फटा फट से सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर हमारे साथ अमित पांडे जी जुड़ चुके हैं, हेलो अमित पांडे, गुड आफटरनून कैसे हैं, आप बहुत दिनों बाद आप हमें लाइव में जॉइन कर रहे हैं तो 2.5 में स्कोर जा पहुचा है, 10 रन एक विकेट के नुकसान से और इसी के साथ यहाँ पर हम बात करें, तो करेंट रन रेट है 3.53 का और उसी के साथ यहाँ पर फर्नांडो और यहाँ पर जो सिल्वा है उनकी यहाँ पर परफॉर्मेंस चल रही है, तो आप लोगों को कही नहीं जाना है, सिर्फ कैश कर लेके साथ जुड़े रहना है, बिल्कुल जुड़े रहना है और जिस तरह से तमाम अपडेटस हम बता रहे हैं कि 2.5 ओवर यहाँ पर हो चुके है, और अभी तक मात्रे 10 रन बनाए है, यानि कि शांदार गेंदबाजी का प्रदर्शन यहा पर उन्होंने खो दिया है, सबसे बड़ा विकेट जो ओपनर्स होते हैं, उनका विकेट यहाँ पर खोते हुए, यहाँ पर दिखाईए, 11 रन यहाँ पर बन चुके है, टीम के तीन ओवर के बाद में, एक विकेट के नुकसान पर यहाँ पर जेके का स्कोर हम बता रहे हैं और तीसरा ओवर के यहाँ पर शुरुआत होने वाली है, जिस तरीके से यहाँ पर बल्लेबाजी यहाँ पर हो रही है, तो काफी कमजोरी यहाँ पर देखने को मिल रही है बल्लेबाजी में, लेकिन गेंदवाजों का यहाँ पर शांदार प्रदशन देखने को मिल रहा है क्योंकि जिस तरीके से जी जी यहाँ पर खेलती भी दिखाए दे रही है और तमाम जो अपडेट्स है वो हम लगातार आपको दिखा रहे हैं लगातार हमारे साथ जुड़े रही है क्योंकि तमाम मैचेस के जो अपडेट्स है वो हम आप तक पहुंचाते रहेंगे सुभ है या शाम हम तमाम मैचेस जो है वो आपको दिखाने वाले हैं देखे पहली गेंड यहाँ पर हो चुकी है और पहली गेंड पर यहाँ पर शुन ने आया है यानि कि एक भी रन नहीं बना है तीसरे ओवर की शुरुवात यहाँ पर और यह देखे हो बहुत बड़ा विकेट यह यहाँ पर दूसरा विकेट यहाँ पर जेके का गिर चुका है और जिस तरीके से यहाँ पर जीजी ने फिर से एक और विकेट यहाँ पर लिया है और LPW आउट यहाँ पर एक और बल्लेबाज होता हुआ दिखाई दे रहा है बड़ी यहाँ पर देखिए बड़ा जटका य तो यहां पर बैटिंग रिव्यू अभी टीम का लिया जा रहा है तो देखते हैं क्या होता है इस बॉल में और हमारे साथ टी एम बिल्कुल कर्शिश माम मनोथ सर कहा है मनोथ सर अभी हमारे साथ कुछ दिन के लिए एक्टिव नहीं है तब तक का थोड़ा सा इंतजार कीजि साथ बिल्कुल आपको बने रहना है हम आपको स्कोर से अपडेट लगातार कर रहे हैं और ऐसे ही जो आपके ये जो श्री लंका प्रीमिम लीग चल रही है इसमें हम आपके साथ लाइव जोड़े रहेंगे प्रेडिक्शन वीडियोस हम आपको दे रहे हैं जिसमें आप उ कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कैश कर ले को यहां पर सब्सक्राइब कर लीजे तीन पॉइंट दो में स्कोर जा पहुंचा है 11 रन दो विकिट के नुकसान से और अब यहां पर देखते हैं कौन आता है बैटिंग के लिए तो आप लगातार हमार कि जगा देते हैं वो है सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले और इसी के साथ 3.2 में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 11 रन दो विकिट के नुकसान से करेंट रन रेट चल रहा है यहां पर 3.30 का तो देखते हैं यहां पर किस तरह से 6 ओवर में स्कोर जो है वो कहां तक पहुंचता बिल्कुल और तमाम जो प्लिकेट के अपडेट्स है वो हम लगातार कैश कर ले में आपको दिखा रहे हैं लेकिल लंका प्रीमियम लीग का एक भी मैच आप मिस्स मत करना क्योंकि तमाम जो अपडेट्स है वो हम लगातार कैश कर ले को आपको बता रहे हैं और पल-पल के ज इस स्किर्व और पैसक europé को सब्सक्राइब नहुं किया है तो कैश न Kollege को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लिजिये और देखिए इस बॉल पर भी यहाँ पर एक भी रन नहीं आया है डॉट बॉल्स यहाँ पर लगातार होती जा रही है और डॉट बॉल्स होगी तो क्लिकेट का रोमांच कैसे लज़र आएगा कशिश क्योंकि लगातार डॉट बॉल हो रही है सिंगल सो रहे हैं अब तक पाइंगे लेकिन आप लोग अमारे साथ जुड़े रहे हैं यहाँ पर हम आपको हर अपडेट देते रहेंगे तो आपको कहीं नहीं जाना है सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले के साथ जुड़े रहना हैं जबकि जीजी ने शांदार यहाँ पर प्रदेशन करते हुए दिखाई दे रहे हैं और देखिए एक बार फिर से यहाँ पर सिंगल लिया है और बाउंडरी अब तक नहीं आ रही है तेरा रन अब तक बने हैं स्कोर कार पर और मात्रित दो विकेट यहाँ पर हुए हैं यानि की बहुत ही कम रन्स यहाँ पर देखनों को मिल रहे हैं चौथा ओवर समापती की यहाँ पर लेकिन अभी भी मात्रित तेरा रन आये हैं यानि कि जिस तरीके से यह देखिए बॉल हवा में और यहाँ पर शांदार शौट और चार रन जिस तरीके से हम बात कर रहे थे चौ की इस जोड़े हुए हैं आप भी हमारे साथ लाइफ चैट में जुड़की बता सकते हैं कि छे ओवर में यह स्कोर कहां तक जाएगा तर आपको क्या लगता है कि 6 अवर में यदि अच्छा खेलते हैं तो 30 के आसपास स्कोर चला जाए लेकिन काफी धीमी शुरू आत है और काफी विकेट्स अब तक गिर चुके हैं तो मुझे नहीं लगता है कि 25 रंग का जो स्कोर है वो भी अधी पाउर प्ले में ले पाएंगी क्योंकि देखें अब तक मातर 17 रंग आये हैं और जिस तरीके से यहाँ पर रंडेट जो चल रही है काफी अच्छी रंडेट दिखाई नहीं दे रही है तो ऐसे में इनको खुल कर खेलना जरूरी होगा लेकिन विकेट्स भी अभी अभी गिर चुके हैं तो उमीद यही है कि 2-4 ओवर के बाद में खुल कर खेलेंगे अपने हाथ पाउं खिलाएं जो की देखने को मिलेंगे लेकिन अभी बड़ी बात यह है कि अभी यहाँ पर दबते खेलते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं तमाम यहाँ पर बल्लेवाज बिल्कुल तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो से ओवर में जो स्कोर है वो कही न कहीं 32 तक पहुँच सकता है चे ओवर में दो ओवर में और देखते हैं कितना स्कोर आएगा अगली बॉल हो चुकी है चालू और यहाँ पर फिर से मुझे लगता है कि डॉट बॉल हो चुकी है तो इस पर कोई भी रन नहीं आएगा 4.1 में स्कोर जात पहुचा है 17 रन दो विकिट के नुकसान से आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रहे बने रहे और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा-फट से कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि यहाँ पर हम आपके साथ लगातार सभी माचस के दौरान बने रहेंगे आपको लाइफ स्कोर से अपडेट कराते रहेंगे तो कहीं नहीं जाना है सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले के साथ जुड़े रहना है अगली बॉल हो चुकी है चालू और यहाँ पर फिर से एक और चार रन यहाँ प अब लगता है कि पावर प्ले में रन जलूर आ रहे है और पावर जो है जो है जो बढ़ता हुआ दिखाए देरा है अभी जेके पावर में दिखाए दे रही है काश इना ही verdad geht बिल्कुल बने रहे हैं आप लोग हमारे साथ लाइफ चैट में आप हमारे साथ जूर सकते हैं बताईए हमें कि आपको क्या लगता है छे ओवर में ये स्कौर कहा तक पहुँच सकता है। यहाँ पर चल रहा है देखते पांचे ओवर की चौथी बॉल पर यहाँ पर क्या देखने को मिलता है क्या यहाँ पर फिर से बाउंडरी की संभावनाई दिखाई देती है क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पर मैच हो रहा है वो बहुत जादा इसमें रंस अभी तक नहीं आये ह और अभी 21 रं ही मात्रे देखने को मिला है और एक पर फिर से देगे शांदार यहाँ पर शौट और फिर से यहाँ पर बाउंडरी मिलेगी जिस तरीके से यहाँ पर शौट्स नहीं आ रहे थे लेकवारी फिर से यहाँ पर बाउंडरी आयेगी और जिके के खाते में अब 4 लगातार जिस तरह से बाँडरीज की बात कर रहे हैं पावर प्ले कितम हो ने किसा साथ यहाँ पर बाँडरी जाना शुरू हो गई है यानि कि देर आए लेकिन दुरूसत आए बिलकुल और मुझे लगता है कि अभी यहाँ पर स्कोर क्यूंकि अगर टीम ग्राउंड में आत लिए तो ये बात भी विल्कुल नहीं की जा सकती कि यहाँ पर जो स्कोर है वो देखते हैं कि यहाँ पर स्कोर जो है वो power play में कितना पहुंचता है आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़े रहे बने रहे सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले के साथ बिलकुल बिलकुल और एक देखे फिर से एक बार यहां पर शौट मानने का प्रयास और यहां पर छैरन पहला छक्का यहां पर जेके का देखने को मिला है यहां पर और शांदार यहां पर शौट लगाया है खुल कर खेला है जिस तरीके से पावर प्ले के हम बात कर रहे थे तो एक बार फिर से यहाँ पर जेके फिर से मैच मर यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है और जिस तरीके से जी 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 जो है वो अब एक बार फिर से कहीं न कहीं दबाओ में दिखाई दे रही है कशीश क्योंकि लगातार जो है runs नहीं बन रहे थे और एक बार फिर से इसी over में जो है एक boundary यहाँ पर दिखाए दिये और एक six यहाँ पर दिखाए दिया है तो दो boundaries यहाँ पर आ चुकी है एक चौका और एक छक्का यहाँ पर आया और देखिए last ball पर यहाँ पर single लिया है जेके ने और जिस तरी से यहाँ पर over की समापती हो चुकी है और पांच ओर में आया है अब तक 32 run 2 wicket के नुपसान पर और ऐसे में अब current run rate है वो 6.40 के यहाँ पर हो चुकी है और जिस तरीके से यहाँ पर current run rate के हम बात कर रहे हैं तो current run rate काफी अच्छा नहीं है लेकिन ठीक ठाक है average है अभी तक बिल्कुल तो 5 over हो चुके हैं पूरे 32 का score हो चुका है दो wicket यहाँ पर जा चुके हैं और अब देखते हैं कि यह जो आखरी over है 6 over में जो score है वो कहां तक पहुंचता है आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़े रहे हैं बने रहे हैं कहीं नहीं जाना है सिर विकेट यहाँ पर जा चुके हैं बिल्कुल दो wicket जा चुके हैं लेकिन कहीं न कहीं लगता है हमें कि उसकी भरपाई यहाँ पर जाफना गिंग्स के बल्लेबाजों की हम बात करते हैं तो कितनी शांदार यहाँ पर बल्लेबाज रही हो और कौन-कौन सी यहाँ पर रन ब बनाया है गुर्बाज ने तो वो आउट हो गए हैं और अब देखते हैं यहाँ पर यह स्कोर जो है वो किस तरह से पहुचता है वो यहाँ पर शांदार बल्लेबाजी कर रहे हैं डेडी सिल्वा ने यहाँ पर गुनीज बॉले जरूर खेली है लेकिन टीम को उभारा है 17 रन उन्होंने बनाये हैं और दो चौके और एक छक्का हैं यहाँ पर शिल्वा ने लगाए है तो लगातार जो सिल्वा है वो अपने स्ट्राइक रं रेट है वो भी लगातार बढ़ती हुई यहाँ पर दिखाए दे रहा और यह फिर से यहाँ पर शुनने आएगा यानि कि ज जेजे ने जो इस तरीके से यहाँ पर खेल रही है वो अब एवरेज यहाँ पर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है लेकिन जिस तरह से चुरुआत में विकिट गवा बैठी थी जेके तो कई न कई मुसीवतों में थी लेकिन उससे उभारने का जो प्रयास है वो डेडी सिल है और देखना होगा कि एक पार फिर से यहाँ पर शांदार शॉट और एक पार फिर से बाउंडरी के पास यहाँ पर गेंग जाती हुष सीमा रेखा के बाएअ चार रण Guinea सारे हम बात कर रहे थे लगातार की boundaries यहाँ पर लगातार आ रहा है और आखरी power play के over में जिस तरह से यहाँ पर पहला जो shot लगाया है और वो यहाँ पर सिल्वा ने लगाया यानि कि सिल्वा अब किस तरह से यहाँ पर boundaries मार रहा है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है काफी romance बढ़ गया है जब से सिल्वा यहाँ पर बैटिंग करने आया है कशिश बिल्कुल क्योंकि यहाँ पर कोई कुछ players होते ही ऐसे जब वो आते हैं तो कहीं न कहीं runs ही बना कर जाते हैं तो काफी अच्छा game कहां से change भी हो जाता है और काफी मज़ा आता है उन games को देखने में तो बिल्कुल आप लोगों को हमारे साथ बने रहना है और अगर आप में अभी तक cash कर ले को subscribe नहीं किया है तो cash कर कर ले में आप जरूर देख सकते हैं क्योंकि cricket का जो सबसे बड़ा platform है वो cash कर ले हैं क्योंकि हर बॉल की update हम आप तक पहुंचाते हैं वो भी सीधा लाई बिल्कुल तो आप लोगों कहीं नहीं जाना है सिर्फ cash कर ले के साथ जुड़े रहना है और अगर आपने अभी तक cash कर ले को subscribe नहीं किया है तो cash कर ले को subscribe कर लीजिए और इसी के साथ यहाँ पर अगली ball हो चुकी है चालू और यहाँ पेस ball में एक run आ जाएगा बिल्कुल एक run यहाँ पर आया है और power play की हम बात करते हैं तो power play में अभी दो ball और बाकी है क्या लगता है दो ball में कितने shots अभी और आते हैं कितनी boundaries यहाँ पर दिखाई देगी क्या यहाँ पर एक बार फिर से risk लेने का प्रयास किया जाएगा मुझे लगता है कि यह दो ball में सिर्फ जादा से जादा दो run आएंगे तो score जो है वो 40 या 41 रहने वाला है देखिए ऐसा नहीं है कि दो run ही आए क्योंकि यहाँ पर देखिए DT Silva यहाँ पर खेल रहे हैं और यहाँ जिस तरीके से वो लगातार shots मार रहे हैं देखिए पर dot ball अभी उन्होंने खेली है और आखरी ball में देखना होगा कि आखरी ball में क्या करते हैं यहाँ पर JK के सिल्वा बिल्कुल तो बिल्कुल आप लोगों को हमारे साथ बने रहना है जुडे रहना है और अगर आपने अभी तक cash कर ले को subscribe नहीं किया है तो cash कर ले को subscribe कर तो 6 over हो चुके हैं पूरे और 38 का score मुझे लग रहा था कि यहाँ पे जो score है वो 40 तो पहुंची जाएगा बट इन्होंने दोनों ही ball में जिस तरीके से खेला है तो 40 का भी score यहाँ पर 6 over में नहीं बना हैं तो लगतर आप लोग हमारे साथ जुडे रहिए बने रहिए cash कर और अब देखते हैं कि यह जो score है वो 10 over में कितना पहुंचता है और यहाँ पर आप लोग हमारे साथ लगातार जुडे रहिए तो यहाँ पर 6 over हो चुके हैं पूरे और यहाँ पर आप लोग हमारे साथ लगातार जुडे रहिए ये छे ओवर हो गए हैं, पूरे दो विखिट यहाँ पर जा चुके हैं, लाइव हमारे चैट में आप लोग हमारे साथ जुर सकते हैं, बताइए हमें क्या लगता है आपको कि क्या हो सकता है, यहाँ पर कौन सी टीम आज जीत सकती है, लाइव चैट में हमारे साथ आप चिट चैट कर सकते हैं दस ओवर में स्कोर जो है वो कहां तक पहुशता है देखने वाली बात होगी क्योंकि जिस तरह से 6 ओवर में महज 38 रंस बने ही है करिंट रेट जो है वो उपर नहीं बढ़ रहा है तीन या साड़े-तीन का ही है तो बहुत मुश्किल होने वाला यहां पर जिस तरह से अभी खेल रहे है जब न टाइगर्स के लिए यह मैज जीतना तो देखते हैं यहां पर कीस तरह से होता है और यहां पर जो है वो जा पोचा है 38 रंड 2 विकेट के नुकसान से और इसी के साथ 49 परसंट चांसे हैं गले ग्लाडियेटर्स के जीतने के और यहां पर जफना किंग्स के जीतने के हैं 51 परसंट चांसे अखली बॉल हो चुकी है चालू और यहां पर देखते हैं यहां पर चीप और विकेट है वो लग चुका है और यहां पर कॉलर जो है वो हो चुके हैं कॉट आउट कैच ले लिया है इनका और यहां पर अगर हम आपको बताएं कैच की बात करें तो तीन विकेट यहां पर अल्रेडी जा चुके हैं तो देखते हैं यहां पर किस तरह से यह जो स्कोर है वो chase यहाँ पे बन पाता है कितना score यहाँ पे team जो है वो खड़ा कर पाती है catch out हो चुके हैं आप साफ तोर पे screen पर देख सकते हैं हर score से update हम आपको कर रहे हैं तो आपको कहीं नहीं जाना है सिर्फ और सिर्फ cash कर ले के साथ जुड़े रहना है तो यहाँ पर अभी तक जो wicket गए है वो तीन wicket यहाँ पर जा चुके हैं पहला गया Fernando का जिन्होंने 9 ball में 9 run बनाए दूसरा wicket गया गुर्बास का 9 ball में महज 1 run उन्होंने बनाया और उसके बाद अब तीसरा wicket decaller का गया है जिन्होंने 6 ball में 6 run ही बनाए थे महज और यहाँ पर cut out हुए हैं यह सुबर सिंगा से और bold out हुए हैं तुशारा से तो लगातार आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए 6.2 में score जो है वो जा पहुचा है 68 run 3 wicket के नुकसान से और यहाँ पर सोहे मलिक आ चुके हैं तो देखते हैं अब क्या होता है सोहे मलिक जो है वो कितने का score यहाँ पर बना पाते हैं बिल्कुल देखें वैसे यह पाकिस्तान के star खिलाडियों में से एक है बहुत ही जादा mature खिलाडी है तो यह इनके maturity जो है जेके के लिए काफी फाइदेमन रहती है क्योंकि पाकिस्तान से यह काफी लंबे अर्से से खेल ले चुके हैं और भारत से भी इनका नाता है जिस तरीके से हम बात करते हैं शोयब मलिक के तो भारत से भी इनका नाता यहाँ पर दिखाई देता है क्योंकि इनकी wife जो है वो भारत से ही आती है और बात करते हैं सोयव मलिक के तो यहां पर शोयव मलिक जो है वो यहांपर आ चुके है ग्राउंड पर और यह खेलते हुए यहांपर दिखाए दे रहे हैं अग श्री लंका में J.K. के साथ में जिसतरे से यहांपर जो रोमैच है वो अब देखने को मिलेगा क्योंकि बड़े प्लेयर्स यहां पर ग्राउंड में आ चुके हैं और जिस तरह से हम तमाम अपडेट्स जो है वो कैश कर ले पर आपको दिखा रहे हैं लेकिन ये मत भूलिएगा आपके लंका प्रीमियम लीग के जो हर बॉल है हर मैचेज है वो आप तक जरूर पहुंचाते रहेंगे लेकिन इसके साथ साथ हम बिग बैंस जो है उसकी भी तमाम जो अपडेट्स है तमाम जो लाइफ्स है वो हम आप तक जरूर पहुंचाते रहेंगे तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप करते रहे हैं लगाता आप देखते रहे हैं कैश कर ले बिल्कुल और आपको कहीं नहीं जाना है सिर्फ कैश कर ले के साथ जुड़े रहना है दो बॉल इस रन पे इस बॉल पे दो रन मिल जाएंगे चालिस रन तीन विकिट के नुकसान से और यहां पे 66% चांसे हो चुके हैं गले ग्लाडियेटर्स के जीतने के उसी के साथ यहां पर जफना किंग्स की बात करें तो 34 चांसे हैं यहां पर तो देखते हैं सोहेव मलिक और धनंजे जो हैं वो कहां तक स्कोर यह बना पहुचा पाते हैं अगर हम यहां पर धनंजे की बात करें तो 14 बॉल में 22 रन महस बना चुके हैं यह और 3 चौके इन्होंने लगाए हैं 157 के स्ट्राइक रेच से यह खेल रहे हैं अभी और उसी के साथ सोहेव मलिक की बात करें तो एक बॉल में 2 रन इन्होंने बना लिये हैं तो देखते हैं यहां पर किस तरह से यह स्कोर 10 ओवर में बन पाता है लगातार आप लोग हमारे साथ जुड़े रही है बने रही है और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिलकुर भी तेरी मत कीजे कैश कर ले को सब्सक्राइब कर तो दो बॉलों में तीन रण इन्होंने बना लिये हैं और अगली बॉल यहां पर और धनजे होंगे स्ट्राइब पर तो देखते हैं धनजे इस बॉल पर क्या करते हैं लगतार आप लोग हमारे साथ चुड़े रही है बने रही है सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले के साथ और आपने अभी तब कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट से कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए और सिर्फ और सिर्फ बने रही है कैश कर ले के साथ बिल्कुल कैश कर ले को लगातार सब्सक्राइब आप करते रही है लेकिन तालिस बोलों में अब पर प्रयास नहीं कर पाए बल्लेवाज अब काफी जो बल्लेवाजी है वो धीमी दिखाए दे रही है क्योंकि विकेट्स लगातार यहां पर गिरते हुए दिखाए दे रहे हैं और फिर से यहां पर बाउंडरीज की दरकार है जेके को तो क्या लगता है कि जाफरा जो है वो बल्लेवाजी में उभर कर सामने आ पाएगी अगले दो तीन ओवर की बात करे दो देखते हैं बिल्कुल क्योंकि उमीद तो यही है और आना ही पड़ेगा लेकिन जिस तरह से दननजे की परफॉर्मेंस भी आपे चल रही है तो काफी रन ये बनाने की कोशिश कर रहे हैं और इसी के साथ 6.5 में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 41 रन्स 3 विकेट के नुकस और इसी के साथ सोहेब मलिक जो है वो दो बॉल में तीन रन बना चुके हैं और यहां पर दननजे 15 बॉलों में 22 रन इन्होंने बना लिये हैं और यहां पर लगातार आप लोग हमारे साथ जुड़े रही है अगली बॉल हो चुकी है चालू फिर से और देखते हैं इस बॉ रन आ जाएगा आकिस्तान से साथ यहां पर खेलते हुए दिखाए दे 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 लेकिन अब यहां पर क्रिकेट से सन्यास के बाद में इन्होंने इंट्रनेशनल क्रिकेट से सन्यास लिया था और उसके बाद में यह जाफरा किंग्स के साथ यहां पर खेलते हुए दिखाए दे रहे हैं लेक तो यहाँ पे fan अर्विंद अरोरा जी का कहना है कि 10 over में 62 का score हो जाएगा तो देखते हैं बिल्कुल fan अर्विंद अरोरा जी cricket वानी गुड इवनिंग क्रिकेट वानी जी गुड इवनिंग कैसी हैं आप और हमारे साथ आप सभी लोग लगातार जुड़े रही और एक शांदार 6 रन यहाँ पर मिल चुका है तो यहाँ पर 7.1 में score जो है वो जा पहुचा है 48 रन्स जो भी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं आप लोग भी प्रेडिक कीजिए क्या लगता है आपको 10 ओवर में यह score जो है वो कहां तक पहुच सकता है आपको हमारे साथ लगातार जुड़े रहना है और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि 7.1 में score जो है वो जा 48 runs यानि कि बहुत कम score देखने को मिल रहा है क्योंकि लड़ने लाइक score यहाँ पर अभी तक दिखाई नहीं दे रहा है जिस तरह से हम बात करते हैं तो यह जो score है वो अभी तक मुझे लगता है कि 120 या 30 के आसपास score रहने वाला यदि ऐसी condition रही तो क्योंकि अभी तक जो ब यहाँ पर फिर से एक और विकेट यहाँ पर मिला है यहाँ पर जेके का एक और विकेट यहाँ पर देखने को मिला है बहुत बड़ा विकेट यहाँ पर यानि कि चार विकेट अब तक हो चुके हैं जेके के ऐसे में जो है धनंजे डिसिलवा यहाँ पर आउट होते हुए दिखाई दिये हैं कैच आउट यहां पर हुए है बहुत बड़ा विकेट यहां पर जेके ने अपना गवाया है और शांदार यहां पर बॉलिंग जो है वो यहां पर जीजी करती हुई दिखाई दे रही है तो यहां पर जिस तरह से यहां पर जो कारवा था वो लगातार यहां पर जा चुके हैं तो काफी जादा मुश्किल है क्योंकि ओपनर्स यहां पर कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाए है 48 रन इन्होंने बनाए है 7.3 में तो देखते हैं यह स्कोर कितना पहुंच पाता है और इसी के साथ 7.3 में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 48 रन फैन तो यहां पर विकेट जो है वो लग चुका है और अब देखते हैं यहां पर क्या होता है तो आप लोग हमारे साथ जुड़े रही है लगातार और कैश कर ले को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट से कैश कर ले को सब्सक्राइब कर और अब यहां पर तिसारा जो है वो आ चुके हैं बैटिंग के लिए तो देखते हैं यहां पर किस तरह से इनकी परफॉर्मेंस रहती है आप लोग हमारे साथ जुड़े रही है बने रही है और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप त चास यहां पर रन बन चुके हैं चार विकेट के नुपसान पर साथ पोइंट चार यहां पर ओवर है वो अब तक हो चुके है लेकिन बड़ी बात यह है कि पिछले ही ओवर में विकेट गिरा है और विकेट गिरने के बाद में यहां पर बहुत बड़े संकट में यहां पर जेके जो है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्योंकि विक्टो का पथजड़ यहाँ पर लग चुका है lines यहाँ पर लग चुकी है ऐसे में सवाल यही है कि आखिर कार कैसे यहाँ पर जेके आप संबल पाती है जी कशीश बिल्कुल तो यहाँ पर अगली बॉल हो चुकिए चालू अब फिर से एक बॉल एक रन यहाँ पर मिल जाएगा तो देखते हैं यहाँ पर स्कोर जो है वो कितना पहुंच पाता है लगातार आप लोग हमारे साथ बने रहिए और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि यहाँ पर हम आपको हर वो अपडेट देते हैं जो आपको कहीं और नहीं मिलती है तो बिल्कुल आपको मारे साथ जुड़े रहना हैं cash करले के साथ और अगर आपने अभी तक cash करले को subscribe नहीं किया है तो cash करले को subscribe कर लीजिए और यहाँ पर अगली ball हो चुकी है चालू तो इस ball में देखते हैं क्या होता है अगली बॉल चालू और एक और चार रन यहां पर मिल जाएंगे बिल्कुल यहां पर boundary यहां पर आई है विक्टो के बाद में यहां पर boundaries का जो दौर है वो भी अब शुरू हो चुका है कौन यहां पर फॉम में दिखाए दे रहा है यहां पर मलिक दिखाए दे रहे हैं फॉम में अभी बिल्कुल यहां पर देखते हैं आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़े रही है बने रही है और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश क पहुँच गया है तो देखते हैं यहां पे दो ओवर और हैं और दो ओवर में कितने का स्कोर यहां पे पहुँचता है आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए बने रहिए कैश कर ले को सब्सक्राइब करते रहिए ऐसे ही और यहां पर जो स्कोर है आम गर हम स्कोर क बात करें, 8 over हो चुके हैं, पूरे, 8 over में score पहुँच गया है, 51 runs, विल्पुल 51 run यहाँ पर हो चुके है, और अगली ball हो चुकी है, चालू यहाँ पर और फिर से देखते हैं, इस ball में क्या होता है, तो यहाँ पर फिर से एक और dot ball, तो 8.1 में score जो है, वो जहाँ पहुचा है 51 runs, 4 wicket के नुकसान से, तो 8.1 में score जो है, वो पहुच गया है, और आप लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो 10 over के में जो score है, वो देखते हैं, कहां तक पहुचता है, बिल्कुल बिल्कुल कहां तक पहुचता है, लेकिन बड़ी बात यहाँ कि बहुत ही, यहाँ पर एक दो बन्लेवाजों को यहाँ पर risk अब लेना ही होगा, क्योंकि T20 का ये मुकाबला है, 20-20 overs का ये मुकाबला है, तो कहीं न कहीं जो risk है, वो अब यहाँ पर बन्लेवाजों को लेना ही होगा, और अपने हाथ यहाँ पर खोलने ही होंगे कशिश, बिल्कुल खोलने ही प जाएगी टेहीं आप रात करें दूसरे प्लेयरगी तो और वहाँ बात करें तो चार बॉल में 3 उन्हों ने बनाए में इसी के साथ यहां पर current run rate है साड़े 6 के current rate से यहां पर जो जफना किंग के players हैं वो खेल रहे हैं अग्री ball हो चुकिए चालू सोहेब मलिक strike पर और यहां पर फिर से देखते हैं कि इस ball पर क्या होता है और इस ball पर फिर से wide ball ही हो जाएगी तो यहां पर एक run यहां पर मिल जाएगा 8.2 में score जा पहुँचा है 53 runs 4 wicket के नुकसान से बिल्कुल यहां पर 53 run यहां पर हो चुके हैं लेकिन current run rate के मैं बात करूँ तो बहुत ही यहां पर धीमी current run rate दिखाए दे रही है मात्रिच 6 दश्मलव 3-6 के यहां पर current run rate है आप देखने होगा कि अगली ball पर यहां पर क्या देखने को मिलेगा यहां पर ball फैकी जा चुकी है और यहां पर इस ball पर single आया है यानि कि single आया है और boundaries की दरकार है लेकिन यह दरकार कब खत्म होगी क्योंकि बहुत देर से boundary देखने को नहीं मिले और जब तक T20 में boundaries देखने को नहीं मिलती है तब तक मज़ा भी रहता क्रिकेट का बिल्कुल यहां पर जब तक boundaries नहीं आती है तब तक मज़ा भी रहता है तो यहां पर 8.3 में score जो है वो जा पहुँचाए 54 runs फोर विकेट के नुकसान पर बिल्कुल जिस तरह से हम बात करें है लगातार यहां पर शोयब मलिग है वो क्या संभाद सकते हैं क्या जेके को यह कमेंट बॉक में आप जरूर डालियो और हमें बताइए कि कमेंट्स करते रहिए क्या शोयब मलिग यहां पर जेके को इस संकर से उभाद पाएंगे या नहीं बिल्कुल तो यहां पर अगली बॉल हो चुगी है चालू और फिर से यहां पर डॉर्ट बॉल हो गई है यह तो आठ पॉइंट चार में स्कोर जो है वो जा पहुँचा है अगली बॉल चालू और यहां पर प्लेयर होंगे स्ट्राइक पर तो इस बॉल पर देखते हैं क्या आता है और यहां पर मुझे लगता है एक रन यहां पर मिल जाएगा शोट मानने का प्रयाज जरूर किया गया था लेकिन कहीना कहीं सिंगल यहां पर आया है डॉट बॉल से बढ़िया है सिंगल यहां पर लेते रहे तो 8.5 में स्कोर जो है वो पॉंच चुका है 55 रन्स फोर विकेट के नुकसान पर सोहेब मलिक चार बॉल में यहां पर पांच रन बना चुके हैं और वहीं तिसारा की बात करें तो यहां पर छे बॉल में उन्होंन आपको इसे क्या है तो हमारी साथ लाइव वॉटसेप लिंग पर मेसेच करके हमारे साथ वाटसेप गरूप में भी जोडसकते हैं तो कहीं नहीं जाना है सिर्फ़ सिर्फ कैश कर लेकर साथ जोड़े रहना है और उसी के साथ यहां पर 9 ऑवर हैं वो पूरे हो चुके हैं 9 ओवर में 59 का स्कोर यहां पर हो चुका है तो देखते हैं यहां पर आखरी ओवर है यह आखरी ओवर में कितने का स्कोर आता है इस ओवर में महद 8 रन आई हैं तो आखरी ओवर यहां पर और इसी के साथ देखना होगा कि इस ओवर में कितने का स्कोर यहां पर पहुँच पाता है अभी की बात करें तो 9 ओवर हो चुके हैं पूरे और 59 का स्कोर हो गया है उसी के साथ यहाँ पर अगर हम प्लेयर के परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले गुर्बास जिन्होंने 9 बॉल खेली और सिर्फ एक रन बनाया और उसके बाद कॉट एंड बोल्ड आउट हो गए और उसके बाद अगर हम फर्नैंडो की बात करें तो 9 बॉल में 9 रन इनोंने बनाए 100 के स्ट्राइक रेट से खेले और यह भी LBW हो गए थे अगर हम धरनजय की बात करें तो यह इन्होंने 19 बॉलों में 29 रन बनाए थे आजम खां से यह कॉट आउट हुए प्रदीप ने इनको बोल्ड किया था उसके बाद अगर हम तिम कॉलर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे 6 बॉल में 6 रन उनने बनाए और उसी के साथ यहाँ पर 100 के स्ट्राइक रेट से उन्होंने खेला तो यह तो हमने आपको बताए प्लेयर की परफॉर्मेंस आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए बिलकुल लगातार हम अपडेट जू है वो आप तक शेर कर रहे हैं और टीम का जो स्कूर है वो 59 पर 4 विकिट यहाँ पर हो चुके है और 9 ओवर की यहाँ पर समापती हो चुकी है एक ओवर के बाद में यहाँ पर drinks break होगा और drinks break में यहाँ पर तमाम जो खिलाडी है उनमे आपस में बातचीत होगी कोच भी आजकल ग्राउंड पर आ सकते हैं तो कोच भी यहां पर कुछ ना कुछ डिसकस करते हुए दिखाए देंगे कि टीम का जो अगले 10 ओवर वर्गों किस हिसाब से खेलने हैं जेके को और देखना होगा कि यहां पर जिस तरह से शांदार यहां पर खेला जा रहा है क्रिकेट की तमाम जो अपडेट्स है वो हम आप तक पहुचा रहे हैं लेकिन आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए क्योंकि जो अपडेट्स है वो हम हर बॉल की अपडेट आप तक पहुचा रहे हैं तो जेके की बात करते हैं तो अभ लगातार अच्छा पर्फॉर्म यहां पर करती आई है पिछले चार मैचेस में उन्हों ने जीत दर्च की थी और जिस तरीके से हम बात करते हैं गाले की तो यहां पर वो उसने भी यहां पर तीन मैचेस जीते हैं लेकिन लंका प्रीमियम लीग की आज से शुरुआत हो चुक की जिस तरह से तमाम बॉट्स हैं टमाव अपडेट्स हैं तमाम फिकेट की जो तमाव अपडेट्स हैं वो हम आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं जी कशिछ बिलकुल तो यहां पर जो स्कोर है नौ ओवर हो चुके हैं फूरे तो नो ओवर में 59 का स्कोर यहां पर बन गय आखरी ओवर देखते हैं कि यहां पे किस तरह से रहता है और आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे हैं और सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले के साथ आप लोगों को जुड़े रहना हैं बहुत देरी से जो देखने को मिल रहा है हम बाउंडरी अब तक नहीं आ रही है क्या लगता है विकेड्स के गिरने के बाद में पूरी तरह से दबाव में चली गई है जाफना किंग्स लेकिन अभी हमें ये ध्यान में रखना होगा कि ग्राउंड पर बड़ा खिलाडी है तो बड़ा उलट फेर करने में सक्षम है क्योंकि जिस तरह से उन्होंने T20 मुकाबले खेले हैं और पाकिस्तान के साथ वो खेलते थे तो काफी शांदार उनका प्रदशन रहता था अकेले वो शौर्स मारकर पूरा मैचेस जिता देते थे तो यहां पर भी तक खेल रहे एक रन यहां पर आ जाएगा. तक जारी है लेकिन अभी भी यहां पर boundary नहीं आई है क्या लगता है अगली ओवर्स में यहां पर किस तरह से जो जेके है वो खेलती भी दिखाए देगी हमारे comment box में आप comment करना बिल्कुल ना भूली और हमें यह बताते रहिए कि क्या लगता है आपको कि अगले 10 ओवर में कि स्कोर रहने वाला है यदि इसी तरह करम रहेगा तो क्योंकि 63 रन अब तक बन चुके हैं और 10 ओवर यहां पर चल रहा है तो ऐसे में सवाल यही है कि कितना स्कोर कार्ड यहां पर बना पाते हैं जाफना किंग्स क्योंकि जिस तरह से यहां पर बल्लेवाजे देखने को मिल कई न कई शौट्स वहां पर दिखाए दिये हैं काफी अच्छे शौट्स वहां पर दिखाए दिये थे लेकिन यह देखें फिर से यहां पर सिंगल लेने का प्रयास यहां पर किया जा रहा है और वाकई सिंगल यहां पर अब ले लिया है और स्ट्राइक जो है वो शोएग मलिग पर आ चुकी है शोएग मलिग अभी तक 10 रन बनाए है 6 बॉले अब तक उन्हों ने खेली है और 1 चौका अभी तक लगाया है यानि कि दूसरी तरफ बात करें तो यहाँ पर परेरा यहाँ पर नौन स्क्राइक पर खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं और अभी तक उन्हों ने 8 रन बनाए है 9 बॉल अब तक खेल चुके हैं और एक भी बाउंडरी अब तक नहीं लगाई है और डिंक्स से पहले आखरी बॉल पर क्या होता है यह देखना होगा क्योंकि डिंक्स की यहाँ पर अब शुरुआत होने वाली है डिंक्स यहाँ पर होने वाली हैं इसी बीच हम बात करते हैं बलिक की शोयग मलिक के पास में यहाँ पर स्ट्राइक है तो आखरी बोल पर क्या होने वाला है डिंक्स से पहले यह हम आपको बता रहे हैं और यह बॉल जो है वो अप खेल लिया है और फिर सेल्स यहाँ पर डबल लिया है और यहाँ पर इसी के साथ ओवर की समापती यहाँ पर हो चुकी है 10 ओवर में अब तक 66 रन आ चुके है और 4 विकेट अब तक गिर चुके है ऐसे में देखना होगा कि अगले 10 उवर में कितने रंस यहां पर जापना किंग्स बना पाती है क्योंकि पूरी तरह से दबाव में खेल रही है लेकिन जो शोयव मलिक है बड़ा खिलाडी आपके पास अभी तक ग्राउंड पर मौजूद है आपको क्या लगता है शोयव मलिक कितने रं बनाएंगे क्या उनकी 50 हो पाएगे क्या वे जापना किंग को इस संकर से उभार पाएंगे तो हमारे कमेंट्स वोक्स में जाके कमेंट्स तो जरूर कीजिए आप क्योंकि कैश करने में हर बोल का अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं इसलिए आपको ये बताना बेहत ज़्यादा जरूरी है कि कितने रंस यहाँ पर आएंगे और कितने रंस यहाँ पर बनते हुए दिखाए देंगे बिलकुल कैश करने को आप सब्सक्राइब करते रहे हैं क्योंकि लंका प्रीमियम लीग के हर बॉल हर मैच आप तक पहुंचा रहे हैं और हर यहाँ पर दिखाए देएगी और देखें ड्रिंग्स के बाद में यहाँ पर मैच की शुरुआत हो चुकी है पहला रन अब तक आ चुका है यहाँ पर पहले बात करें ड्रिंग्स के बाद में पहले ओवर की तो यहाँ पर एक यहाँ पर रन आ चुका है 67 का स्कोर यहाँ अब तक हो चुका है और चार विकेट के नुपसान अब तक जाफना किंग्स को हो चुके हैं ऐसे में अब देखना होगा कि इस ओवर में क्या बड़े यहां पर शॉट लगते हैं यह नहीं क्योंकि बाउंडरीस काफी देर से हमने देखी नहीं है जिस हिसाब से मैं बात करू तो अभी भी यहां पर बाउंडरीस की यहां पर दरकार जरूर देखने को मिलेगी ऐसे में अब देखी एक बार फिर से यहां पर शॉट बार्टने का प्रयास लेकिन यहां पर फिर से डॉट बॉल खेननी पड़ेगी शोए मलीक को परेरा नौन स्ट्राइक पर मौजूद है लेकिन परेरा ने अभी भी यहां पर काफी कम रन्स बनाए हैं महज 9 रन बनाए हैं तो उन्हें भी हाथ खोलने का मौका अब मिलना वाला है क्योंकि अब 10-11 ओवर अव हो चुके हैं तो ऐसे मैं हाथ जरूर खोलने चाहिए दोन पर जीजी का जो प्रतिशत है वो 66 फीजदी यहां पर दिखाई दे रहा है और जेके के मैं बात करूँ तो यहां पर 34 फीजदी यहां पर जेके का जीत का प्रतिशत अभी दिखाई दे रहा है हाला कि यह आखलन अभी नहीं किया जा सकता है क्योंकि जब तक दूसरी पारी की शुरुवात नहीं होती है तब तक कहीं न कहीं जो जीत का प्रतिशत है वो जरूर अभी आकलन नहीं किया जा सकता है क्योंकि पिछले मैच में हमने इंडिया वर्सिस बांगलादेश के बीच में जब मैच हुआ था उसमें देखा था कि बड़ा उलट फेर हुआ था आखर प्रतिश को जीत दर्च करवाई था और इंडिया बुरी तरह से हारा था चार ओवर बचे रहने के बाद भी तो देखिए अभी हम बात कर रहे हैं कि एक यहां पर रन लिया है इस ओवर में महज अभी तक बहुत कम रन्स यहां पर आये हैं सिंगल सी यहां पर देखने को मि देखिए सिंगल एक पर फिर से यहां पर सिंगल लिया है क्या आखरी बॉल में परेरा यहां पर फिर से शौट मारने का प्रयास करते हैं या नहीं यह देखना वाले बड़ा दिल्चस्प होगा देखिए देडी सिल्वा जो था वो भी शांदार खेल रहे थे यहां पर करते हुए यहां पर दिखाई दे रहे हैं बलीक और परेरा पीस पर मौझूद है स्ट्राइक सीधा परेरा के आखरी बॉल में क्या होता है परेरा सामने खेल रहे हैं और फिर से यहां पर उठाने का प्रयास जरूर किया गया था लेकिन बैट पर आई नहीं और वाइड ब पहली यहां पर फस्ट यहां पर बाउंस दी गई है एंपायर ने फस्ट बाउंस यहां पर एंपायर ने दी गई है पूरे मैच में अभी तक और अभी यहां पर आखरी बॉल यहां पर की है लेकिन आखरी बॉल में डॉट बॉल यहां पर खेली है परेरा ने और जिस तरहें से हम बात कर रहे हैं लगातार यहां पर कैश कल्डे को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यह बड़ा मौका है आपके पास फैंटेसी 11, ट्रीम 11 बनाने का और हमारे मैचेस देखने का तो कहा जा रहे हैं आप यहां पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और हमारे चैनल पे आप पलपल की क्रिकेट की अफडेट स्री लंका प्रीमियम लीग और बिग बैश प्रीमियम लीग जो है वो अब शुरू होने वाला है तो बहुत बड़ा मुकाबला होने वाला है तो आप कहा जा रहे हैं हमारे साथ यहां पर आप बने रहे ए कॉमेंट बॉक्स में आप कॉमेंट जरूर करते रहे और लगातार क्रिकेट अफडेट्स हमारे साथ देखते रहे यह 41 रन यहां पर हो चुके हैं चार विगेट के नुकसान पर 11 ओवर यहां पर समाप हो चुके हैं 9 ओवर का खेल अभी भी बाती है किस तरहे से यहां पर खेलेंगे और 11 ओवर में यहां पर Carvay यहां पर Spinballing यहां पर लाये गए है Spinballer की मैं बात करूँ तो यहाँ पर तरंगा को यहाँ पर स्प्रिंग बॉलिंग के लिए लाया गया है ऐसे में यह देखना होगा कि क्या जिस तरह से 1.1 ओवर यहाँ पर हो चुका है और जिस तरह से 8 रन यहाँ पर अब तक बन चुके है Economic Run Rate के मैं बात करूँ तो यहाँ पर 6.86 के Economic Run Rate से हैं हम यहाँ पर 15 और 20 ओवर तक तो यहाँ पर यह बताते हैं Projected Score यदि ऐसे ही खेलते रहे तो 128 के आसपास Score जा सकता है और यहाँ पर 7 Runs ज्यादी प्रती ओवर बनाते हैं तो 133 के आसपास का Score जाता है यानि की 133 के पार क्या जो टीम है वो पहुचा सकेगी या नहीं यह बड़ा सवाल है लेकिन कहीं न कहीं जो चोई बली गोर परेरा है उनको अपने हाथ खोनने ही पड़ेंगे क्योंकि Overs है वो अब लगातार यहाँ पर बढ़ते जा रही है Current Run Rate है वो काफी नीचे आ रही है और जिस तरह से यहाँ पर Shorts लग रहे हैं तो काफी यहाँ पर कम Shorts, काफी कम Boundaries यहाँ पर देखने को मिल रही है पूरी तरह से बांदे रखा है अब तक यहाँ पर गाले की जो टीम है बहुत ही शांदार यहाँ पर प्रदेशन करती हुई दिखाए दे रही है देखे तरंगा जो के यहाँ पर Shri Lanka से खेलते हैं तरंगा उन्होंने शांदार परफॉर्म करा है और इंटरनेशनल क्रिकेट में भी उन्होंने शांदार प्रदेशन किया है और एक बार फिर से देखे है यहाँ पर शौट उठा के खेला है और सीधा सीमा रेखा के बार यहाँ पर चार रन आपको देखने को मिल रहे हैं ऐसे में आप देखना होगा कि क्या यहाँ पर अगले ओवर्स में किस तरह के रन आपको दिखाई देंगे अठटर रन यहाँ पर हो चुके हैं चार विकिट के नुकसान अब तक हो चुका है और बारा ओवर यहाँ पर होने वाले हैं आफ्टरी बॉल यहाँ आप डाल रहे डानने वाले हैं ऐसे में देखना होगा कि आखरी जो बॉल है उस पर कितने रंस यहां पर आते हैं यह देखिए सिंगल यहां पर लिया है और 12 ओवर की समापतिय अब तक हो चुकी है और 79 पर 4 का स्कोर यहां पर लंक का प्रीमियम लीग में जेके का हो चुका है पहला मैच य गर गाले की में बात करूं तो यहां पर शानदर बॉलिंग यहां पर गाले करती हूं दिखाई देर ही है लेकिन यहां कितने रंस यहां पर आते हैं कितने विकेट तरवे तक गेटे हैं यह यहाँ पर देखना होगा क्योंकि जिस तरहे से बात कर रहे हैं हम लगातार लंक का प्रीमियम लीग के हर बॉल की तो हर मैच की यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं और पल-पल की जो अपडेटस हैं वो आप तक पहुचा रहे हैं तो आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप करते रहिए और लगाता जो फ्रिकेट की अपडेट है वो हम आप तक पहुचा रहे हैं तो तमाम जो अपडेट है वो हम आप तक पंग्चा रहे हैं और देखिए तेरवे ओवर की यहाँ पर शुरुआत हो चुकी है और तेरवा ओवर यहाँ पर यहाँ पर शुरू हो गया है 79 का स्कोर यहाँ पर और यह देखिए बड़ा विकेट यहाँ पर मिला है तो कहीं न कहीं जो सवाल है वो यहीं है को यहाँ पर आउट होते हुए दिखाई दे रहे हैं क्या लगता है कशीज बहुत ही जादा विकेट सब तक गिर चुके है और परेरा जो कि एक्सपिरियंस प 79 रन्स पांच विकेट के नुकसान से और यहाँ पर जिस तरह से परेरा का विकेट गया है तो इन्होंने 16 बॉल में 16 रन बनाए थे और यह उसके बाद कॉट आउट हो चुके हैं तो अब देखते हैं यहाँ पर किस तरह से स्कोर जो है वो बन पाता है आप लोग हमारे 79 का स्कोर यहाँ पर हो चुका है और अब देखने वाली बात होगी कि स्कोर जो है वो कहां तक जाता है और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा-फट से कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर अगर हम बात करे स्कोर की तो 12.8 में महस 79 का स्कोर बनाया है और यहाँ पर न्यू बेट्समैन जो है वो आ चुके हैं वेल लेस और अब देखते हैं कि यहाँ पर यह कितना कमाल दिखाते हैं और कहां तक यह स्कोर को पहुचा पाते हैं और अगर आपने अभी तक कैश करले को सब्सक्राइब नहीं क कि देखते हैं क्या होता है और यहाँ पर डॉट बॉल जा चुकी है यह तो यह पहली बॉल हो चुकी है डॉट और अब यहाँ पर 12.2 में 79 का स्कोर 5 विकेट के नुकसान से अगली बॉल चालू फिर से और यहाँ पर इस बॉल पर फिर से वाइड बॉल हो जाएगी तो 12.2 में 80 का स्कोर हो चुका है 5 विकेट यहाँ पर जा चुके हैं और आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए बने रहिए पूरे स्कोर से हम आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे अगली बॉल फिर से चालू और यहाँ पर फिर से डॉट बॉल तो 12.3 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 81 रन्स यहाँ पर एक रन उस बॉल पर मिल जाएगा तो 12.3 में स्कोर जा पहुचा है 81 रन्स पांच विकेट के नुकसान से तो 12.3 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 81 रन्स पांच विकेट के नुकसान से अगली बॉल हो चुकी है यहाँ पर चालू तो इस बॉल पर देखने वाली बात होगी और फिर से एक और वाइड बॉल तो यहाँ पर एक रन मिल जाएगा तो 12.3 में 82 का स्कोर पांच विके हैं अगली बॉल चालू फिर से और यहाँ पर इस बॉल में फिर से एक और रन यहाँ पर मिल जाएगा तो 12.4 में 84 का स्कोर हो चुका है और पांच विकेट यहाँ पर जा चुके हैं आप लोग हमारे साथ लगारतार जुड़े रहिए बैतरीन क्रिकेट यूजर एक्सपीर रहना है कैश कर लेके साथ यहाँ पर सोहेव मलिक की बात करें तो 15 बॉल में 18 रन बना चुके हैं और वहीं वेल एच की बात की जाए तो यहाँ पर दो बॉल में एक रन इन्होंने बनाया अगली बॉल चालू मलिक होंगे स्ट्राइक पर और इस बॉल में देखते हैं क्या स्कोर जा पहुचा है 84 रंस अगली बॉल चालू यहां पर फिर से मलिक होंगे स्ट्राइक पर और उसी के साथ फिर से टॉट बॉल तो यहाँ पर 13 ओवर हो चुके हैं पूरे और 84 का स्कोर यहाँ पर हो चुका है आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए बने रहिए और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए और कहीं नहीं जाना है सिर्फ हमारे साथ जुड़े रहना है और आप हमें यहाँ पर फॉलो भी कर सकते हैं यहाँ पर फैन अरविंद अरोरा जी का कहना है कि 15 ओवर में 98 का स्कोर हो जाएगा तो यहाँ पर अगर मुझे लगता है कि 15 ओवर में भी यही 98 यह 97 ही रहने वाला है तो देखते हैं यहाँ पर और यहाँ पर 13 ओवर हो चुके हैं पूरी तो 13 ओवर में 84 का स्कोर 5 विकिट के नुकसान से और इसी के साथ यहाँ पर आप लोग हमारे साथ जुड़े रही है राजकुमार राज का कहना है कि 135 जायेगा देखते हैं बिल्कुल राज जी आप हमारे साथ बने रही है हम भी आपके साथ पूरे मैच में लाइव जुड़े हुए है स्कोर से हम आपको अपडेट करते रहेंगे अगली बॉल इसी के साथ चालू हो चुकी और यहाँ पे शांदार चार रन यहाँ पर मिल जाएंगे तो तेरा पॉइंट एक में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 88 रन्स 5 विकेट के नुकसान पर तो यहाँ पर चार रन बहुती शांदार चौका लगा है यहाँ पर रामू चोवन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं हेलो रामू जी और यहाँ पर इनका कहना है कि 15 होवर में सौ का स्कोर बनेगा तो बिल्कुल देखते हैं रामू जी आप भी हमारे साथ लगातार जुड़े रहे बने रहे कहीं नहीं जाना है सिर्फ कैश कर ले के साथ जुड़े रहना है एक शांदार चार रन यहाँ पे मिल जाएंगे तो तेरा पॉइंट एक में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 88 रन्स और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए बिल्कूर बने रही है हमारे साथ तो चार रन यहाँ पे मिल जाएंगे तेरा पॉइंट दो में 92 का स्कोर हो चुका है अगली बॉल फिर से चालू और इस बॉल में देखते हैं क्या होता है और इस बॉल में फिर से एक और शांदार चार रन मिल जाएंगे तो तेरा पॉइंट दो में स्कोर जो है वो जा पॉँचा है 96 रन्स तो यहाँ पर फैन अर्विंद अरोरा जी यह तो पेंदरा ओवर से पहले ही 96 पॉँच चुका है तो यहाँ पर देखते हैं क्या होता है स्कोर 15 ओवर में कहां तक पहुच पाता है आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रही है बने रही है आप कही ना कहीं जो टीम है वो फॉँच में नजर आ चुकी है तो 13.3 में 96 का स्कोर और सी के साथ फिर से हो चुकी है बॉल चालू और इस बॉल में फिर से एक रन मिल जाएगा तो 13.4 में स्कोर जा पहुचा है 97 रन्स 5 विकेट के नुकसान पर और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजे और हमने आपको लाइफ चैट में वारे टेलिग्राम की लिंक भी दी हुई है आप हमारा गृप जो है वो जोईन कर सकते हैं इसी के साथ अगली बॉल चालू और यहां पर फिर से एक रन तो तेरा पॉइंट पांच में स्कोर जा पहुंचा है 98 रन्स 5 विकिट के नुकसान पर और आप लोग अमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं बने हुए हैं ऐसे ही जुड़े रहिए बने रहिए और अगर आपने कैश कर ले को सब्सक्राइ कर लीजे इसी के साथ अगली बॉल चालू और फिर से यहां पर देखते हैं क्या होता है तो एक रन यहां पर मिल जाएगा तो यहां पर जो स्कोर है वो जा पहुंचा है 14 ओवर हो चुके हैं पूरे 99 का स्कोर यहां पर हो गया है आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े पूरे मैच का हाल हम आपको बताते रहेंगे और यहां पर 14 ओवर हो चुके हैं पूरे और इसी के साथ 6 ओवर महज बचे हैं तो देखते हैं यहां पर 6 ओवर में और जो स्कोर है वो कहां तक पहुंचता है आप लोग लाइफ चैट में जुड़कर हमें बताईए कि क्या ल ओवर में 50 रन आने की उमीद है 50 ओवर शायद आ सकते हैं तो 14 ओवर हो चुके हैं पूरे और 99 का स्कोर हो गया है और इसी के साथ 6 ओवर शेष हैं अगली बॉल यहां पर हो चुकी है चालू और यहां पर फिर से एक रन मिल जाएगा तो 14 पॉइंट एक में स्कोर जो है वो 100 रन यहां पर हो गए है 100 रन यहां पर टीम ने बना लिये हैं और अब देखते हैं क्या होता है इसी के साथ 14 ओवर एक में 100 का स्कोर 5 विकेट के नुकसान से तो यहां पर 15 ओवर में यहां से 5 बॉल 6 है तो देखते हैं स्कोर का अधक पहुचता है अगली बॉल चालू फिर से डॉट बॉल हो जाएगी है तो कोई रन इस पे नहीं मिलेगा 14.2 में स्कोर जा पहुचा है 100 रन 5 विकेट के नुकसान से और अब यहां पर अगली बॉल चालू फिर से और इस बॉल पर क्या होता है एक रन यहां पर मिल जाएगा तो 14.3 में जो स्कोर है वो जा पहुचा है 101 रन इसी के साथ यहां से 3 बॉल 6 है तो 3 बॉलों में और स्कोर कहा तक पहुचता है मुझे लगता है कि यहाँ पे जो score है तीन बॉलों में शायद तीन या चार रन ही आने वाले हैं अगर डॉट बॉल नहीं होती है क्या होता है अगली बॉल चालू फिर से और यहाँ पर इस बॉल में आ जाएगा एक रन तो 14.4 में जा पहुचा है यह score 102 का 5 विकेट यहाँ पर लग चुके हैं तो देखते हैं यहाँ से दो बॉल शेश हैं और दो बॉलों में और जो score है वो कहां तक पहुचता है आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रही है और अगर आपने कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है रामुजी 20 ओबर में 161 रहने वाला है और राजकुमार ज स्कोर जो है वो जा पहुचा है 103 रन पांच विकेट के नुकसान से और यहाँ पर इस ओवर की आखरी बॉल तो देखते हैं इस क्या होता है आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रही है बने रही है और सब्सक्राइब करते रही अगली बॉल आखरी बॉल इस ओवर की और यहाँ पर देखते हैं इस बॉल पर क्या रंग लाते हैं और यहाँ पर एक और शांदार चार रन यहाँ पर मिल जाएंगे तो 15 ओवर में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 107 रन 15 ओवर में 107 का स्कोर यहाँ पर जिस तरह से शुरुवात हुई थी तो लग रहा था कि कही न कहीं मुश्किल हो सकता है यहाँ पर जफना किंग्स के लिए स्कोर बनाना लेकिन अब जिस तरीके से फॉर्म में आती नजर आ रही है टीम तो यह जो स्कोर है वो 20 ओबर में जाद से जाद मुझे लगता है कि यहाँ पर जो 20 ओबर में स्कोर है वो 1500 पार कर जाएगा तो आप लोग अमारे साथ लगातार जुड़े रहे बने रहे और अगर आपने कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है यहाँ पर अमारे साथ सोनु जी जुड़ चुके हैं हेलो सोनू जी बिलकुल आपका स्वागत है कैश कर ले में ऐसे हमारे साथ लगातार आप सबी लोग जुड़े रहें सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले आपको देखना है जुड़े रहना है कैश कर ले के साथ और यहाँ पर जो 15 ओवर हो हैं वो हो चुके हैं पूरे तो देखते ह हैं कि यहाँ पर क्या स्कोर कहां तक पहुंचता है आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे हैं अगली बॉल यहाँ पर तो 15 ओवर में जो स्कोर है वो जा पहुंचा है 107 रन 5 विकेट के नुकसान से बिल्कुल 5 विकेट का यहाँ पर नुकसान हो चुका है और 107 रन यहाँ पर अब तक बन चुके है टीम के लेकिन कहीं न कहीं जो टी 20 का रोमांच है वो अब तक दिखाई नहीं दिया है पूरे यहाँ पर अब तक की मैच की बात करें लेकिन पिछले ओवर्स की मैं बात करूँ तो पिछले ओवर्स में जरूर यहाँ पर जो रन्स है वो देखने को मिले थे और यहाँ पर जो और यह देखिए पहली बॉल पर यहाँ पर सिंगल लिया है और सिंगल के साथ में ही यहाँ पर जो टीम का जो इसकोर हो चला है वो 108 पर 5 का यहाँ पर score हो चला है और जिस तरीके से मैं बात कर रहा हूँ लगातार टीम के score की तो team का जो score है वो यहाँ पर हो चला है मात्र 108 रन यहाँ पर team के हो चुके है current run rate की मैं बात करूँ तो यहाँ पर 7.2 का current run rate अब तक हो चुका है और सबसे खास बात यह है कि अभी भी यहां पर शोई मलिक टीम में मौजूद है यदि कि अभी वो ग्राउंड पर मौजूद है तो ऐसे में देखना यही है कि किस तरह से यह जो कह सकते हैं कि अप्डेट्स है वो हम आप तक पहुँचा रहे हैं लाइव अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं सीधे दोर पर और इसलिए हमें कमेंट्स कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और हमें बताते रहिए कि क्रिकेट के दुनिया में किस तरह से जो तमाव अपडेट्स है वो हम आपको बता रहे हैं तो इसलिए हमें कमेंट्स कीज मैच का स्कोर कहां तक पहुँच पाता है और शोयव मलिक के बात करते हैं तो शोयव मलिक ने अभी तक महज 22 रन बनाए है और 22 यहाँ पर बॉले खेली है यानि कि उनका काफी जो अभी तक उनके बल्ले से रन आने चाहिए थे वो यहाँ पर देखने को नहीं मिले हैं दूसर 12 रन अब तक वियलेंस ने बनाए है 12 बॉले अब तक वे खेल चुके हैं दिखिए अभी यहाँ पर तीन बाउंडरी वियलेंस ने जबूर बनाई है वो शोयव मलिक से काफी तेज खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं लेकिन शोयव मलिक का जो एक्सक्रियेंस है वो बहुत बड़ा एक्सक्रियेंस यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो ऐसे में सवाल यही है कि किस तरह से जो बल्ले बाजी हो रही है वो यहाँ पर अभी भी फास्ट नहीं हो रही है यह देखिए फिर से यहाँ पर सिंगल रन लेने का प्रयास किया गया और यह प्रयास यहाँ पर स यहां पर over हो चुके हैं और current run rate की मैं बात करूँ तो 7.02 की current run rate अब तक हो चुकी है और jk की मैं बात करूँ तो jk ने यहां पर जिस तरह से 111 run का यहां पर अब तक score हो चुका है और यहां पर इस over की आखरी ball अब तक हो चुकी है तो score कहां तक जाएगा और मुझे लगता है कि यह score यदि 130 या 40 के आसपास का जो 20 का score है वो हमें यहां पर आपको दिखाई देगा तो हमारे comment box में जाईए और आप बताते रहिए कि कितना score टीम का जाता है और कितना यहां पर जो लंक का premium league का जो पहला match है जापना किंग वो कितने runs यहां पर बना पाती है आखरी ball पर यहां पर single लेने का प्रयास और यह प्रयास पुरी तरह सेज सपल रहा है 112 run पर यहां पर score हो चुका है 16 over की यहां पर समापती हो गई है और अब यहां पर 4 over और मिलेंगे और यह देखिए यहां पर time out हो चुका है और यहां अभी अभी खिलाडी ने गैनबाल ने यहां पर अभी उन्होंने अपील जरूर की थी लेकिन अपील जो है वो यहां पर सफल नहीं रही और यहां पर time out भी हो चुका है यानि कि आप 16 over की यहां पर आखरी बोल थी 16 over अब समापती हो चुका है और 16 over की समापती के साथ ही यहां पर score हो चला है 112 run current run rate की मैं बात करूँ तो current run rate भी यहां पर हो गई है 7.0 की current run rate हमें आपको दिखाई दे रही ही है 17 over यहां पर शुरू होने वाला है 17 over में कितने runs बनते हैं और कितने यहां पर score card में runs बन पाते हैं score card कितना पहुँच पाता है यह सवाल है तो तमाम जो cricket lovers है वो हमारे साथ जुड़े रहिए subscribe करते रहिए हमारे cash कर ले channel को और जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं लगातार प्रयास की तो लगातार प्रयास जरूर किया जा रहा है हवा में shots भी जा रहे हैं लेकिन जो ball हो रही है वो काफी शांदार यहां पर ball है वो यह end प्रदीप करते हुए दिखाई दे रहे हैं और end प्रदीप की मैं बात करूँ तो end प्रदीप ने भी यहां पर अच्छी ball की है और यहां जो ground है वो ground काफी यहां पर fast pitches है 112 run का score यहां पर हो चुका है 130 या 140 run का score होगा वो यहां पर कम score माना जाएगा क्योंकि जो दूसरे team है उसके पास भी यहां पर शांदार बल्लेवाज है और rounders यहां पर team में मौझूद है और game बाजो की force तो आप देखी रहे हैं कि किस तरह से यह दबाओं में रखा है पूरी तरह से बांदे रखा है खुल कर खेलने का प्रयाज जो है वो बल्लेवाज यहां पर जेके के करते हुए दिखाई नहीं दिये है तो इसलिए हम कह रहे हैं कि लगातार हमारे crashing को subscribe आप जलूर कर लिजिए क्योंकि cricket की हर ball का visualization आप तक पहुचा रहे हैं तो इसलिए हमारे canal को lagataar subscribe आप करते रहे जेके की score की मैं बात करूं तो यहाँ अभी भी over शुरू नहीं हुआ है सत्रवे ओवर की शुरुवात यहां पर कब होगी क्योंकि जिस तड़हे से यह खेल जो है वो अब इंट्रेस्टिंग हो जाएगा चार ओवर आखरी के चार ओवर में कितनी रणों की बरसात होती है लेकिन लगता नहीं है कि अभी भी बरसात होगी दो रन यहां पर लिए हैं बाउंडरीस का यहां पर जिक्र हम कर रहे हैं कि बाउंडरीस कब आएगी लेकिन प्रयास जरूर किया जा रहा है लेकिन अभी यह प्रयास अफल नहीं हो रहा है एक सो चौदा रन का स्कोल यहां पर हो चुका है और पांच विकेट के नुकसान अब तक टीम को हो चुका है शोएब मलिक यहां पर स्ट्राइक पर मौजूद है 26 रन उन्होंने बनाए है पांच विकेट यहां पर नुकसान हो चुका है टीम को और एक चौका उन्होंने अ मलिक ने उठा के खेला है और ये शांदार शौट लगाया है चौका जिस तरह से हम बात कर रहे थे कि लगातार जो शोईब मलिक के बल्ले से अभी तक खामूशी दिखाई दे रही है वो खामूशी कहीं न कहीं तूटी है और यहां पर बाउंडरी लगती हुई हमें ने धाई दे रही है यानि कि जिस तहे का प्रयास वो लगातार कर रहे थे वो प्रयास अब कहीं न कहीं सफल होता हुआ दिखाई दे रहा है और एक बार फिर से ये हवा में और बड़ा विकित अपना विकित खो बैठे solly बलिक यहां पर बहुत बड़ा विकित यहां पर शोय मलिग ने खोया है और चौका मानने का पूरी तरह से प्रयास किया गया था लेकिन इसी बीच अपना विकिट गवा बैठे और बहुत बड़ा विकिट ये जेकेक ने खोया है और देखिए पूरी तरह से प्रयास किया गया था कि संकट से कैसे उभारा जाए लेकिन व लगातार कह रहे थे कि कहीं न कहीं रिस्क जरूर लेना होगा लेकिन इसी रिस्क के बीच में अब यहाँ पर कैच आउट यहाँ पर मलिक हो गए है और मलिक की जगे अब कौन यहाँ पर आता है यह देखना दिल्चस्थ होगा 49 रन की पार्टनेशिब इन दोने बनलेवाजों के बीच में हुई है जिननोंने मातरे 26 बॉलों में 45 रन बनाये हैं और यहाँ पर बात करें एहमद की तो उन्होंने यहाँ पर बॉलिंग की है और एहमद ने यहाँ पर इस ओवर में रन जरूर लुटाये हैं एक छक्का उनके ओवर में आया है और पहला ओवर कर रहे थे और पहले ही वी ओवर में यहाँ पर विकेट अपने नाम किया है और Jams Fuller जो है वो नए बंधबाज के रूप में यहाँ पर ground पर मौजूद है और strike पर है और फुलर यहाँ पर कितने रन बनाते हैं ये देखना होगा क्योंकि टीम को अभी रन्स की बहुत ज़्यादा जरूरत है फुलर ने आते ही अपना खाता खोल लिया है पहली गेन पर अपना खाता खोल लिया विलेंस की मैं बात करता हूँ तो उन्होंने अभी तक 19 रन सवाल है कि क्या खुलकर खेलती है जाकना किंग्स या फिर दबाव में क्योंकि जो गैले ग्लेडियर्स की जो टीम की हम बात करते हैं तो यहाँ पर शांदार गैनबाजी यहाँ पर करते हुई दिखाए देरिये देखें यहाँ एक दो ओवर्स में बाउंडरी जरूर आती जो थम जाते हैं और रंस जो है वो काफी यहाँ पर और देखिए एक और विकेट बहुत बड़ा विकेट यहाँ पर गिरा है फुलर एक बार फिर से यहाँ पर देखिए सात्वा विकेट इसी ओवर में जो है दो विकेट यहाँ पर टीम को मिले हैं और फुलर यहाँ पर आउट हो गए है और एहमद की यहाँ पर शांदार गेनबाजी हमें देखने को मिली है आई एहमद जो है उन्होंने आठ रन पर यहाँ पर दो विकेट लिये है और कैच आउट यहाँ पर दिया गया है बहुत बड़ा विकेट यहाँ पर जिस तरीके से खेलती भी दिखाई दे रही थी जाफना किंग्स तो जाफना किंग्स जो है वो अब बैक फुट पर यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है क्योंकि 120 रन यहाँ पर बने है साथ विकेट के नुपसान पर तो क्या 140 के आसपास का स्कोर यहाँ पर बन पाता है या नहीं यह देखना बड़ा दिल्चस्प होगा आख़ी के 3 ओवर यहाँ पर बाकी है आख़ी के 3 ओवर में कितने रन्स यहाँ पर बन पाते हैं और कितने यहाँ पर जो विकेट्स है वो हमें दिखाई देते हैं यह देखना बड़ा सवाल होगा नए बल्लेवाज के रूप में यहाँ पर विजय कामता जो है वो यहाँ पर नए बल्लेवाज के रूप में यहाँ पर आपको दिखाई देंगे और यह अपने बल्ले से कितना जादू दिखा पाते हैं क्योंकि अब यहाँ पर टीम के पास में पुछले बल्लेवाज ही कुमी का निवाते हैं तो इतना experience उनको नहीं है बल्लेवाजी के रूप में ऐसे में देखना होगा कि कितने यहां runs बन पाते हैं 120 रन अभी तक बने हैं 7 विकेट के नुकसान पर 17 ओवर अब तक हो चुके हैं पहली गेंद यहां पर 28 ओवर की डाल चुके हैं और current run rate अब लग के सामने दिखाई दे रहा है और crease पर यहां पर मौजूद है हमारे वेलेंगजर जो है वो टीम के यहां पर मौजूद है और उन्होंने अभी चौका जर दिया है दिए शांदार चौका जिस तरह से हम चौके की बात कर रहे थे लगाता और boundaries की बात कर रहे थे तो वो boundary अब आपर देखना होगा कि अगले दो ओर में कितने रण आ पाते हैं किया 140 या 150 का स्कोर है वो यहां पर पहुँच पाता है या नहीं है देखिये अगली ball फिर से यहां पर फैकने पैक की गई है और देखना होगा कि यहां पर प्ले वाजयों को और शांदार यहाँ पर गेनबाजी जो है वो करते हुए रियास जो है वो यहाँ पर गेनबाजी कर रहे हैं और चौथा ओवर अपना फैक रहे हैं और एक यहाँ पर उन्होंने विकिट लिया है मातर गुनिस रन देखकर काफी किफायती गेनबाजी करते हुए दिखाई दे रहे हैं डबलू रियास तो डबलू रियास की आगे की बॉल में क्या वे विकिट ले पाते हैं या नहीं ये देखना होगा दो रन फिर से आए है टीम के खाते में और जाप्ना किंग्स के खाते में अभी तक दो रन्स और बन पाए हैं लेकिन अभी दो ओवर और बाखी है क्या इन दो ओवर्स में रंस बड़े मिल पाते है क्योंकि आखरी के ओवर में देखने को मिलता है कि बड़े ओवर कहीं न कहीं मिल जाते है टीम को लेकिन दूसरी तरफ हम बात करें तो खिलाडी यहाँ पर मौजूद नहीं है प्लेयर्स की यहाँ पर मौजूद की नहीं है बल्लेबाज अब टीम के साथ यहाँ पर सभी पैवेलियन लौट चुके है इसलिए हम बात कर रहे हैं कि लगातार स्कोर कितना पहुँच पाते हैं बोर्ड पर स्कोर कितना यहाँ पर देखने को मिलेगा 130 रन का स्कोर अब तक हो चुका है और यहाँ पर आखरी बोल का देखने होगा कि आखरी बोल पर कितना रन यहाँ पर आपाते हैं साथ विकिट अब तक गिट चुके हैं टीम के और आखरी बोल यहाँ पर खेलने का प्रयास किया जा रहा है और ये देखिए फिर से बड़ा विकेट यहाँ पर बाउंडरी मारने का पूरी तरह से प्रयास किया गया था लेकिन 130 रन पर 8 विकेट अब तक गिर चुके हैं टीम कर जाफना किंग्स जो है वो उसका स्कोर कही ना कही जो है वो अब कह सकते हैं 130 पर 8 और मेरे साथ यहाँ पर जूट चुके हैं वरुण वरुण यह 130 पर 8 विकेट इतनी धराशाई इतनी बुरी तरह से यहाँ पर धराशाई होती है दिखाए देरे जाफना किंग्स देखिए कही न कहीं यह जो CP लंगा प्रीमेर लीग है यह बहुत ही जादा दिल्चस्प होती भी जा रहा है और आप देख रहे हैं कि कितना जबर्दस्त यह मैच होता जा रहा है आपके साथ लगातार आशीश कशेश हम सब लोग बने हुए और आपको एक एक पल की जानकारी दे रहे हैं इसलिए कैश करने को आपको बिल्कुल सब्सक्राइब तेजी से कर लेना है और ये जो जबरदस्त मैच आप देख पा रहे हैं इस जबरदस्त मैच को इसी तरीके से लगातार और शांदार तरीके से आपको देखते जाना है यहाँ पर मैं आपको बता दू कि जिस तरीके से जाफना किंग्स और गलीग एडियेटर्स खेल रहे हैं उससे साफ तर्पर पाता चल रहा है आठ विकेट डाउन मात एक सो तीस रन मना कर अठारा ओवर पर कहीं न कहीं बहुत ही जबरदस्त बोलिंग और क्या कहें आशिश इसको जबरदस्त बोलिंग कहें या फिर कहीं न कहीं एक धराशाई होती हुई बैटिंग देखिए जबरदस बॉलिंग का ही नजारा है क्योंकि जिस तरह का पिच है जिस तरह का ग्राउंड है तो काफी अच्छा बैटिंग पिच है लेकिन कई न कई जो बैटिंग है वो कई न कई ठीक तरह से हो नहीं पाई है शोएप मली कितना experience जो पाकिस्तानी खिलाडी है वो टीम के कभी कप्तान रहे है पाकिस्तान की लेकिन कई न कई न कई वो भी आज पूरी तरह से सफल नहीं हो पाई है वरुन और जिस तरह से उनके कयास लगाया जा रहा है थी कि गरगन चुम्बी वो चक्के लगाएंगे च गेंद गई फिर से डॉट बॉल डॉट पे डॉट महेश टिक्षना से ये बिलकुल उमीद की जा सकती क्योंकि ये तो टेल इंडर है किस तरीके से ये मैच आगे बढ़ रहा है बिलकुल बाउंटरी नहीं लग रही है इस तरीके के ये मैच अगर हुए तो टी ट्वेंटी का जस्बार रह कहा जाएगा करेंट रूरेट साथ दर्शमलव एक पांच की और 131 पे आट का स्कोर अठारा ओवर पूरे हो चुके है दूसरी बॉल अठारा ओवर की पूरी हो चुकी है अप तीसरी बॉल होगी नुवान प्रदीप आ चुके है यहाँ पर और इसी तरीके जो रंग करेंट का वो देखने वाला है दो और में क्योंकि अभी हम देखना है कि बल्लेवाज है वह यहाँ पर इतनी बल्लेवाज experience नहीं है टीम के पास में आठ विके डाउन होने के बाद experience बल्लेवाज आने के उम्मीद भी नहीं है गया आलरांडर भी टीम में लिये ग महेश्टिक्षणा भी गए अब यहाँ पर आप देखिये तीन बॉले खेले थे शुन्य रन बनाये थे और अब हो गए caught out नुवान प्रदीप की बॉल पर हो गए है महेश टिक्षना caught out और जिस तरीके से महेश टिक्षना यहाँ पर caught out हुए उससे साफ समझ में आ रहा है दिख रहा है कि पूरी तरह से धराशाही होगी टीम और all out होने की कगार पर है बिल्कुल all out होने के रास्ते पर यह पूरी तरह से है और इस तरीके से किस तरह से चल पाएगा महेश टिक्षना का जाना वाक़ी एक बहुत बहुत बड़ा बहुत बड़ा जटका है एन फन्नांडनन का कैच लिया है और नुवान प्रदीप की यह गें थी महेश टिक्षना जाना के बाद अब बिनूरा फन्नांडे आ चुके है लेकिन यह पूरी तरह से टेल एंडर है अगर एक और बिकिट गया तो यहां से all out हो जाती है पूरी JK टीम और इसी के साथ आप देख रहे हैं लंका प्रीमियर लीग और लंका प्रीमियर लीग पर आपको पलपल की अब्डेट सिर्फ और सिर्फ कैश करने पर बिलेगी यह लीग आपको पूरी तरीके से यहां पर हम देंगे उसके बाद बिबैश भी देंगे फिर से बॉल हो चुके यह चालू 139 का स्कोर यहां पर 18 ओवर और 4 बॉले हो चुके सम्माप्त नुवान प्रदीट की बॉल बियूनरा फिर्णान्डो को किस दोर रण मनाए है देखिए आते ही कम से कम दोर रण का कोंट्रिबूशन दो इन्होंने दिया बिल्कुल किया है और जोश की मैं बात करूँ कि मैच में जोश नहीं है लेकिन वरुन आप में पूरा जोश है और इसी किसलिए हम कैश करने में लगाता है सब्सक्राइब करने के लिए बोल रहे हैं क्योंकि क्रिकेट का जो मजा है वो हमारे साथ देखने को मिलता है वरुन के साथ देखने को मिलता है देखे होश भी देंगे जोश भी देंगे और आपको लगातार क्रिक्ट का पूरा एक्सपीरियंस देंगे और ये एक्सपीरियंस बॉल फिर से हो चुके चालो होने वाला है और ये दारूमदार बहुत इंप्रेंट थाबित होने choix पर दारूमदार है लेकिन बूसरी तरह हम देखे यानि यहां पर दस से बारा रन बचा सकती है तो कई पर यहां पर हो जाएगे और जेके और वो दस बारा रन जो टीम को अख्रेंगे नहीं और कहीं न कहीं लास्ट में जो ओवर नुवान तुश्कारा को दिया गया है लास्ट का ओवर इनी के खाते में आगा अगर अलाउट कर देते हैं यह तो बहुत ही जबरदस एकनॉमी चारा की बोलिंग और मात्र पांच बोले शेयर शेयर से रिंग्स में आप लगातार देख रहे हैं कैश कर ले करेंट रंडेट 6.9 की सब्सक्राइब करते रही है शेयर करते रही है लाइव को जादा से जादा शेयर कीजिए ताकि मैच का यह मज़ा हम आपको इसी तरह से बने रहें हमारे साथ यहाँ पर राज कुमार राज करें आउट इसी के साथ मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक ही हङंडल से बहुत सारे बहुत सारे यहाँ पर messages ना करें इससे spamming होती है आप एक ही handle से सिर्फ एक message करें नहीं तो हमारी back in team उस message को delete कर देगी आपका प्यार सदा ऐसे ही बने रहे और आप हमेशा हमारे साथ रहे cash कर ले को subscribe करते रहे यहां पर आप लगातार देख रहे है एक के बाद एक पूरे match का हम आपको यहां पूरा prediction बता रहे है और साथी साथ पूरा आँखों देखा हाल भी दे रहे है cash कर ले पर यह सब कुछ आपको मिलता रहेगा दो और हो चुकी है तीसरे बोल चालू और यहां पर एक रन फिर मिला है गली गैडियेटर्स और जी जे एसके के बीच में यह match आप देख सकते है जफ़ाना किंग्स और गली गैडियेटर्स के बीच में यह match रहा है live आपको सारा experience दे रहा है cash कर ले मैं आपके साथ वरुन बिर साथ आशी लाइव experience आपको देते जाएंगे और आपके सारे comments आपका नाम लेकर पढ़ेंगे आपको भी famous कर देंगे यह पक की बात है और पापा की शक्तिमान पापा का शक्तिमान कह रहे है अर्विन दरोड़ा जी को भी जबरदस्त तरीके से हवी आ रही है हसने वाली बात है हसते रही है मुस्कराते रही है cash करने वो subscribe करते रही है जादर से जादर लाइव को share करते रही है देख रहे हैं आप लोग जफाना गिंग्स वर्सिस गलीक लेडी है पहला मैच इस बॉल पर मिले है आशी शोरान बिल्कुल दो रन मिले हैं लेकिन 137 का score हुआ है तो कही न कहीं जो score है वो 150 के असपास होता तो लडने वाला score जरूर हो सकता था लेकिन कहीं न कहीं जो गैनबाजी यदि अच्छे होती है तो काटे की टकर यहाँ पर देखने को मिलेगी और एकली बॉल फिर से यहाँ पर फैकी जा रही है और इस बॉल पर क्या कुछ होता है 6-9-7 की strike rate के साथ खेल रहे हैं बहुत दवर्टेस तरीके से और यहाँ आप देख रहे हैं साफ़तोर पर गली के डिएजर और यह देखे आल आउट यहाँ पर हो चुकी है पूरी टीम अपना विकेट गवा बैठे है यहाँ पर जेके आखरी विकेट भी यहाँ पर गवा बैठे है और 138 रन का टार्गेट दिया है यहाँ पर जीजी को जीजी बॉल आउट हुए है बोल्ड आउट हुए है आशीश तो घर में अगर आखर चलाते हैं गुड नाइट तो आप देखिए ओल आउट दोनों ही आपको मिलेंगी यहाँ पर पूरी तरह से ओल आउट हो चुके है और आप हमारे साथ लगातार बने हुए है शेयर करते रही है इस लाइब को जादे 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 कैश कर लेगो सबस्क्राइब करते रही है जाफना किंग्स वर्सस गलीक लेडियेटर्स का पहला माच यहाँ पर आप देख रहे है लंका प्रीमियर लीग हम मजाग में कहते हैं जब भी कुछ गरग किसी के साथ बुरा हो जाता है कि लंका लग गई लेकिन यहां लंका लग रही है क्योंकि लंका प्रीमियर लीग चल रही है स्कॉर कार्ट पर डिसकस करेंगे बताएंगे आपको कि स्कॉर कार्ट क्या कहता है score card का क्या हाल है क्या लगता है आशिश आपको JSK में सबसे वेहतरीन बनले बाजी किसने की और inning break के बाद अब बनले बाजी करने के बारे either you girlी gladiators किया जाइज messy अब के सबसे जफाना किंग्स में सबसे बहतरीन बनले बाजी अभी तक किसने की आशिश सकते थे और और भी ज़्यादा संभाव ना थी तो डीस्वा की मैं बात करूँ तो डीस्वा ने भी काफी अच्छे रंस बनाये हैं मातर के गुसंच बॉल ओम में गुंतिस रंस बनाये हैं लेकिन देड़ सो की स्ट्राइक रेट के साथ खेलने वाले दी विलांडे को आप नहीं बूल सकते 20 बॉलों में 30 रन इनों ने बनाए चार चौक के मारे था शीश बिलकुल मैं उन पर भी आ रहा था कि चार चौक के उन्होंने जड़े थे और तब जड़े थे जब टीम को ज़रुरत थी यानिती वो तो अपना काम कर गए लेकिन बाके खिलाडी जो है नीचे के वो अपना काम नहीं करके जाए और इसलिए लगातार विकिर्स पर विकिर्स गिरते गए और स्कोर जो है वो 137 पर रहा और 138 का टारगेट यहाँ पर टीम को दिया है तो डी वेलर लागे यहाँ आप देख सकते हैं 20 बॉलों में 30 रन बनाकर 4 चौक के मारकर सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रेट के साथ खेलने वाले बल्लेबास रहे डेड़ सो की स्ट्राइक रेट के साथ यहाँ खेले रनों की कॉंट्रिबूशन के बारे में बात करें तो यहाँ शोई मलिक ने भी 30 रन बनाए लेकिन 27 बॉलों में बताया थे जिसके साथ उनकी स्ट्राइक रेट हुई 111 एक की और यहाँ मैं आपको बता हूँ कहीं न कह टी परेरा ने 16 बॉलों में 16 रन बनाए और डिसिलवा ने 19 बॉलों में 29 रन बनाए लेकिन 2020 क्रिकट वाला कॉंट्रिबूशन जो है वो आज दिख नहीं पाया गुर्बाज जैसे लोग चल नहीं पाये गुर्बाज जिन से बहुत संभावना है थी बहुत ज़ादा उपक किया है और सभी एक गैनबाज दो गैनबाजों को छोड़ कर यहां पर जो तमाम जो गैनबाज है उन्होंने 5.75 के आसपासी रन रेट दी है यानि कि जो रियास की मैं बात करूँ पहले यहां पर रियास की बात करता हूँ रियास ने 4 ओवर में 23 रन दिये है यानि कि किफा गैनबाजी की है और दो विकेट भी उन्हों ले लिये हैं स्कॉर कार्ट पर पूरा अनलेसिस आपको मिल रहा है कैश कर ले पर इनिंग ब्रेक में भी कहीं जाए अगमाद क्योंकि हम आपको यहां पर बहुत ही कम वक्त में पूरा स्कॉर कार्ट बता दे रहे हैं और आपक अरीके से ओल आउट हुए और फिर एहमद आया उन्होंने भी दो विकेट ले लिये केवल एक थरंगा के अलावा सब बॉलर्स ने दो दो विकेट लिये यह वाकर बहुत जबरदस्ट बात है लेकिन यहां पर आपको देखना पड़ेगा वसीम को वसीम ने मातर 22 बॉलों म 22 रन दिये आप समझ सकते हैं मातर 22 रन दिये और सबसे कम रन देकर विकेट लेने वाले मातर 5.5 शुन्य की एकनॉमी देकर विकेट लेने वाले यह जबरदस्ट गेंद बाज रहे तो आज तारीफ गेंद बाजों की बनती है आशिश बिल्कुल गेंद बाजों की तारीफ बनती और सभी रिशांदार यहां पर विकेट्स लिए हैं दो-दो विकेट्स लिए हैं लेकिन अब यह ऐसी ही गेंद बाजी जो है वो जेके को भी करनी होगी क्योंकि पिच जो है काफी यहां पर देखते हैं कि रात के समय जो है दिखाई देती है काफी cold weather वहाँ पर दिखाई दे रहा है भारत की तरह ही वहाँ पर जो weather है वो दिखाई देता है लेकिन आज के match का जो जवर्दस रोमाइंच है वो हमारे साथ आप बिल्कुल भी देखना ना भूले और लगातार हम कह रहे हैं इसलिए हर ball का जो update है वो ह हम आप तक पहुचा रहे हैं इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहे हैं कैश कर लेकर हर बोल हर match का विशलेशन हम आप तक लाइब पहुचा रहे हैं यह तो आपको करना ही और साथ साथ कैश कर लेको जब तक आप सब्सक्राइब करते रहेंगे कैश कर लेके और हमारे साथ मिले रहीएगा पूरे स्कोर कार्ड के अनलेसिस आपको आशी शागे बताते रहेंगे और आपको पूरे स्कोर कार्ड के बारे में एक एक बोलर के बारे में पूरी मैच की समरी अच्छी तरह से बताने के लिए हम शुरुआत करेंगे यहाँ पर एफर्नैंडो से ए फर्णाइंडो जो नौ रन बनाते हैं नौ बॉलो बॉल करते हैं एक चौका मारते हैं और सौ की स्ट्राइक रेट के साथ खेलते हैं फिर एल पी डबलू और बॉल्ड हो जाते हैं वसीम से वसीम की बॉल पे ही एल पी डबलू हो जाते हैं तो ये ए फर्णाइंडो है ज आप देखें मत्र नौवालो के अंदर मत्र एक रन बनाते हैं आप गुर्बास से कभी या फैकشाही नहीं कर सकतें उम्मीद ही नहीं कर सकतें खराब होके भी किदना खराब हो सकता है फॉर्म ये गुर्बाज ने बताया है मत नौ वॉलो में उन एक रन बनाया है और ग्यारा दशमलव एक एक की स्ट्राइक रेट किसको कह सकते है गुर्बाज से गुर्बाज से अपिक्षाएं की नहीं जा सकती जो अफगानिस्तान का सितारा है अफगानिस्तान का वो तारा है जो क्रिकेट पे जबरदस्ट समगता है अफगानिस्तान का वो सूरज है जो कही न कही उनको पूरी तरह से एक आस देता है उम्मीद देता है कि गुर्बाज है तो जी जाएंगे ऐसा गुर्बाज अगर नौ राजशाही कर दिया ये समझना पड़ेगा और उसके बाद आते हैं टी कोलर कडमोरे च्छे बॉल खिलते हैं च्छे बॉलों में च्छे इरन बनाते हैं जिसमें से भी एक चौक का मांके बनाते हैं मातर सौ की स्ट्राइक रेट पर वो कही न कहीं तुशारा की बॉल पर देने के लिए कही न कहीं शोईब मलिक आते हैं क्या कुछ करते हैं शोईब मलिक आशीश बताएंगे और किस तरीके से वो कॉटन बोल होते हैं देकि शोईब मलिक का भारत से वैसे भी नाता है हम बात करते हैं शोईब मलिक की बैटिंग की तो बैटिंग के हम बात करते हैं कि age भी काफी जादा हो गई है लेकिन T20 में तो आपको बल्ला चलाना ही होगा उन्होंने मातर 30 रन बनाये हैं उनसे अपेक्षाएं इसलिए जादा बढ़ जाती है क्योंकि वो काफी experience खिलाडी है और काफी शामदर खिलाडी है जो उस तरह से उन्होंने T20 में अपना पाकिस्तान के साथ तो कहीं न कहीं जो टीम के साथ जो बने रहने के साथ बात है जो टीम के साथ जो boundaries लगाने की बात थी वो आज खुलकर खेलते हुए हमें दिखाई नहीं दिया है जितना वे खेल सकते थे और इसी के साथ हम आपको एक एक update यहाँ पर दे रहे हैं पूरी तरहे से आपके सामने आपको देखा खाल रख रहे हैं तो यहाँ पर आपने साथ तोर पे देखा समझा कि क्या कुछ हुआ शोई मलीक के साथ उसके बाद आए टी परेरा टी परेरा टी परेरा सोला बॉलों में सोला रन बनाते हैं एक चौक का मारते हैं सौकी स्ट्राइक पर चले जाते हैं और यहाँ पर अच्छी length की ball होती है जब स्टम पर लगती है तो परार परेरा जो है वो caught and bold हो जाते है और यह पूरी तरह से square leg पर खेलते हुए top edge से bet की top edge से खेलते है और फिर जो है वो पूरी ball हवा में जाती है और shot third man जो है उनकी ball को पूरी तरह से आसानी से catch कर लेता है और short third hand पे प्रदीब खड़े होते हैं जो वसीम की ball पर इनका catch out कर लेते हैं और मात्र सौ की strike rate पे ये out हो जाते हैं लेकिन फिर जब डी विला लागे आते हैं तो देखिए वो क्या करते हैं बीस ballों में 30 run बनाते हैं चार चौके मारते हैं डेर्ड सो की जो की अभी तक जेगे में जितने भी लोग खेले हैं जफाना किंग्स में जितने भी लोग खेले हैं उससे वह सबसे ज़ादा strike rate पर डी विला लागे खेलते हैं और वहाँ पर वाहिब रियास की जो ball होती है वो विला लागे को वापिस पवेलियन बेज देती है यह ball जो है वो short of a length pace थोड़ा सा होता है उस ball में उस तरीके से वो आती है और विला लागे जो है वो कहीं न कहीं पूरी तरह से out हो जाते हैं वो outside edge में जाकर keeper की तरफ ball को फेकते हैं और यहाँ पर आप देखिए empire जब उंगली उठा रहा था उससे पहले ही वो चले जाते हैं उनको पता होता है कि यहाँ मैं जा चुका हूँ और 20 में 30 run बनाते हैं लेकिन वो पारी 8 way wicket के साथ out हो जाती है यहाँ आप देख सकते हैं विला लेग लागे जब जाते हैं तो वाकिए बड़ा जटका लगता है अशीश उसके बाद जे फुलर आते हैं वो क्या करते हैं आप समझाए बताएं देखे जे फुलर की मैं बात करूं तो जे फुलर ने मात्रे यहाँ पर एक रन बनाया है दो बॉलो बॉले यहाँ पर उन्होंने खेली है देखे जे फुलर को इतना experience नहीं है और उन्होंने 7 डाउन पर यहाँ पर आये थे इसलिए बल्लेवाजी करने लेकिन वो बॉलिंग में क्या दम दिखा पाते हैं यह देखना होगा क्योंकि जिस तरह से वो यहाँ पर बल्लेवाजी करने आये थे तो टीम की परिस्तितिया भी जो है वो काफी ठीक नहीं थी इसके बाद में हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तिशाना की तिशाना की हम बात करते हैं तो वे तो मात्र यहाँ पर तीन बॉले उन्होंने खेली है तीन बॉलों पर शुन्ने रन और जीरो पॉइंट जीरो जीरो पर वो आउट हो चुके बिलकुल और किस तरीके से उनका वो गए वो वाकी सुनने वाली बात है शौट अफ गुंडलेंद यहाँ पर पूरी तरह से सरफेस पर बॉल थी और तिक्षाना जो है वो पुल करना चाहा रहे थे लेकिन स्ट्रेट और यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि इनिंग्स ब्रेक जो है वो समाब तो होने वाला है प्लेयर्स जो है वो इंटर कर रहे हैं और पूरी तरीके से आ रहे हैं आप भी जादा से दादा ताड़ाद में आ जाईए और बने रही है हमारे साथ और यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि बहुत ही जबरदस तरीके से शानदा तरीके से यह मैच आगे बढ़ रहा है आप लगातार गली के डिटर्स को आप खेलते हुए देखेंगे बहुत सारी उमीदें बहुत सारी अपिक्षाई उनसे हैं और यह अपिक्षा है उमीदों पे वो कैसा कैसे पुर्जोर उतरते हैं देखने मारी बातों कि फिर से बॉल हो चुकी है चालू और यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर पहली बॉल पे एक रन ले चुके हैं के मेंडिस के मेंडिस जो है वो एक रन ले चुके हैं और के मेंडिस के पास अब स्ट्राइक आ गई है और यहाँ पर पर्रेरा की बोलिंग चल रही है आप साफता और पे देख समझ सकते हैं कि एन फंडैंडो ने दो बॉलों में एक रन बनाया है पचास की स्ट्राइक पुडिट के साथ उन्हों ने खिलने की शुरुआत की है शुरुआती ओवर सेटल होने के लिए होते हैं और वो कर रहे हैं फिर सेब बॉल हो चुके हैं चलू दोस्तों और इस बॉल में क्या होता है आप रहे हो जो कि बात और यहाँ पर इस बॉल में भी एक रन मिलता है जो कि उसके बाद स्ट्राइक चले जाती है फड्नैंडो के पास टी परेरा की शांदार बॉलिंग और बैरिंग कर रहे हैं एन फर्णादू और के मैंडेस आप लगातार देख रहे हैं, कैश कर ले, एक सो सत्राइब बॉल में चाहिए, 136 रन बने हुए आप हमारे साथ, तो देखते रही है, कैश कर ले को, इसी तरीके से, शांदार तरीके से, बने रही है हमारे साथ, और यहाँ पर, आप साफ़तोर पर समझ सकते हैं, कि, जफाना किंग्स वर्सिज, गली ग्लेडियेटर्स का मैच, गली ग्लेडियेटर्स अब सेकंड इनिंग्स में खेल रहे हैं, और 117 बॉलों में चुपतिश है, यह फिर से, बॉल चाल वर्स बॉल पर मिला है, सुनिरन.बॉल काफी धीमी शुरुवाद, यहाँ पर जीजी की होती वी दिखाए दे रही है, चार बॉलों में अब तक यहाँ पर, दो रन आए हैं, और जिस तरह से वो खेल रहे हैं, करंट रन रेट की बात करें, तो पहले ओवर में करंट रन रेट, तीन यहाँ पर देखने को मिल रही है, लेकिन आगे किस तरीके से खेलते हैं, किस तरह से यह बल्लेवाजी करते हैं, यह देखना बड़ा दिल्चस्व होगा, क्योंकि टीम में बहुत भारी बरकम खिलाडी, यहाँ पर आपको दिखाई देने वाले हैं, हम आपको दिखाते हैं कि टीम में कौन-कौन से खिलाडी है, लेकिन बड़ी बात यह है कि जो जीजी का जो परसंटेज है, जीत का वो 88 प्रतिशत जीजी का जीत का प्रतिशत यहाँ पर आपको दिखाए देगा, तो एन्ट फर्णांडे यहाँ पर टीम में मौजूद है और मेंडिस है के मेंडिस यहाँ पर वो भी अब ओपन करने के लिए यहाँ पर आए हैं तो वहाँ पर 49 जो मैचेज है उन्होंने अब तक वे खेल चुके है और 1000 गुनसट रन कुशाल ने अब तक बनाए है और हाई एक स्पोर्ट जो रहा है वो 79 रहा है और 10 अर्दशतक वे अब तक लगा चुके है 22 के एवरेज के साथ उन्होंने बनाए है लेकिन जो उनका स्ट्राइक रन रेट रहा है वो 130 रहा है तो कुल मिलाकर के हम बात करें यहाँ पर टीम के खिलाडियों की तो जबर्दस यहाँ पर टीम के खिलाडी दिखाई देते हैं और यहाँ पर पहला ओवर की समाप्ती हो चुकी है चार रन अभी तक पहले ओवर में आए हैं टी परारा का पहला ओवर यहाँ पर किया गया है और देखना होगा कि अब यहाँ पर यह देखिए इस्पिन बॉलर यहाँ पर लाया गया है जिस तरह से टीट्वेंटी मुकाबलों में भी आजकल शुरुआत में ही इस बॉल डाली है त्रिशंखा जो है वो इस्पिन बॉलर है और दूसरा ही ओवर में उन्हें बॉल थमादी है यानि कि जिस तरीगे से बॉल की जो शुरुवात है वो अब यहाँ पर हो चुकी है दूसरी बॉल भी यहाँ पर देखिए सिंगल आया है दूसरी बॉल में काफी अच्छी बॉल डाल रहे हैं काफी किफायती बॉल डाल रहे हैं 112 बॉलों में 133 रंग चाहिए जीत के लिए जीजी को लेकिन ये कैसे संभव होगा क्योंकि जिस तरीके से बाउंडरी जब तक नहीं आई है ये टीम के पास में काफी धीमे बल्ले बाज अभी तक करते होगा कि अब आगे क्या होता है ये देखिए पांच रन अब तक आए हैं इस ओवर में अभी तक बात करें तो मात्र एक रन आया है और 137 बनाए है 138 का टार्गेट दिया है तो रंस तो आपको बनाने ही होंगे वो काफी सधी वे यहाँ पर शुरुवात करते हुए दिखा ही दे रहे हैं फैनांडो और मेंडिस के मेंडिस जो है वो स्ट्राइक पर मौझूद है के मेंडिस पांच वी बॉल पर क्या करते हैं ये देखना होगा मेंडिस पांच वी बॉल पर वे क्या करते हैं और उनके सामने फैनांडो उनके साथ मौझूद है लेकिन मेंडिस खेल रहे हैं तीन रन पर चार बॉलों का उन्होंने सामना किया है दूसरे ओवर में अब तक दो रन आये हैं और दो बॉले भी बागी है यह देखे अगली इस बॉल पर उन्होंने सिंगल लिया है यानि कि टीम का जो स्कोर है वो हो चला है साथ रन साथ रन पर यहाँ पर एक बे विकेट अब तक नहीं गिरा है यह अच्छी बात है लेकिन किस तरह से यहाँ पर अगले ओवर्स में रन आते है या नहीं क्योंकि करंट रन रेट के मैं बात करूँ तो मात्र 3.82 की करंट रन रेट हमारे सामने यहाँ पर आपको दिखाई देती है रिक्वाइड रन रेट की मैं बात करूँ तो 7.82 की रिक्वाइड रन रेट टीम को काफी जरूरी है जीत के लिए लेकिन यह तभी संभव होगा जब यहाँ से बांडिस आना शुरू होगी और रखतार जो है वो टीम को आगे बढ़ानी पड़ेगी क्योंकि रिक्वाइड रन रेट को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना होता है T20 मुकाबलों में और करन्ट रन रेट जो है वो काफी कम है क्योंकि यदि रन्स नहीं बनते है तो रिक्वाइड रन रेट लगातार बढ़ती चली जाती है जिसके बाद में बाद के जो ओवर है उसमें कई न कई टीम को परेशानी होती है तो जी जी की हम बात कर रहे हैं तो दो ओवर के यहाँ पर समापती हो चुकी है और आठ रन अब तक टीम को मिले है और फैनांडो के हम बात करते हैं तो दोनों ही फैनांडो और मेंडिस दोनों ने ही अब तक 4-4 यहाँ पर रन बनाए है यानि कि जो शुरुवात है वो काफी धीमी शुरुवात है लेकिन जी जी के लिए अच्छी बात यह हैं आप सब्सक्राइब करते रहिए क्योंकि क्रिकेट की तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुंचा रहे हैं लगातार पहुंचा रहे हैं और हर बॉल का विशलेशन आप तक पहुंचा रहे हैं इसलिए आपने अभी तक कैश कल्ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि आज से शुरू हो गया है लंका प्रीमियम लीग इसके साथ साथ हम दूसरे अपडेट्स भी आप तक पहुंचा रहे हैं क्रिकेट की तो तुरंत आप सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और जिस तरह से अपडेट्स की मैं बात करूँ तो आज के मैच में अब तक 9 रन बने हैं तीसरा ओवर यहाँ पर चल रहा है दो बॉले अब तक पैकी जा चुकी है तो ऐसे में सवाल यही है कि क्या लगता है अब आगे आने वाले समय में बाउंडरीज की काफी ज़्यादा दरकार होगी टीम को क्योंकि बाउंडरीज नहीं आएगी तो कहीं न कहीं जो रन रेट है वो बढ़ती हुई दिखाई देगी तमाम जो लोग है वो हमें कमेंड्स कर रहे हैं और ऐसे में देखना होगा कि क्या स्कोर यह कहां तक पहुँच पाता है 10 ओवर की मैं बात करूँ या फिर हम बात करते हैं यहाँ पर 6 ओवरों में कितने रन बन पाते हैं क्योंकि जिस तरीके से यहां पर देखने को मिलता है हमें कि शुरुवात के जो ओवर्स होते हैं उनमें हम रंस ज्यादा नहीं बन पाते हैं और जो 6 ओवर्स होते हैं उसमें रंस नहीं बन पाते हैं जिसके कारण कहीं न कहीं जो टीम है उनको कहीं न कहीं दिक्कतों का सामना करना पड़ता है अगले ओवरो में 127 रन बनाने है टीम को और 104 रन चार बॉल यहाँ पर टीम के साथ यहाँ पर रन बनाने है और करन्ट रन रेट की मैं बात करूँ तो 4 दश्मलव 1 तीन का यानि कि बहुत ही कम यहाँ पर स्कोर का यहाँ पर आप देखेंगे टीम का और बात करूँ मैं यहाँ पर तीसरे ओवर की दो अभी यहाँ पर 11 रन का स्कोर हो चुका है और 2 दश्मलव 4 ओवर अभी तक हो चुके है टीम के और पांचवे बॉल यहाँ पर फैकी जा रही है पांचवे बॉल में कितने रन आते हो और यह देखें उठाके शॉट मारा है और शा मौका देखकर यहाँ पर चौका मारा है चौके के साथ यहाँ पर मज़ा आगया टीम को और यहाँ पर T20 मुकाबले में दिल्चस्प मुकाबला देखने को मिलेगा क्योंकि अभी एक तरफ विकिट नहीं मिला है और दूसरी तरफ मैं बात करूँ तो दूसरी तरफ भी यह यहाँ पर अभी भी टीम के खिलाडियों को आउशकता है यहाँ पर विकिट निकालने की जी जी यहाँ पर विकिट निकालती है तो यहाँ अभी से बहुत ज़्यादा दबाव में बन जाएगी जी के लेकिन यहाँ पर तीसरे ओवर की समापती अब तक हो चुकी है और जो run rate है वो अब यहाँ से बढ़ती हुई दिखाई दे रही है 19 run अब तक हो चुके हैं लेकिन अच्छी बात यह है कि एक भी wikit अब तक नहीं दिया है और यदि मैं बात करूं जीजी की तो जीजी ने भी काफी यहाँ पर जो बॉलिंग जो है काफी अच्छी बॉलिंग करी थी जिसके मुकाबले कहीं न कहीं अभी तक देखने को मिल रहा है कि जो स्कोर में किसी भी तरह की दिक्कते नहीं आ रही है काफी आराम से भी खेलते हुए रिलेक्स खेलते हु यहाँ पर score किया था जीजी जेके ने और 138 के target यहाँ पर दिया गया है जिसमें अभी 102 बॉलों में 119 रंग की दरकार है जेके जीजी को तो ऐसे में सवाल यही है कि कौन यहाँ पर जीतेगा कौन यहाँ पर हारेगा किसकी यहाँ पर हार होगी और यह देखिए जीजी ने यहाँ पर single लिया है और single के साथ ही यहाँ पर score हो चला है 20 run 20 run का score यहाँ पर हो चला है चौथा ओवर यहां पर किया जा रहा है ऐसे में यहां पर फेनांडो और मेंडिस जो है वो शांदार तरीके से अपनी पारी को लगातार आगे बढ़ा रहे हैं क्योंकि वो पूरी तरह से संभल कर खेल रहे हैं और जहां उन्हें मौका मिलता है वहां चौका जरूर जड़ते हैं मेंडिस यहां पर दो चौके अब तक जड़ चुके हैं 10 वोले उन्होंने खेली है और 14 रन अब तक टीम के लिए बनाए हैं फेनांडो की बात करें तो फेनांडो ने अभी तक 6 रन बनाए हैं लेकिन अभी उन्होंने विकेट नहीं दिया है और काफी सूजबूच के स यहां पर पार्टनर्शिप आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रही है 21 अब तक टीम के लिए बन चुके हैं 0 विकेट है अभी तक और चौथा बोल या चौथा ओवर है यहां पर होता हुआ दिखाई दे रहा है तीशंका की बात करें तो तीशंका यहां पर दूसरा ओवर फैक्टे हुए दिखाई दे रहे हैं हमें और 6 रन अभी तक उन्होंने दिये हैं काफी किफायती बॉलिंग उन्होंने की है क्योंकि अभी तक उन्होंने मात्र 6 रन दिये हैं और जिस तरह से मैं बात कर रहा हूँ दोनों ही बल्लेवाजों की जो दोनों ही बल्लेवाज श दे रहे हैं जहां पर boundaries आने चाहिए वहीं shorts लगा रहे हैं किसी भी तरह का जोखिम अब तक वे नहीं ले रहे हैं जिसके साथ-साथ यहां पर किसी भी तरह से team को नुकसान नहीं हो रहा है ऐसे में यही सवाल है कि क्या और यह देखिए यहां पर सीमा रेखा के बाहर जाती चार रन अभी तक team को और मिले हैं और इसके बाद में एक और wide ball यानि की अतिरिक्त रन team के हाते में एक और यहां पर run और ball मिलेगी team को और यहां पर team का जो score हो चला है वो हो चला है 24 run बिना कोई नुकसान पर और जिस तहरे से मैं लगातार बात कर रहा हूँ आप से कि हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe आप जरूर करिए क्योंकि cricket का सबसे बड़ा जो मंच है वो यहीं है तमाम ball तमाम जो visualization है तमाम matches है वो हम आप तक पहुचाते हैं तो आप तक subscribe नहीं किया थे जरूर से subscribe कर लिजी क्योंकि श्री लंका premium league जो है बहुत बड़ा league है और उसी league को हम लगातार आप तक पहुचा रहे हैं तमाम updates आप तक पहुचा रहे हैं और जिस तरह से मैं बात कर रहा हूँ इस match के ओ हो देखिए player यहाँ पर injured हो गया है बहुत यहाँ पर जो balling है वो यहाँ पर शांदार तरीके से देखने को मिल रहे थे यहाँ पर सामने मौजूद थे लेकिन यहाँ पर वे injured होते हुए दिखाई दे रहे हैं और 24 run अब तक team के बने हैं और खेल अभी बीच में ब्रोग दिया गया है क्योंकि player वहाँ पर injured होता हुआ दिखाई दे रहा है और यह देखिए फिल्डर यहाँ पर injured हुआ है फिल्डर जो की यहाँ पर जिस तरीके फैनांडो यहाँ पर लगातार जो बैटिंग कर रहे थे फैनांडो ने यहाँ पर शॉट लगाया है तो कह जो फिल्डर है वो यहाँ पर injured हुआ है और मैंडिस के मैं बात करूँ तो मैंडिस ने यहाँ पर 11 बॉलों में 15 अभी तक बनाये हैं और 2 चौके उन्होंने अभी तक जड़े हैं तो 98 बॉस में उनको अभी जीत के लिए बनाने हैं 114 यानि कि 114 रन जीत के लिए बनाने है तो देखना यही बड़ा दिल्चस्प होगा हर बॉल का विशलेशन हम आप तक पहुचा रहा है हर बॉल की जानकरी आप तक पहुचा रहा है लेकिन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल न भूलिए क्योंकि क्रिकेट के तमाम अपडेट्स हम आप तक यहीं से पहुचाते हैं इसलिए क्रिकेट का सबसे बड़ा जो मंच है वो भी यहीं से दिखाई दे रहा है इसलिए हमारे चैनल को अपड़क सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब कर लेजिए और अब मैच की यहाँ पर शुरुआत हो गई है और पहली ही ब पर विकेट अभी तक गिरे हैं अच्छी बात यह है कि अभी तक कोई भी विकेट नहीं गिरा है टीम जो है वो जीजी की यहाँ पर मजबूत दिखाई दे रही है क्योंकि उनके हाथ में विकेट्स है और विकेट्स से होना भी T20 मुकाबले में बहुत ज्यादा दिल्चस् में लेकिन बाउंडरी जो है वो आनी भी बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि बाउंडरी नहीं आती है तो टीम जो है वो दबाओ में चली जाती है इसलिए बाउंडरी की दरकार भी यहाँ पर जीजी को दिखाई देगी लेकिन सबसे बड़ा बात यह है कि जिस तरह से हम बात कर रहे हैं दूसरे बल्लेवाजों की तो दूसरे बल्लेवाज भी यहाँ पर टीम में मौजूद है जो यहाँ पर बल्ले से अपना रंग दिखा सकते हैं 25 रन अब तक बन चुके है टीम के और एक भी विकिट अभीर तक नहीं गिरा है 3.4 ओवर यहाँ पर हो चुके हैं तीसरा ओवर जो है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है और देखिए अठ्यान में बॉल्ल यहाँ पर हो चुकी है और 113 रन यहाँ पर टीम को बनाने हैं और जिस तरह से मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर तिशारा की तो तिशारा यहाँ पर काफी किफायती बॉल यहाँ पर देखने को मिल रहा है और यह देखे विकेट कीपर यहाँ पर चेंज किया गया है क्योंकि यहाँ पर इंजर हो गया है विकेट कीपर और विकेट कीपर इ इसी के साथ यहाँ पे 3.4 में स्कोर जो है वो पहुंच चुका है 25 रन और यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे अगर हम बात करें स्कोर की तो 25 रन यहाँ पर बना लिये हैं current run rate है 6.82 का आप लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं ऐसे ही बने रहे हैं कैश कर ले के साथ और सब्सक्राइब करते रहे हम आपको लेटेस्ट अपडेट सारे देते रहेंगे तो आपको कहीं नहीं जाना है सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले के साथ जुड़े रहना है और यहां पर जो विकेट कीपर चेंज के जा रहे है तो अगली बॉल यहां पर हो चुकी है चालू और यहां पर एक रन मिल जाएगा तो 3.4 में स्कोर जो है 3.5 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 26 रन आप लगातार हमारे साथ बने रहे हैं जुड़े रहें सिर्फ और लेटेस्ट अपडेट्स देते रहेंगे और यहां पर अगर हम बात करें स्कोर की तो 3.5 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 26 रन अगली बॉल यहां पर हो चुकी है चालू और फिर से इस बॉल पर एक रन आ जाएगा इसी के साथ 4 ओवर यहां पर हो चुके हैं समाप और 4 और 4 ओवर में 27 का स्कोर यहां पर हो गया है आप लोग हमारे साथ चुड़े रहें लगातार बने रहें और यहां पर 111 बॉलों में 96 रन्स की यहां से जरूरत है और यहां पर 138 का टार्गेट है तो देखते हैं यहां से कितना किस तरह से यहां पर गले गलाडियेटर्स इस स्कोर को चूज इस स्कोर को चेस कर पाते हैं 111 रन की यहां पर जरूरत है 96 बॉल्स में और इसी के साथ जो 4 ओवर हैं वो पूरे हो चुके हैं 27 का स्कोर यहां पर हो गया है और जिस तरह से यहां पर फर्नांडो और मेंडस की पार्टनर्शिप चल रही है 12 बॉल में 9 रन बनाए है फर्नांडो ने और वहीं अगर हम जेम्स फुलर आचुकी है बोलिंग के लिए तो देखते हैं यह ओवर किस तरह से जाता है विकेट्स लगते हैं इस ओवर में या फिर यहां पर रन साते हैं तो इसी के साथ पहली बॉल हो चुकी है चालू इस ओवर की और यहां पर पहली बॉल में एक रन मिल जाएगा तो पहली बॉल पे एक रन दे दिया है चार पॉइंट एक में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 28 रन एक भी विकेट यहां पर नहीं गया है करिंट रन रेट है 6.72 का और रिक्वाइड रन रेट है 6.95 का और 95 बॉल में 110 रन यहां पर बनाने है किस तरह से यहां पर टीम जो है वो बना पाती है देखने वाली बात होगी और इसी के साथ अगली बॉल चालू फिर से और यहां पर अगली बॉल चालू और यहां पर फिर से एक और डॉट बॉल तो यहां पे कोई भी रन नहीं आएगा 4.2 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 28 रन एक भी विक्केट यहां पर अभी तक गले ग्लाडियेटर्स का नहीं गया है नहीं अर्विन जी मैं कोई गुस्से में नहीं हूँ मैं विल्कुल भी गुस्से में नहीं होती हूँ तो ऐसा कुछ नहीं है अगली बॉल इसी के साथ चालू फर्नैंडो स्ट्राइक पर और यहां पे फिर से एक रन मिल जाएगा तो आप हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए बने रहिए और सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले आपको देखते रहना है और यहां पर 94 बॉल में 110 रन की जरुवत है और इसी के साथ करेंट रन रेट की बात करें तो 6.46 है और उसके बाद रिक्वाइड रन रेट की बात करें तो सिर्फ 7 का रिक्वाइड रन रेट है और इसी के साथ यहाँ पर अपील की गई है लेग बाई यहाँ पर मुझे लगता है लेग बाई सिंगल हो जाएगा तो यहाँ पर अगली बॉल चालू 4.2 में स्कोर जो हो चुका है 28 रन अगली बॉल यहाँ पर चालू और फिर से मैंडस होंगे स्ट्राइक पर और इस बॉल पर एक शांदार चौका तो 4 रन यहाँ पर मिल जाएंगे 4.4 में स्कोर जा पहुचा है 33 रन एक भी विकेट यहाँ पर अभी तक नहीं गया है और इसी तरह से यहाँ पर 92 बॉल्स में 105 रन की जरूरत है और यहाँ पर गले ग्लाडियेटर्स के चांसेज हो चुके हैं जीतने के 94 परसेंट और जिस के साथ अगली बॉल हो चुकी है चालू और यहाँ पर फिर से मैंडस होंगे स्ट्राइक पर और यहाँ पर जेमस फुलर की बॉल और फिर से एक और शांदार चौका 4 रन यहाँ पर मिल जाएंगे तो 4.5 में स्कोर जो है वो जा चुका है 37 रन एक भी विकेट यहाँ पर अ कुशल मैंडस की जो पार्टनर्शिप चल रही है मानने वाली बात होगी क्योंकि यहाँ पर एक भी विकेट नहीं गया है और 4.5 में 37 का स्कोर हो चुका है इसी के साथ अगली बॉल चालू और फिर से कुशल मैंडस स्ट्राइक पर और इस बॉल पर फिर से एक रन मिल तो अभी तक इस ओवर में कुल 11 रन आ चुके हैं 5 ओवर यहाँ पर समाप्त हो गए हैं 5 ओवर में 38 का स्कोर हो गया है और इसी के साथ 90 बॉलो में 100 रन की जरूरत है और इसी तरह से अगर खेलते गए तो बहुत ही आसान यहाँ पर रहने वाला है तो इसी के साथ 5 ओवर हो 6.67 का एक 138 का टार्गेट है और उसके बाद देखते हैं किस तरह से यह स्कोर यहाँ पर चेज हो पाता है 90 बॉलो में 100 रन की जरूरत है तो देखने वाली बात होगी कि यह किस तरह से बनता है और यहाँ पर गले ग्लाडियेटर्स के 95% विनिंग चांसेज नजर आ चुके हैं तो देखते हैं यह मैच किसके नाम रहता है आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़े रही है अगली बॉल हो चुकी है चालू और यहाँ पर फिर से कुशल मेंडे स्ट्राइक पर और फिर से एक रन मिल जाएगा तो 5.1 में 39 का स्कोर जा पहुँचा है एक भी विकेट यहाँ पर नहीं गया है और यहाँ पर कंफर्म किया जा रहा था तो दो रन इस बॉल पर मिल जाएंगे तो 5.1 में 40 का स्कोर यहाँ पर हो गया है आप लगातार हमारे साथ जुड़े रही है सब्सक्राइब करते रही है कहीं नहीं जाना है सिर्फ कैश कर लेके साथ आप तो यहाँ पर 5.2 में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 41 रन्स और एक भी विकेट अभी तक नहीं गया है और यहाँ से 88 बॉल्स में जो जरूरत है वो है 97 रन्स की और आप हमारे साथ लगातार जुड़े रही है बने रही है सिर्फ कैश कर लेके आपको हमारे साथ रहना है और 5.2 में स्कोर जो है वो पहुंच चुका है 41 रन्स और यहाँ पर अग्री बॉल हो चुकी है चालू और यहाँ पर इस बॉल पर देखने वाली बात होगी फर्नाइंडो स्ट्राइक पर और एक वाइड बॉल यहाँ पर हो गई है वाइड बाई सिंगल थी यह ब है वाइड प्लस सिंगल हो चुका है तो यहाँ से 88 बॉल में 95 रन्स की जरूरत है इसी के साथ अगली बॉल चालू कुशल मेंडे स्ट्राइक पर और इस बॉल में देखते हैं क्या होता है 18 बॉल में 30 एक रन यहाँ पर मिल जाएगा कुशल मेंडे की बात करें तो यहाँ कुशल मेंडेस जो है वो 19 बॉल में 30 रन बना चुके हैं और वहीं अगर हम फर्नेंडो की बात करें तो 14 बॉल में 9 रन बनाए हैं महज और इसी के साथ यहाँ पर जो स्कोर है वो जा पहुचा है 5.3 में 44 का एक भी विकेट अभी तक नहीं गया है इसी के साथ अगली बॉल चालू और फिर से एक रन यहाँ पर मिल जाएगा तो 86 बॉल में 93 रन्स की जरूरत है रिक्वाइड रन रेट है 6.49 और करेंट रन रेट है 7.94 तो 5.4 में स्कोर जो है वो जहां पहुचा है 45 रन्स एक भी विकेट यहाँ पर अभी तक नहीं गया है आप लगातार हमारी जुड़े रहिए बने रहिए और सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले आपको देखना है और इसी के साथ स्कोर जो है 5.4 में 45 पहुच गया है एक भी विकेट अभी तक नहीं गया है अग्री बॉल यहाँ पर फिर से चालू हो चुकी है कुशल मेंडे स्ट्राइक पर और इस बॉल में फिर से डॉट बॉल हो चुकी है तो अभी तक इस ओवर में 7 रन आए हैं इस ओवर की आखरी बॉल और इस आखरी बॉल पर क्या होता है देखते हैं तो 5.5 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 45 रन्स और करेंट रन रेट है 7.71 का रिक्वाइड रन रेट है 6.56 का और यहां से किस तरह से जो टारगेट दिया है यहां पर जेके ने तो देखने वाली बात होगी कि 138 का टारगेट किस तरह से लीट करती है अग्ली बॉल चालू यहां पर और फिर से एक रन यहां मिल जाएगा तो 6 over हो चुके हैं पूरे और 6 over में जो score है वो जा पहुचा है 46 runs एक भी wicket यहाँ पर नहीं हुआ है आप देख रहे हैं लगातार cash कर ले स्क्रीन में हम आपको सर्चीज अपडेट कर रहे हैं तो 6 over यहाँ से हो चुके हैं पूरे और 6 over में 46 का score यहाँ पर गले gladiators ने बना लिया है और Fernando कोशलमेंडस की जो साजेदारी चल रही है यहाँ पर देख सकते हैं आप फर्नेंडो ने 15 बोल में 10 रन बना लिये हैं वही कोशलमेंडस की बात करें तो 21 बोल में 31 बना लिये हैं required run rate है 6.57 का current run rate है 7.67 का लगातार आप लोग हमारे साथ जुले रहे बने रहे सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले पर कही नहीं जाना है और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी के साथ यहाँ पर हम बात कर लेते हैं आप बोलिंग के लिए कौन आ रहा है वह हम आपको बता देते हैं कि यहाँ पे वीजैकांथ जो है वीजैकंथ जो है वॉजैकंथ ऑगरों के लिए विजैकंथ देखते हैं कि सोबर में कितने रंस दे पाते हैं तो इसी के साथ बॉल हो चुकी है चालू और फिर से कुशलयमेंड स्ट्राइक पर और एक रं मिल जाएगा तो 6.1 में स वो इस स्कोर को चेस कर पाते हैं देखने वाली बात होगी आप लोग अमारे साथ लगातार जुड़े रही है बने रही है और सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले पर आपको जुड़े रहना है अगली बॉल यहां से हो चुकी है चालू और फिर से फर्नेंडो होंगे स्ट्राइक प तो एक बॉल हो चुकी है चालू और इस बॉल पे फिर से डॉर्ट बॉल हो गई है तो कोई भी रण यहां पर नहीं आएगा और आप लोग लगातार कैश कर ले के साथ जुड़े हुए है तो 6.2 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 47 रंस और 82 पोल्स में 91 रंस की यहां से जरूरत है तो किस तरह से शेज हो पाता अब फिर से एक और डॉट बॉल हो चुकी है तो 6.3 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 47 रंस जीरो विकेट के नुकसान से और यहां पे अगली बॉल चालू फिर से फर्नेंडो होंगे स्ट्राइक पर और इस बॉल में फिर से एक रंस मिल जाएगा तो 80 बॉलों में 90 रंस की जरूरत है 6.4 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 48 रंस आप देख रहे हैं कैश कर पर कहीं नहीं जाना है सिर्फ और सिर्फ कैश करले पर जुड़े रहना है और यहां पर 6.4 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 48 रंस जीरो विकेट के नुकसान से और यहां पर अगली बॉल हो चुकी है चालू कुशल मेंडे स्ट्राइक पर और फिर से एक रं यहां पर मि चुके है तो 6.5 में जो स्कोर है 52 का हो चुका है बहुत ही शांदार यहां पर चौका लगा है और इस ओवर में 6 रं आ चुके हैं और इस ओवर की आखरी बॉल और इस आखरी बॉल पर देखते हैं क्या होता है तो यहां से जो target है वो काफी easy यहां पर easy can समझ में आ रहा है 79 बोल्स में 86 runs की यहां पर जरूरत है और जो भी शांदार चौका लगा है तो 6.5 में जो score है वो जा पहुंचा है 52 इसी के साथ अगली ball चालू कुशलमेंडे strike पर और इस ball पर देखने वाली बात होगी फिर से एक run यहां पर मिल जाएगा तो 7 over हो चुके है पूरे दो run यहां पर मिल जाएंगे 7 over हो चुके है और 54 का score यहां पर हो चुका है तो यहां से 78 balls में 84 runs की जरूरत है तो अब 7 over में जो score बना है वो बना है 54 का तो देखते हैं यह score कहां तक किस तरह से यहां पर जो GG है वो लीड कर पाती है आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए बने रहिए देखते रहिए सिर्फ और सिर्फ cash कर ले तो यहां से 7 over हो चुके हैं पूरे और अब देखते हैं bowling के लिए यहां पर JK से कौन आता है क्योंकि इस over में तो एक भी wicket अभी तक कोई भी wicket नहीं ले पाया है 7 over पूरे हो चुके हैं 7 over में एक भी wicket नहीं गया है तो अब देखते हैं कौन आता है bowling के लिए आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए 7 over में 54 का स्कोर हो चुका है और देखिए जिस तरह से जो जीजी है वो लगातार जीत की तरफ आगे बढ़ती हुई यहाँ पर दिखाई दे रही है 7 over अभी तक हो चुके है और 54 run का स्कोर हो चुका है और बिना कोई wicket खोए हुए जीजी ने 54 run अब तक बना चुकी है लेकिन अभी जो पूरी तरह से जो match जो है वो जीजी की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है लेकिन हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जेके की बॉलिंग की तो जेके की बॉलिंग जो है वो खास बॉलिंग यहाँ पर दिखाई नहीं दी है वेलेंज की मैं बात करूँ तो यहां पर अभी बॉलिंग के लिए आया है लेकिन सवाल यही है कि क्या यहां पर जी जी जीत रही है क्योंकि जिस तरीके का मुकाबला देखा जा रहा है बेदिल्चस मुकाबला हम कह सकते थे लेकिन अब एक तरफा मुकाबला यहां से आगे बढ़ता हुआ हमें दिखाई दे रहा है क्योंकि यहां पर हम बात कर रहे है 138 के टारगेट की तो उसके मुकाबले अब तक 14 रन बिना कोई विकेट खोए जी जी ने अब तक बना है तो हमारे चैनल से लगातार आप जुड़े रहिए सब्सक्राइब करते रहिए और तमा बॉल पर क्या आता है कितने रन्स बन पाते हैं तमाम बॉल की जी अपडेट है वो हम आप तक पहुँचा रहे हैं 78 बॉलों में 84 रन यहां पर टीम को बनाने है और यहां पर डबल रन यहां पर लिए है दो रन टीम को मिले है और देखिये नहीं ये चौका है चौका यहाँ पर अभी तक 15 रन बनाए हैं हाला कि वे धीमा खेल रहे हैं जरूर लेकिन कहीं न कहीं वो टीम के साथ अभी भी डटे हुए हैं के मेंडिस की मैं बात परूँ तो यंग खिलाडी है महत 27 साल के खिलाडी है और 38 रन उन्होंने बनाए हैं मात्रे 24 बोलो में पात चौके उन्होंने लगाए हैं और एक भी छक्का अभी तक टीम की तरफ से नहीं लगा है तो लगातार जो जीजी है वो जीत की तरफ आगे बढ़ती भी दिखाई दे रही है क्योंकि 76 बोलो में 80 रन की दरकार है और अभी तक एक भी विकेट नहीं गिरा है काफी समझदारी से खे लगातार आगे बढ़ती । लेकिन अपना विकिट जो है वो गवा बैठे और कैच आउट यहाँ पर होते हुए दिखाई दिये है यानि कि फैनांडो अब आउट होकर पैवेलियन की तरफ लोट रहे है अगला खिलाडी कौन आता है यह देखना बड़ा दिल्चस्ट होगा लेकिन अभी भी जो मैच है वो जीजी की बुठी में दिखाई दे रहा है अजम खान जो है वो नए पल्लेवाज के रूप में यहाँ पर मैदान पर आ चुके हैं पीचतर बोलो में अभी 80 रंग के दरकार है टीम को तो काफी संभल कर खेल रही है एक विकेट जहूर किरा है कशिश लेकिन अभी तक पूरी तरह से देखा जाए तो जीजी के मुठे में ही अभी तक मैच है बिल्कुल और जिस तरह से लगातार कोशिश की जा रही थी जेकी के द्वारा की यहाँ पर विकेट लिया जाए जल से जल तो काफी लंबे समय बाद यहाँ पर पहला विकेट गेड़ा है क्योंकि बहुत मुझकिल होता है कि आप साथ ओवर तक आप टिके रहें और एक भी विकेट ना जाए तो ओपनर्स ने काफी अच्छा यहाँ पर परफॉर्म किया है तो कहीं न कहीं पूरी टीम को जो कॉन्फिडेंस है वो कहीं न कहीं बूस्ट अप हो चुका है तो मुझे लगता है कि जो 75 बोल्स में 80 रंस का टार्गेट है यह इजी गोइंग है और किस थरा से यहाँ पर यह चेज कर पाती है देखने वाली बात होगी और यहाँ पर 7 पॉइंट तीन में जो स्कोर है आजम खा आचुके है आप बैटिंग के लिए तो देखते हैं आजम खा और कुशल मेंडर्स की बैटर्शिप इस के साब से चलती है अगली बाल हो चुके चालू और पहली बाल पर आजम खा की डॉट बाल तो पहली बाल पर कोई रं नहीं बनेगा साथ पॉइंट चार में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 58 रंस एक विकेट के नुकसान से और यहाँ पर अगर हम कुशल मेंडर्स की बात करें तो उन्होंने 24 बाल में 38 रंस उन्होंने बनाए अगली बाल फिर से चालू आजम खाय स्ट्राइक पर और एक और डॉट बाल तो यहाँ पर दो बाल हो चुकी है डॉट और इस तरहा से देखते हैं यहाँ पर इस ओवर में कितना स्कोर आ पाता है क्योंकि जिस तरह से बाल दूसरी तीसरी बाल पर विकेट ले लिया था तो काफी अच्छा ओवर जाने वाला है यह जेके के लिए और यहाँ पर फिर स में आप देख सकते हैं तीम बॉल में सिर्फ एक रन उन्होंने बनाया है कुशिल मेंडिस की बात करें तो इन्होंने 24 बॉल्स में 38 रन्स बनाए हैं मिल्कुर उन्होंने 54 भी लगाये हैं और 158 के स्ट्राइक रेट के साथ अभी तक वे जमें हुए क्रीस पर और जीत की तरफ जो है वो पक्की करती हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कावी शांदार खेल रहे हैं 24 बोलों में 38 रन्स यानि कि बहुत ही शांदार हमको अभी टिकना होगा जीत के लिए क्योंकि मौका नहीं गवाना है क्योंकि क् agriculture duration वह हमें आपको दिखाई देगी लेकिन रिकोरट स्ट्राइड काफ़ी नीचे है यानि कि जीत का प्रतीशत है और जीजी की आठी ओवर की समापती यहां पर हो चुकी है एक विकेट के नुपसान पर तो आठ ओवर यहां पर पूरे हो चुकी है और इसी के साथ अगली बॉल हो चुकी है चालू और फिर से आजम खाए स्ट्राइक पर और एक और डॉट बॉल तो चार बॉल में महझ एक रन ही आया है अभी तक और इसी के साथ 71 बॉल्स में 79 रन्स की जरूरत है अगली बॉल चालू और फिर से आजम खाए स्ट्राइक पर और यहां पर देखते हैं इस बॉल में क्या होता है तो एक शांदार चौका लग चुका है यहां पर तो 8.2 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 63 रन्स बिल्कुल जिस तरह से चौका उन्होंने जड़ा है तो टीम में काफी confidence है अभी 63 रन्स यहां पर टीम में बन चुके हैं यानि कि सोच समझ कर खिलाड़ी आये हैं कि आते ही हमें boundaries माननी है चौकी लगाने है ताकि कि किसी तरह का दबाउट ना हूँ और टीम की जो 70 बॉलो है यहां पर आजम खान का तो बहुत ही यहां पर कॉट आउट हो चुके है आजम खान और अब यहां पर देखते हैं कि दूसरा जो प्लेयर है वो कौन आता है और जिस तरह से तरह से में आउट हो गया है अभी उमीदे लगाए बैटे देकशिश लेकिन बिल्कुल और यहा हैं और अब देखते हैं इफ्तिकार एहमद आ चुके हैं तो देखते हैं इफ्तिकार एहमद और कुशल मेंडेस की जो पार्टनर्शिप है वो किस तरह से रहती है क्यूंकि यहां पर कुशल मेंडेस जो है काफी अच्छा खेल रहे हैं 24 बोलों में 38 रंस इन्होंने बना ल और यहां पर कुछ मिनिट्स का ड्रिंग ब्रेक है उसके बाद हम आपको मिलने वाले हैं तो आट पॉइंट तीम में 63 का स्कोर और इफ्तिकार एहमद अब जो है वो खेलेंगे तो देखते हैं इफ्तिकार एहमद यहां पर कितने का स्कोर बना के जाते हैं और अगर यहां पर अगर हम प्लेयर्स की बात करें तो यहां पर फर्नैंडो ने 21 बोलों में 15 रन बनाए एक चौका लगाया 71.43 के स्ट्राइक रेट से होने खेला है और उसके बाद पहला विकेट जो गया वो गया हमारा साथवे ओबर पे तो बहुत अच्छी यहां पर बोलिंग परफॉर्मेंस रही है और जिस तरह से यहां पर जो विकेट गया वो गया 58 रन पे पहला विकेट डूसरा विकेट गया 63 पर तो अब देखते हैं एफ्टिकार एमद किस तरह से यहां पर पर परफॉर्मेंस करते हैं क्या भूमिका निभाते हैं, कितने score बनते हैं, साथ ही देखने वाली बात होगी यहाँ पर किस तरह से JK की bowling performance रहता है और जिस सरहे से जीत का प्रतिशत है, वो GG की तरफ जादा आजाता हुआ दिखाई दे रहा है जीट का जुखाव है वो जीजी की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है है कि जीट का प्रतिशन के 100 परिसंद हों जीजी को देज़े आ चाहिंए कि जिस तरह से यहां पर दूसरा Kritis गया है तो कहीं नगहipी मुझा लगता है कि भाजी के प्लेज की इस तरह से perform करते हैं और यह हैं कुछ भी nécessit नहीं को सकता है तो कहीं न कहीं यदी यदी एक दो विकेट्स लेते हैं तो पूरी तरह से मैच बन जाएगा देखने वाली बात होगी कि कौन किस पर भारी रहता है लेकिन अभी भारी यहाँ पर जी जी दिखाई दे रही है बिल्कुल क्योंकि यहाँ पर जिस तरह से बैटिंग परफॉर्मेंस चल रहा है और जो शुरुवाती जो पार्टनर्शिप रही है कुशल मैंडेस और फर्नैंडो की वो मानने वाली बात होगी बहुत ही शांदर पार्टनर्शिप थी अकेले में उन्होंने पावर प्ले में जब अच्छा आजाता है तो कहीने कहीन जीतने के चांसे वहाँ पर टीम के बढ़ जाते हैं तो विल्कुल देखते हैं यहाँ पे स्कोर किस तरह से रहता है तो आप लोगुमारे साथ लगातार जुड़े रही है। कर ले के साथ और यहां पर कुछ मिनिट का ड्रिंग रेक है और उसके बाद वापस से यहां पर शुरू होगा और इसी के साथ शुरू हो चुका है पहली बॉल पे एक रन यहां पर आ चुका है तो आठ पॉइंट चार में 64 का स्कोर हो गया है दो विकेट यहां पर जा चुके है और यहां पर रिक्वाइड रन रेट है 6.53 की करेंट रन रेट है 7.38 का बिलकुल 64 रन अब तक टीम के बन चुके है और दो विकेट अब तक हो चुके है और इसी के साथ अगली बॉल चालू और फिर से कुछिल मेंडिस फ्राइक पर और इस बॉल पर फिर से एक भी रन नहीं तो 8.5 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 64 रन और इस ओवर की आखरी बॉल तो इस आखरी बॉल पर देखते है क्या होता है और यहां पर आखरी बॉल यहां पर फिर से और यहां पर कुछिल मेंडिस ट्राइक पर और इस बॉल पर फिर से टॉट बॉल तो 9 ओवर मे 74 runs बनाने की जरूरत है तो किस तरह से यहाँ पर चलती है कशिश क्या लगता है आपको balling यहाँ पर कसावट होने लगी है क्योंकि जिसले एक दो ओवर्स हमने देखे हैं कि उसमें runs अब तक इतने लुटाये नहीं ही है गैन बाजों में तो क्या लगता है आपको कहीं न कहीं जो टीम है वो अब दवाओ में आगाई है विकेट्स गिनने के बाद में और दूसरी बड़ी बात यह है कि अभी चौंसर टरन पर विकेट्स है अभी गेम बाकी है गेम में बने हुए है लेकिन अच्छी बात यह है कि बॉलिंग यहां पर शांदार अभी देखने को मिली है पिछले दो तीन ओवर्स की में बात करूं तो पिछले अब देखिए हूं कोशिश तो की जा रहे है यहां पर बॉलिंग विकेट्स लेने की लेकिन मुझे लगता नहीं है कि यहां पर काफी अच्छी अगर अच्छी बॉलिंग होतीengers में बात करूं तो पिछली ओवर्स में देखा है अब लेकिन देखते हैं कि यह जो अच्छी परफॉफॉमेंस है कब तक बरकरार रहती है और यहाँ पर 9.1 में score जो है वो जहाँ पहुंचाए 65 runs 2 wicket के नुकसान पे और इसी के साथ यहाँ पर 65 balls में 73 runs की जरुवत है और यहाँ पर target है 138 runs का और यहाँ पर जिस तरह से कुशल मेंडेस और मुविन की partnership देखते हैं अगली ball चालू कुशल मेंडेस ट्राइक पर और इस ball पर फिर से wide ball हो चुकी है तो यहाँ पर एक run मिल जाएगा 9.1 में score जो है वो जहाँ पहुंचाए 66 runs 2 wicket के नुकसान से अगली ball फिर से चालू और यहाँ पर कुशल मेंडेस ट्राइक पर और इस ball पर देखते हैं और यह फिर से एक और dot ball तो 4 ball यहाँ पर हो चुकी है और महज 2 run सिर्फ आए हैं तो देखते हैं यह over किस तरह से जाता है इस over की 3 ball और 6 हैं तो 3 ball में और कितने run आते हैं देखने वाली बात होगी अगली ball फिर से चालू और यहाँ पर इस ball पर फिर से मुझे लगता है कि dot ball हो चुकी है यह फिर से तो यहाँ पर 9.4 में score जो है वो जाँ पहुचा है 66 run 2 wicket के नुकसान से और यहाँ पर पुशल मैंडिस के जो chances जो performance है 29 ball में 38 runs बनाया अगली ball फिर से चालू और यहाँ पर proven strike पर और इस ball पर एक run मिल जाएगा तो 9.5 में score जो है वो जाँ पहुचा है 67 runs तो wicket के नुकसान से और इस over की आखरी ball और इस आखरी ball पर देखते है क्या होता है तो अगली आखरी ball हो चुकी है चालू और यहाँ पर जो move-in है वो होंगे strike पर required run rate है 6.98 का और current run rate है सिर्फ और सिर्फ 6.81 का आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए और अगर आपने अभी तक cash कर ले को subscribe नहीं किया है यहाँ पर ball चालू हो चुकी है move-in strike पर है और इस ball में फिर से dot ball हो जाएगी तो यहाँ से 10 over हो चुके है समाप्ट और 10 over में 67 का score पिल्कुल drinks यहाँ पर हो चुकी है और drinks के बाद में cricators में आपसी में बातचीत होगी कि किस तरह से आगे कि जो run नीती है वो तैयार की जाए बॉलिंग किस तरह से की जाए क्योंकि पिछले तो उवर्स में आमने देखे थे कि जो दवाओ में है पूरी तरह से जो टीम है वो दवाओ में देखने मिल rav है और बॉलिंग वो है यहां वो यहां से शांदर बॉलिंग देखने को मिली है और current run rate की मैं बात करूँ तो यहां पर 6.07 की current run rate आपको दिखाये देखिए required run rate की मैं बात करूँ तो 7.10 की यहां पर run rate है यह आउशक्ता है टीम को जिताने के लिए लेगे तो 10.1 यहां पर पूरे हो चुके हैं और इस बॉल पर दो रन मिल जाएंगे तो 10.1 में स्कोर जो है 69 रन तो विकेट के नुकसान पर और यह ओवर किस तरह से जाता है देखने वाली बात होगी आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़े रही है और यहीं पर अगली बॉल हो चुकी है चालो और फिर से एक रन यहा पर अपील की गई है और यहां पर 3rd Empire का decision तो यहां पर रन आउट चेक किया जा रहा है क्या यहां पर एक और विकेट आजाएगा फिल्कुल थर्ड empire को यहां पर दिया गया है decision pending चल रहा है देखते हैं कि आखिरकार और यहां पर एक और wicket लग चुका है और यह जो wicket गया है वो गया है कुशल मेंडिस का तो कुशल मेंडिस हो चुके हैं run out बहुत ही बड़ा नुकसान यहां पर गले gladiators को हो चुका है जिन्होंने अभी तक 32 बोल्स में 41 runs बनाए थे और अब उनका लग चुका है यहां पर जो wicket लगा है वो शायद move-in का लगा है यहां पर जो wicket लगा है वो move-in का लगा है यहां पर कुशल मेंडिस का wicket नहीं लगा है move-in का wicket गया है और यहां पर move-in जो है वो run out हो चुके है जिन्होंने तीन बॉल में 2 run बनाए थे महज और यहां पर run out और new batsman अब आ चुके हैं इफ्तिकार एहमद यानि यह तालमेल का अभाव था जिस तरीके से आज यहां पर batting यहां पर करती भी दिखाए लेकिन दोना बल्ले बाज़ों में तालमेल का अभाव था जिसकी वज़े से यहां पर run out हो गए है और फिर से जो मैच अब यहां से बनता हुआ दिखाई दे रहा है तीन विकेट जिसके हम बात कर रहे थे कि तीन विकेट कोई ना कोई विकेट यहां पर गिने ताकि यह टीम पूरी तरह से दबाव में बने और दबाव दे पर लेकुल क्योंकि अब कहीना गहीं जेको को भी लग रहा तो इसी के साथ यहां पर इफ्तिकार एहमद आ चुके हैं तो इफ्तिकार एहमद किस्तने रन यहां पर बना पाते हैं बॉल हो चुकी है चालू तो यहां पर पहली बॉल इफ्तिकार एहमद को और फिर से डॉट बॉल तो दस पॉइंट तीन में स्कोर जो है वो जा चाहे 69 runs तीन विकेट के नुकसान पर इसी के साथ अगली बॉल फिर से हो चुकी है चालू और यहाँ पर एक रन मिल जाएगा और यहाँ पर इफ्तिकार एमन ने दो बॉल में एक रन बना लिये हैं और इसी के साथ अगली बॉल यहाँ पर कुशल मेंडिस होंगे स्ट्राइक पर तो कुशल मेंडिस इस बॉल पर क्या करते हैं देखते हैं आप लोग हमारे साथ लगारतार जुड़े रहिए सब्सक्राइब करते रहिए और हमारे साथ आप लोग वाट्सेप लिंक में जो नंबर दिया गया है उससे आप हमारे कैश कर ले फैमिली ग्रूप में भी जुड़ सकते हैं अगली बॉल यहाँ पर चालू कुशल मेंडिस स्ट्राइक पर और इस बॉल पर दो रन मिल जाएंगे तो यहाँ से 10.5 में जो स्कोर है यहाँ पर टीम को 66 रन के दरकार और है 55 बॉलों में ऐसे में देखना होगा फिर से अगली बॉल हो चुकी है चालू और फिर से कुशल मेंडिस स्ट्राइक पर और यहाँ पर अगली बॉल और यहाँ पर अपील की गई है तो यहाँ पर एक भी रन और फिरерм यहाँ पर गया रसटाइड का यहाँ पर इस्टम विकिट आँढ़ हो सकते है बलेबाज देखते हैं फिररर का यहाँ पर डिसीजन पैंडिंग चल रहा है ऐसे में देखना होगा कि एक और यहाँ पर विकिट गरता है तो पूरी तरह से दवाओ में बन जाएगी, यहां पर जीद की तरफ यहांपर बढ़ती भी दिखाई दे रही थी, लेकिन तारीफ करनी होगी, जेके की यहांपर balling की, क्योंकि जिस तरह से यहांपर उन्होंने balling की और यहांपर फिर से एक बार match जो है, वो पूरी तरह से बनता हुआ दिखाई दे रहा है अब स्टम्प यहां पर चेक कर रहे हैं थर्ड एमपायर की क्या decision यहां पर उनको देना है 72 रोन पर 3 अब ड़ीन कर दिफ्शान हो चुका है st subset कर रहे हैं क्रूद युज़न को देना है और इन्होने जो है वो ओपनिंग बल्लेबाजी की थी और अभी तक भी डटे हुए थे टीम को संभाव रहे थे और नॉट आउट बाल बचे मैंडेज देखिए तो यहां पर थर्ड अमपार का भी डिसीजन आ चुका है और यह नॉट आउट है तो इसी के साथ 11 और हो चुक तीन विकेट के नुकसान पर तो यहां से 11 और हो चुके हैं पूरे और देते हैं यहां पे किस तरह से 54 बाल्स में 66 रंस का जो तार्गेट है वो जी जी चेस कर पाती है आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रहें सब्सक्राइब करते रहें जादा से जादा शेयर इसी के साथ अगली बॉल हो चुकी है चालू इफ्टिकार एहमद स्ट्राइक पर और एक और डॉट बॉल तो 11 पॉइंट एक में स्कोर जो है वो जाप पहुचा है 72 रंस तीन विकेट के नुकसान से और यहां पे इफ्टिकार एहमद की बात करने तो तीन बॉल में महस एक पॉर है वो जाप पहुचा है 76 रंस तीन विकेट के नुकसान पर बिल्कुल तीन विकेट के नुकसान पर यहां पर 76 रंस बन चुके है और बारवा ओवर यहां पर इस वक्त चल रहा है 52 बॉलों में अभी भी 62 रंस चाहिए जीजी को जीतने के लिए तो ऐसे में 138 रंस का जो टार्गेट है वो इतना बड़ा टार्गेट नहीं है लेकिन क्रिकेट एन शिताओं का खेल है यदे यहां एक दो विकेट और गिर जाती है तो कहीं न कहीं जो जीजी है वो दबाव में हमें देखने को मिलेगी तो यहां से अगली बॉल हो चुकी है फिर से चालू इफ कि बात करें तो यहां पर 34 बॉल में इसी के साथ अगली बॉल चालू फिर से इफ्तिकार एहमद स्ट्राइक पर और फिर से एक और डॉट बॉल नहीं है यह एक रन मिल जाएगा तो 11.4 में स्कोर जो है वो पहुंच चुका है 77 रन्स तीन विकेट के नुकसान पर और यहां से 50 बॉलों में 50 बॉल्स में 61 रन्स की जरूरत है रिक्वाइड रन्रेट है साड़े साथ का और करेंट रन्रेट है सिर्फ साथ का तो कहीं न कहीं आगसी के साथ अगली बॉल हो चुकी है चालू और फिर से कुशल मेंडिस स्ट्राइक पर और इस बॉल में मुझे लगता ह है कि कुषल मेंड़ेस फिर से होंगे इस ट्राइक पर और यहां पर अगली बॉल चुकी है चाल्य पॉस्न मेंड़ेस ट्राइक पर और इस बॉल चार रन एक और सामेंडर च्वाका तो इस ओवर में लग चुका है दूसरा बहुत ही शांदार चौका तो अभी तक इस ओवर में आ चुके हैं 9 रन और इस ओवर की आखरी बॉल 6 है और यहां पर देखते हैं कि आखरी बॉल पर क्या होता है तो 11.5 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 81 रन्स तीन विकेट के नुकसान पर बिल्कुल तीन विकेट के नुकसान पर यहां पर लगाता है और यहां पर कन्फर्म किया जा रहा है कि वो चौका नहीं था उस बॉल पर सिर्फ महज एक ही रन मिलेगा तो इसी के साथ यहां पर 12 ओबर हो चुके हैं पूरे तो 12 ओबर में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 79 रन्स तीन विकेट के नुकसान पर क्या लगता है कशीश अब जीट का जो प्रतीशत है वो मान लिया जाए कि जीजी की तरफ लगातार आगे बढ़ रहा है क्योंकि अब 79 वे तो यहां पर देखिए ना आप 48 बॉल में 59 रन्स की जरूवत है और अगर यहां पर कुशल मैंडिस का मुझे लगता है कि जब तक कुशल मैंडिस है तब तक तो यह स्कोर इजी गोइंग रहने वाला है क्योंकि बहुत सही केल रहे हैं 35 बॉल में 44 रंच बना लिये हैं और लेकिन इफ्टिकार एमद भी सही केल रहे हैं 7 बॉल में 7 रन क्योंकि टाइम लगता ही है फॉर्म में आने के लिए आप आते ही च कुशल मैंडिस का तो जब तक कुशल मैंडिस है तक कह सकते हैं कि यह स्कोर जो है वो इसली चेस कर सकती है 12 ओवर हो चुके हैं पूरे और 79 का स्कोर हो गया है और यहां से 3 विकेट यहां पर जा चुके हैं अगली बॉल फिर से चालू और इफ्टिकार एमद होंगे स्ट्र और मैच जो है वो एक बार फिर से यहीं से बनता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि जीजी विकेट के बाद में अब यहां पर दबाव में दिखेगे और कैच आउट यहां पर हुए है यहां पर एहमद और जिस तरीके से हम लगातार यहीं डिसकस कर रहे थे कि यहां यद चीन पाईगी बिल्कुल क्योंकि यहां पर मुझे लगता है कि आप काफी मुश्किल होने वाला है गले ग्लाइडियेटरस के लिए यह मैच जीतना क्योंकि 47 गोल्स में 59 रन की जरत है और जो उपनर्स होते हैं जो स्टार्टिंगे बैच मैन होते हैं चार विकेट यहां प पर आ चुके हैं तो देखते हैं इमाद वसीम और कुशल मेंडिस की जो पार्टनर्शिप है वो किस तरह से रहती है आप लोग उमारे साथ लगातार जुड़े रही है बने रही हो और अगर आपने अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब सब्सक्राइब कर लीजे विल्कुल सब्सक्राइब जरूर करिए क्योंकि क्रिकेट के तमाम अपडेट्स हम लगातार आपको दिखा रहे हैं पलपल के जानकरी हर बॉल के जानकरी आप तक पहुचा रहे हैं इसलिए लंक का प्रिमियम लीक कभी इंपोर्टेंस काफी ज्य यहां पर आए हुए हैं और अब यहां पर विक्रीस पर मौजूद है और देखना होगा कि कैसे यह आगे बढ़ पाते हैं क्योंकि मेंडिस यहां पर अभी भी टिके हुए हैं 138 रंग का टार्वेट इसलिए के साथ यहां पर बॉल हो चुकी है चालू और वसीम होंगे कॉर्ट डॉट बॉल तो 12.2 में स्कोर जो है वो पहुँचा है सिर्फ और सिर्फ 79 रंग और यहां पर रवी आदव जी का कहना है कि 100% यहां पर जो जीजी है वो विन होगी कशरिश ओके रवी जी बिल्कुल हम आपके साथ बने हुए हैं देखते हैं तो यहां पर एक रन यहां पर आ जाएगा तो 12.3 में स्कोर जो है वो जहाँ पहुचा है असी रंग का चार विकिट के नुकसान से और इसी के साथ इस ओवर की महज 3 बॉल शेश हैं तो 3 बॉल में क्या होता है देखने वाली बात होगी और यहां पर जो स्कोर है वो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर असी का स्कोर हो चुका है चार विकिट यहां पर जा चुके हैं और अब देखते हैं कि आखरी इस ओवर के तीम बॉलो में क्या होता है विकिट लगता है एक और यहां फिर रन देते हैं अगली बॉल चालू कुशल मैंडे सोंगे स्ट्राइक पर और फिर से एक रन मिल जाएगा तो 12.4 में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 81 रंस 4 विकेट के नुकसान पर बिलकुल जिस तरह से हम लगातार बात कर रहे हैं कि 44 बॉलों में अभी 57 रंस और चाहिए टीम जीजी को तो जीत की तरफ जो है वो लगातार आगे बढ़ रहा है लेकिट बीच बीच में विकेट भी गिर रहे हैं और यदि विकेट गिरते हैं तो कईना कई हावी होती रिखाई देगी जेके लेकिन अभी विकेट की बहुत जाला आवशकता है यदि 2-3 ओवर्स में यदि विकेट आते हैं तो कईना कई जेके जो है वो पूरी तरह से दवाव डालने का बिल्कुल तो यहाँ पर पापा का शक्तिमान कह रहे हैं जी पंदरा ओवर में 94 रन बन जाएंगे और जी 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 जाएगी तो बिल्कुल देखते हैं और यहाँ से 43 बोल्स में 57 रन्स की जरुवत है और इसके साथ यहाँ पर 12.5 में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 81 रन्स और यहां पर आखरी बॉल शेश है इस ओवर की, तो इस आखरी बॉल पर देखते हैं क्या आप आता है, आप लोग हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए, बने रहिए और सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले, आपको देखना है, आखरी बॉल इस ओवर की चालू हो चुकी है, वसी दे रहे हैं, तो आपको कहीं नहीं जाना है, सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले के साथ जुड़े रहना है, और यहां पर अगर हम बात करें, तो जो ओवर है, 13 ओवर हो चुके हैं, पूरे और फैन अर्विन अरोला जी का कहना है कि 15 ओवर में 96 का स्कोर हो जाएगा, तो देखते ओवर तो हो चुके हैं, पूरे तेरा ओवर में 81 का स्कोर आ चुका है, चार विकेत यहां पर जा चुके हैं, वसीम की बात करें, तो चार बॉल में एक रन उन्होंने बनाया है, कुशल मेंडिस की बात करें, तो 36 बॉल में 45 रन बनाएं हैं, और यहां पर सुनील दस ओवर म अच्छा ओके तो यहां पर अब ओवर जो है वो तेरा ओवर पूरे हो चुके है पहली बॉल यहां पर चालू हो चुकी और पहली बॉल पर एक रन मिल जाएगा तो तेरा पॉइंट एक में जो स्कोर है वो जा पहुंचाए 82 चार विकिट के नुकसान से तो देखते हैं इस ओवर में कितने रन्स आते हैं और 13.1 में जो स्कोर है वो जा पहुंचा है 82 रंस चार विकिट के नुकसान से रभी आदब जी का कहना है कि 15 ओवर में 90 रन बन जाएंगे तो अभी बॉल हो चुकी है चालू और फिर से वसीम स्ट्राइक पर और इस बॉल पर फिर से एक रन आ जाएगा तो 13.2 में स्कोर जो है वो जा पहुंचा है 83 रंस चार विकिट के नुकसान पर आप लोग मारे साथ लगातार जुडे रही है और अगर आपने अभी तब कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजे कहीं नहीं जाना है सिर्फ और सिर्फ कैश कर ले के साथ आप सभी लोगों को जुड़े रहना है बने रहना है इसी के साथ अगली बॉल फिर से चालू मेंडस होंगे स्ट्राइब पर और एक रन यहाँ पर मिल जाएगा तो तेरा पॉइंट तीन में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 84 रन्स चार बिकिट के नुकसान पर तो यहाँ से जो जीजी है उनको 39 बॉल्च में 54 रन्स की जरूरत है और रिक्वाइड रन रेट है साड़े आठ का करेंट रन रेट है साड़े छे का इसी के साथ देखने वाली बात होगी किस तरह से जो स्कोर है टार्गेट है वो चेज हो पाता है तेरा पॉइंट तीन में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 84 रन्स चार बिकिट के नुकसान से फिर से अगरी बॉल चालू और यहां पे वसीम होंगे स्ट्राइप पर तो एक रन यहां पर मिल जाएगा तो 18.5 में स्कोर जो है वो हो चुका है 85 रन्स और इस ओवर की आखरी बॉल इस आखरी बॉल पे क्या होता है देखने वाली बात होगी और आप हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए बने रहिए सब्सक्राइब करते रहिए इस ओवर की आखरी बॉल शुरू हो चुकी और यहां पे एक रन मिल जाएगा तो 14 ओवर हो चुके हैं पूरे और 14 ओवर में 86 का स्कोर हो गया है और यहां पर आखरी ओवर शेश है 15 ओवर होने में और फिर देखते हैं कि सुनील कुमार जी और पैनर विंदरोरा हमारे साथ जुड़े हुए हैं इनके प्रेडिक्शन कितने सही होते हैं तो 14 ओवर में जो स्कोर है वो पहुचा है 86 रंस 4 विकेट के नुकसान पर और आपने अगर अभी तक कैश कर ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैश कर ले को सब्सक्राइब कर लीजिए जुड़े रहना हैं बने रहना हैं सिर्फ और सिर्फ आप सभी को cash कर ले के साथ 14 over हो चुके हैं पूरे और यहां से 36 balls में 52 runs की ज़रुवत है और अब देखते हैं यहां पे bowling के लिए कौन आता है ओलन वीडियो का कहना है कि यहां पे जो जी जी है वो विन हो गया होगा मतलब होके तो देखते हैं बिलकुल क्योंकि यहां से 36 balls में 52 runs बनाने की ज़रुवत है तो कौन सी team आज यह match जीती है पहला match ट्री विलंक का प्रेम लीग का तो देखने वाली बात होगी यहां से 36 balls में 52 runs की जरुवत है 14 over में 86 का score हो चुका है चार विकेट यहां पर जा चुके हैं लगातार आप लोग हमारे साथ जोड़े रहें बने रहें सिर्फ और सिर्फ देखते रहें कैश कर ले तो इसी के साथ 14 over हो चुके हैं पूरे स्क्रीन पर हम आपको बहतरीन experience के साथ पूरी अपडेट करा रहे हैं मैट से और यहां पर ball हो चुकी है चालू और फिर से कुछलमेंडे स्ट्राइक पर और ball हवा में और दो run यहां पर मिल जाएंगे तो 14.8 में score जो है वो जा पहुचा है 87 runs चार विकेट के नुकसान पर और यहां से 35 ballों में 51 runs की जरूरत है तो यहां पर जिस तरह से वसीम खेल रहे हैं 7 ballों में महस 3 run बनाए है कुछलमेंडेस की बार करें तो 40 balls में 49 runs इन्होंने बनाए है 14.8 में score जो है वो जा पहुचा है 87 runs चार विकेट के नुकसान पर और यहां पर 138 का target है current run rate है 6.14 का अगली ball हो चुकिये चालू वसीम होंगे फिर से strike पर और इस ball पर फिर से dot ball तो 14.2 में score जा पहुचा है 87 runs चार विकेट के नुकसान पर तो यहां से 34 ball में 34 balls में 51 runs की जरूरत है और यहां पर वसीम जो है 8 ball में 3 run बना चुके हैं वही कुशल मेंडिस 40 ball में 49 run अगली ball हो चुकिये चालू फिर से वसीम होंगे strike पर और एक run यहां पर एक भी run यहां पर नहीं मिलेगा तो यहां पर 14.3 में जो score है वो जा पहुचा है 87 runs चार विकेट के नुकसान पर और यहां पर आप हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए और यहां पर 14.3 में जो score है वो 87 का जा पहुचा है इसी के साथ अगली ball हो चुकिये चालू वसीम होंगे strike पर और इस ball में देखने वाली बात होगी कि क्या होता है और इस ball में ball हवा में और यहां पर कहीं विकेट एक run यहां पर मिल जाएगा तो 14.4 में score जो है वो जा पहुचा है 88 runs और यहां पर 4 wicket जा चुके हैं लेकिन जो required run rate है वो लगातार आगे बढ़ती भी दिखाई दे रही है 9.38 की जो run rate है required run rate वो यहां पर दिखाई दे रही है यानि कि interesting match यहां से दिखाई दे रहा है हम बात कर रहे थी कि एक तरफा जीत लेकिन अब wicket गिरने से कहीं न कहीं दबाव में चली गई है और एक तरीके से कहा जाए तो कहीं न कहीं जो दबाव है वो जीजी पर बढ़ रहे से चलता रहा तो कहीं न कहीं जो जीजी है उसको हार का सामना करना पड़ेगा लेकिन अभी भी वक्त है यहां पर क्योंकि current run rate की मैं बात करूं तो बहुत ज्यादा डाउन चली गई है महच है कि run rate से यहां पर run बंते हुए दिखाई दे रहे हैं और जीत का प्रतिशत यहां पर घड़ता हुआ दिखाई दे रहा है जीजी का अभी 56 फीजदी पर पहुच गया है जीजी का और जेगे का बात करते हैं तो 44 फीजदी यानि की totally हम कह सकते हैं कि interesting match यहां से बंता हुआ दिखाई दे रहा है 31 बॉलों में गुनंचास run चाहिए जीत के लिए जीजी को बिल्कुल तो 14.5 में जो score है वो जा पहुचा है 89 runs और इस over की आखरी बॉल तो देखते हैं आखरी बॉल पर क्या होता है क्योंकि अभी तक इस over में सिर्फ 3 रन ही आप आए हैं तो काफी मुश्किल यहां पर run बनाना नजर आ रहा है क्योंकि जिस तरह से 2 बॉल डॉट ह हुए और बाकी बॉल में सिर्फ एक रन आया है अगली बॉल हो चुकि चालू वसीम होंगे स्ट्राइक पर और बॉल हवा में लेकिन सिंगल यहां पर मिलेगा टीम को जिस तरह से मेंडिस जो है वो लगाता टिके हुए है लेकिन बहुत देर से उनका बल्ला खामोश है मात उन्होंने अभी तक 5 चौके लगाए है हलागी अर्द्रशतक जरूर उनका हुआ है लेकिन बहुत देर से उनके बल्ले से बांडरी नहीं आई है तो बांडरी नहीं आई है उनका इंतजार है अभी जीजी को लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही कि आखिरकार लंका प्रीमियम लीग का पहला मैच कौन जितेगा और कौन जो है इसकब को ले जाएगा यह इस पर हमारी नजरे जरूर रहेगी क्योंकि कैश कर लेकर लगातार तमाम अफडेर्स तमाम मैच आप तक पहुंचाएंगे लेकिन बात पहले मैच की करें तो अभी काफी इंट्रेस्टिंग मैच पंता हुआ दिखाए दे रहा है लो इसकोरिंग मैच था इसके बहुजूद भी बहुत शांदार यहां पर मैच बन रहा है और 15 ओवर के समापती यहां पर हो चुकी है 90 अभी तक बन रहे हैं और 4 विकेट अब तक टीम ने गवा दिये हैं और करन्ट रन रेट की मैब अब आने वाली है और इसके साथ बॉल हो चुकी है चालू और वसीब होंगे स्ट्राइक पर तो यहां पर देखते हैं और यहां पर अपील की गई है तो एक भी रन यहां पर नहीं मिलेगा और यहां पर तिक्षना जो है वो आए हैं बोलिन के लिए जुन्होंने अभी तक 20 रन दिये हैं और एक भी विकेट नहीं लिया है तो देखते हैं यहां पर क्या होता है इस ओफर में विकेट जाता है यहां पर जिस तरह से 15 पॉइंट एक में स्कोर जो है वो पुak है 90 रन पर चार गार जीत का जो प्रतीशत है वो जेके की तरफ जाता हुआ अगली बॉल फिर से हो चुटी है चालू और यहां पर कुशल मेंडे स्ट्राइक पर और एक रन यहां पर मिल जाएगा तो काफी मुश्किल यहां पर नजर आ रहा है 28 बोलों में 28 बोल में 47 रन्स बनाना और जिस तरा से 3 ओवर, 3 रन और 4 रन यहां पर हर ओवर में आ रही है पिशले 2-3 ओवर में तो मुश्किल यहां पर बढ़ गई है यहां पर जीजी के लिए यह मैच जीतना और तरंगा की यहां तिशंगा की यहां पर शांदार ग्यंगा जी देखने को मिली है क्योंकि जिस तरह से उन्होंने मात्रे उन्होंने 3 ओवर में 21 रन दिये हैं तो काफी किफायती बॉलिंग यहां पर देखने को मिली है लेकिन दूसरे बल्लेवाजों की मैं बात करूँ तो वसी अभी तक खास रन नहीं बना पाए हैं टीम के लिए 6 रन बनाए हैं यानि कि जी जी अब पूरी तरह से दवाव में हैं जी जी के जो बल्लेवाज है मैंडिन्स उन्होंपर सबकी निगाही होगी क्योंकि मैच वो यहां से जिदा सकते हैं लेकिन यदि वे नहीं चल पाए एंड तक तो कहीं ना कहीं उन्होंपर जो है हार जरूर दिखाई देगी हार मनराती भी दिखाई देगी लेकिन बहुत ही शांदार मैच यहां से कशिच बनता हुआ दिखाई दे रहा है और जिस तरह से हम बात कर रहे हैं थे कि 15.4 में स्कोर जो है यहां पर कंफर्म किया जा रहा है तो दो रन इस वाल पे मिल जाएंगे 15.4 में स्कोर जो है बुझ्जा पहुचा है 94 रंस बिल्कु चुर्याम में रन यहां पर बन चुके है 16 वे ओवर यहां पर हो चुका है लेकिन रिक्वायर्ट रन रेट तो अब 10 के पार पहुच गया है क्या लगता है उमीद है यह नई टीम के जीतने की काफी जादा मुश्किल है देखे यहां पर और कुशल मेंडिस भी जिस तरह से अब एक रन या फिर डॉट बॉल जिस तरह से जा रही है तो कहीं न कहीं जो गेम है वो मुश्किल नजर आ रहा है अगली बॉल फिर से हो चुकिये चालू वसीम होंगे स्ट्राइक पर और इस बॉल में चार रन मिल जाएंगे तो यहां पर 15.5 में जो स्कोर है वो जा पहुचा है तीन रन इस पर मिलेंगे चालू किया जा रहा है तो 15.5 में स्कोर जो है वो जा पहुचा है 97 रन और इसी के साथ यहां पर जो स्कोर है यह बाय पर रन लिये हैं उन्होंने सत्यानमे रन अब तक बन चुके हैं टीम के और चार विकर यहां पर हो चुके हैं और अभी भी 25 बॉलों पर 47 रन की दबकार है यहां कि एक एक रन की यहां पर लडाई हो रही है जंग हो रही है बिल्कुल यहां पर जिस तरह से 25 बॉलों में यहां पर 41 रन्स बनाने की ज़रुआते अगली बॉल फिर से और यहां पर विकेट लग गया है एक और और यहां पर जो यह विकेट गया है यहां पर थर्ड अंपार का डिसीजन लिया जा रहा है तो यहां पर देखते हैं थर्ड अंपार क्या होता है बैटिंग टीम यहां पर रिव्यू कर रही है तो यहां पर अगर यह विकेट देखे बैटिंग टीम की तरब से रिव्यू लिया जा रहा है यानि की पूरी तरह से बॉलिंग के पक्ष में ये अभी तक रिव्यू हमें दिखाई देगा यदि बिकित पर आस्पाथ भी बॉल रहती है तो अब देखना होगा की यहां पर इस्ट्राइप पर मौजू थे मेंडिस मैंडिस क्या यहां से आउट होते हैं या फिर से बचते हैं लिए अबी दिखाई दिः सकते हैं क्योंकि पहले भी वे रनाउट होते होते बाल बचे थे और वसीम मेंंगाया बात करूँ आपको बताईए हमें कि कौन जीतेगा ये जी जी या फिर जे के बहुत इंट्रेस्टिंग मैच यहाँ पर बनता हुआ दिखाए दे रहा है रिव्यू लिया गया है बैटिंग टीम की तरफ से देखना होगा कि मैंडिस का रिव्यू कितना सक्सेस होता है क्योंकि यही है जीत के हीरो क्योंकि यदि यह रहते है तो टीम जो है वो जीत की तरफ बढ़ जाएगी लेकिन पूरी तरह से अभी भी मैच जो है वो काफी इंट्रेस्टिंग बनता हुआ यहां से टर्निंग पॉइंट हम कह सकते हैं क्योंकि जिस तरह से यहां पर विकेट गया है और अब मुझे लगता है कि काफी ज़्यदा मुश्किल हो चुका है 24 बॉल्स में 41 रंस बनाना तो लगातार आपको हमारे साथ बने रही अपडेट हम आपको लगातार देते रहेंगे और यहां पर मैं आपको बता दू कि आप हमारे साथ यह जो पिन मैसेज किया गया है इसमें वाट्सैप लिंक है तो इसमें आप हमारे को मैसेज कर सकते हैं वाट्सैप पर और उसके बाद आपको वाट्सैप के ग्रूप में जॉइन किया जाएगा जिसके बाद आपको सारे माचस का लाइब स्ट्रीम हम आपको देंगे सारे माचस की डीटेल्स क्या होनी चाहिए ड्रीम 11 किसमें आप इ हमारे cash कर ले family group में add किया जाएगा और उस group में हम आपको देने वाले हैं A to Z सारी details जो आपके लिए जानना जरूरी होता है और यहां पर जो score है अगर हम score की बात करें तो 16 ओवर हो चुके हैं पूरे और 97 का score हो चुका है और यहां पर जो बड़ा नुकसान है कुर्शल मेंड इसका wicket लगकर GG को हो चुका है तो अब यहां पर जो game है कहीं ना कहीं बदल गया है क्योंकि आप देखने वाली बात होगी कि यहां पर battles में कौन batsman आते हैं यहां पर किस तरह से यह जो अब target है वो lead हो पाता है आप लगातार हमारे साथ जुड़े रहे सब्सक्राइब करत सकते हैं अगर आप कहीं पर भी dream 11 पर team बना रहे हैं किसी और में इंवेस्ट कर रहे हैं तो आपके लिए वो वीडियो काफी ज्यादा useful रहने वाली हैं उन वीडियो में हर player के बारे में आपको detail बताई जाती है तो जरूर वो देखनेगा वीडियो जाकर और अगर आपको लगता है तो कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा तो यहां पर ओवर हो चुके हैं 16 चार और और बचे हैं और 49 रंच चाहिए जीट के लिए जीट का जो प्रतीशत है वो अब जेकी की तरफ जाता जुकाव देखने को मिल रहा है क्योंकि लगातार विकेट्स गिड़ते है और दबाव पूरी तरह से बनता हुआ दिखाए दे रहा है विकेट्स होने के बावजूद भी यहां पर और यहां पर न्यू बैट्समेन शम्मू आ चुके हैं तो देखते हैं शम्मू और यहां पर वसीम की जो साज़दारी है वो किस तरह से चलती है क्या कितने स्कोर आपे बना पाते हैं यह तो यहां पर न्यू बैट्समेन आ चुके है आप स्क्रीम पर देख सकते हैं शम्मू आशन आ चुके हैं तो यह कितने स्कोर यहां पर बनाते हैं देखने वाली बात होगी मिल्कुल देखने वाली बात होगी कौन जीतेगा है लेकिन अब भी हम बात कर रहे हैं कि फाइटेंग काफी मैच यहाँ पर देखने को मिल रहा है, काफी इंट्रेस्टेंग मैच एक तरफ हम देखने को मिल रहा था कि GG जो है उसका जीत का प्रतिशाद जादा था और उसका जो कही ना कही जीत की तरफ आगे बढ़ रही थी लेकिन JK के शांदार गेंदबाजी हमें तारीफ करनी होगी इनके बॉलर्स की कि जिस तरीके से उनकों ने बॉलिंग करी वो शांदार यहाँ पर क्योंकि अभी हमने लेकिन उपनिंग साज्यधारी के बाद में टूपने के बाद میں कहीं ने कहीं जो दबाव है वो इस तीम पर ज़्यादा दिखाई देने लागा है अब जिसके बाद में आप JK पूरी तरह से दबाव बनाती हुए यहाँ पर जीजी पर दिखाई दे रही है 88 रन यहाँ पर score हो चला है और 77 ओवर की शुरुआत हो चुकी है एक रन अभी तथ लिया है लेकिन एक रन से यहाँ पर पार पढ़ने वाली नहीं है जब तक boundaries नहीं आएगी तब तक यहाँ पर जीत के द्वार नहीं खुलेंगे 23 रन अब तक 40 रन की दरकार है देखते हैं कि क्या होता है अगली बॉल फिर से हो चुकी है चालू और यहाँ पर जो अशन है वो होंगे स्ट्राइक पर और एक रन यहाँ पर मिल जाएगा तो 16.2 में जो score है वो जा पहुंचा है निन्यानवे रन उनको निन्यानवे रन अब तक यहाँ पर आये हैं और पांच विकेट यहाँ पर खो चुकी है 22 बॉलों में गुंतालीस रन की यहाँ पर दरकार है 138 का टार्गेट था ज्यादा टार्गेट नहीं दिया गया था लेकिन इसके बावजूद भे यहाँ पर जेकेन अच्छे फाइट दी है अब यह बॉल फिर से चालू वसीम होंगे स्ट्राइक पर और यहाँ पर उसे लगता है देखते हैं इस बॉल में क्या आता है जेम्स फुलर आए है बॉलिंग के लिए और फिर से डॉट बॉल तो 16.3 में स्कोर जो है वो 99 रन ही रहेगा पांच विकेट यहाँ पर जा चुके है रिक्वाइड रन रेट है यारा की और करेंट रन रेट है महज इसी के साथ अगरे बॉल चालू फिर से वसीव होंगे स्ट्राइक पर और इस बॉल पर देखते हैं फिर से रन आएगा या डॉट बॉल हो जाएगी तो यहाँ पर डॉट बॉल फिर से हो चुकी है कोई भी रन नहीं मिलेगा तो अभी तक इस ओवर में महल दो रन आये हैं और यहां से दो बॉल शेष हैं सिर्फ इस ओवर की अगर इसी तरह से डॉट और एक रन ही खेलते रहेंगे यह तो काफी मुश्किल हो गया है यहाँ पर टीम के लिए यह मैच जीतना 16.4 में स्कोर 99 रन हो चुका है पांच विकेट यहाँ पर जा चुके हैं अग़ी बॉल फिर से चालू यहाँ पर वसी मोंगे स्ट्राइक पर और बॉल हवा में एक रन मिल जाएगा तो यहाँ से 16.5 में स्कोर जो है वो जा पोचा है 100 रन पांच विकेट के नुकसान से और यहाँ से इस ओवर की आखरी बॉल शेश है तो इस आखरी बॉल पर देखते हैं क्या होता है कितने रन यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर देखते हैं पांच ओवर यहाँ पर सोला ओवर जो है पूरे हो जाएंगे आखरी बॉल शेश और फिर से आश्टनों के स्ट्राइक पर और इस बॉल में डॉर्ट बॉल कोई रन यहाँ पर नहीं मिलेगा बहुत बड़ा विकेट है और इसी के साथ हम कह सकते हैं कि जीत की तरफ यहाँ पर जेके आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं और अपना विकेट यहाँ पर गवा बैठे जिस तरीके से लगातार जेके जो है बहुत ही शांदार यहाँ पर परफॉर्म करते हुए में तो संकट के बादर अभी बीवी परमंड़ा रहे है जीजी पर मंड़ा रहे हैं जिस तरह से हम बात कर रहे हैं कि जेके जो है उनकी शांदार गयंगाई जी के चलते विक वापर से मैच में नौटे हैं तो बिल्कुल यहाँ पर फुलेना आ शुके है नियू बैक्ष मै और यहाँ पे किस तरह से कितने score यहाँ पे पहुचा पाते हैं तो देखने वाली बात होगी 100 का score यहाँ पे हो चुका है 6 wicket यहाँ पर जा चुके हैं 17 over पूरे हो चुके हैं तो देखते हैं यहाँ से 18 ball में 38 run की जरुरत है बिल्कुल देखे 38 runs की जरुरत है लेकिन कही न कही हम बता रहे हैं कि 100 run ही अभी तक बने हैं और 3 over का खेल अभी और भाकी है जीत के लिए 38 run की दरकार है लेकिन कही न कही शवाल यही है कि कही न कही सवाल यह ऐसे है कि run rate जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और जीजी का जो जीत का प्रतिशत है वो लगातार डाउन होता जा रहा है जापना किंग्स कई न कई पहले ही मुकाबले में यहाँ पर जीत हासिल करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है क्रीज पर यहाँ पर वसीम मौजूद है वसीम जो है अभी तक मात्र डस रन बनाये हैं गुनीज बोलों में ऐसे में सवाल यही है कि किस तरीके से यहाँ पर सवाल खड़े होते हैं क्योंकि बात करते हैं अम वसीम की तो वसीम ने अभी तक मात्र डस रन ही बनाये हैं गुनी हार जो है वो जीजी की बढ़ती हुई यहां पर हमें दिखाए दे रही है जापना किंग्स की बात करते हैं तो जापना किंग्स की शामदार यहां पर बॉलिंग का नजारा हमें देखने को मिला है और फिनांडे की हम बात करते हैं तो फिनांडे ने काफी अच्छी यहां पर बॉलिंग की है और हाला कि देखिए ओहो ओहो चक्का यहाँ पर जड़ा है देखिए बिल्कुल वसीम ने यहाँ पर चक्का जड़ा है और इसी चक्के से यहाँ पर उमीद बरकरार है उमीद यहाँ पर जगी है उमीद की किरन यहाँ पर जगी है कि कहीं ना कहीं ऐसे ही चक् मैच का पासा पलट सकता है लेकिन किस और जाएगा ये मैच वाके ये देखना बड़ा दिल्चस्थ हो जाता है T20 मुकाबले में इसलिए लगातार हम कह रहा है कि T20 मुकाबले है या कोई से भी क्रिकेट के बारे में अपडेट लेनी है तो हमारे चैनल पर आईए और सब्सक्राइब केजिए और देखिए अगली बॉल बेहत ही शांदार ये मुकाबला होता हुआ दिखाए दे रहा है 17 बॉलों में 32 बॉल पर एक रन आया है सिंगल आया है और यहां से जो करंट रन रेट है वो मात्रे 6.17 की हमें दिखाई दे रही है और रिक्वाइड रन रेट की में बात करूँ तो यहां पर 11.63 की रिक्वाइड रन रेट आपको नजर आ रही है यानि की 12 रन प्रती ओवर की रफ्तार से इन बल्लेवाजों जाफना किंग्स के लिए क्योंकि झीजी ने जिस तरह की शाचंदार यहां पर बॉल्लिंग की है वाकी काभिले टारीफ है इनकी बॉल्लिंग और जिस तरीके से यहां पर पहनी बॉल फिर से यहां पर ड़ली है और देखना होगा कि अगली बॉल्वर भी यहां पर सिंगल्स आ रहे हैं लेकिन सिंगल्स कही न कहीं जो है हार की तरफ बढ़ रहे है जेके क्योंकि जिस तरह से सिंगल्स आएंगे तो कहीं न कहीं जो दबाव है वो कहीं न कहीं जेके के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और जेके जो है वो लगातार जीत की तरफ आगे बढ़ रहा है जियानि कि जीत छीन ली है एक करे से कह सकते हैं क्योंकि शुरुआत काफी अच्छी की गई थी जीजी ने जिस तरह से ओपनिंग साजेदारी की गई थी वो शांदर रही थी और ये देखि यहां पर गवा बैटी है जीजी जिस तरीके से हम बात कर रहे थे लगातार आपको दिखा रहे थे कि वसीम जो है वो यहां पर बाउंडरी लगाते लगाते आउट हो गए है चौदा बॉलों में अब 30 रंकी दरकार है बहुत बड़ा मैच है और बहुत बड़े मुकाबले में कही ना कही जो जीत का अंतर है वो भी अब जीजी की तरह बहुत कम होता हुआ दिखाए देरा है मातरे दो फीजी जो है उनके जीत के चांसेज है लेकिन क्रिकेट एंड शिताओं का खेल है यदि यहां पर चौके छपकों की बरसात होती है तो एक बार फिर से कही ना कह जीत का अंतर है जीत की जो चांसेज है वो भी कही ना कही मैच में बना सकते हैं दोनों टीमों के लिए लेकिन अभी जेकिन की जो जीत है उसका प्रतीशत यहां पर ज्यादा देखा जा रहा है नए बंडेवाज के लूप में यहां पर नुवान आये हैं नुवान देखते किस तरह कि यहां पर तूफान मचाते हैं। क्या तूफान मचाते है या नहीं यह बड़ी बात होगी YouTubers मैंच से यहां पर इंट्रेस्टिंग बनता हुआ दिखाई दे रहा है कौनकि पिछले एक मैच में एक चक्का बिछले और में एक चक्का जरूर जड़ा था लेकिन उसके बाद में कहीं न कहीं विकिट गवा बैठी है हमारे साथ यहां पर लगातार कशीश जुड़ी हुए तो यहां पर मैं अपने विवास को बताना चाहूंगी कि यह मैच जो है वो हम यहीं पर end कर रहे हैं और इसके बाद हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट मैच में जो साड़े साथ बजे मैच शुरू होगा और इसके कुछ देर बाद ही आप उस मैच में हमें लाइव जॉइन कर पाएंगे क्योंकि हम आपको उस मैच में हर डीटेल आपको बताने वाले हैं फुल प्रिडिक्शन मैच का आपको उस वीडियो में बताने वाले हैं तो बिल्कुल कहीं मत जाईएगा सिर्फ अमारे साथ जुड़े रहेगा मिलते हैं आप सभी को अगले मैच में